चलिए भाई साहेब तो आ जाइए सभी के सभी लोगन फटाफट से। Come on come on come on come on come on come on everybody, a very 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 good evening to all of you. आइए मेरे भाई फटाफट से फटाफट से फटाफट से फटाफट से, कम ऑन, जल्दी से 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 आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए। राम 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 राम, जल्दी से आ जाओ मेरे भाई, come on everybody. Sir is there any class? Yes obviously बेटा देयर इज अ क्लास, तभी तो आपको ये लिंक मिला ना। हैं प्रियंका यादव का पूछना है, कोई जयपुर से है? हाँ प्रियंका यादव जयपुर से है कोई, क्यों घुमाओगी क्या? कैसे कैसे लोग रहते हैं मेरे भाई। अब क्लास करने के लिए आए हो मेरे भाई, क्लास करो ना पहले, हैं। चलिए दर्जी रिया धर्मेंद्र सर आप अमेंडमेंट भी करवाने वाले हो क्या? बेटा ये बहुत ध्यान से सुनिएगा कि जो अपनी अभी रेगुलर वाली क्लास हुई थी ना, उसमें ऑलमोस्ट अगर मैं बात करूँ तो जो आपके अमेंडमेंट्स है वो कवर्ड थे, ठीक है। लेकिन उसके अलावा मैं यहाँ पे सोच रहा हूँ कि एक दिन अलग से आपके सेटिस्फेक्शन के लिए कंपनी लॉ का, एसबीसी का, SLCM का, तीन ही सब्जेक्ट आपके ऐसे जिसमें सप्लीमेंट दिए हुए हैं, ठीक है। तो वो सप्लीमेंट का डिस्कशन जो है ना वो एक दिन अलग से अपन बैठ के यहाँ पे कर लेंगे। आज पंद्रह है तो या तो सोलह को या सत्रह को अलग से अपन बैठेंगे और बैठ के वो सप्लीमेंट को अपन अलग से निपटा लेंगे, तो वो आपका हो जाएगा फिर, ठीक है। चलिए आ जाओ भाई साहिब, come on come on come on come on come on, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से आते जाएंगे। और जैसे जैसे आप आते जा रहे हैं वैसे वैसे जो लाइक का बटन आपको वहां पे दिया हुआ है उस बटन को आप फटाफट से फटाफट से दबाते जाइएगा। हेलो नेहा बेटा, लव यू टू। मैंने नहीं देखना है सप्लीमेंट, चलेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। अगर आप सप्लीमेंट नहीं देखते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, जस्ट फॉर योर सेटिस्फैक्शन हमने कहा कि ये सप्लीमेंट जो है वो अपन क्या करेंगे, कवर कर लेंगे। कुछ बच्चों का ऐसा रहता है नहीं सर सब कुछ कवर होना चाहिए सर, कुछ तो होगा बोले उसके अंदर, मे भी बोले आपने यहाँ पे बोल दिया कि ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट उसमें नहीं है, बट सर फिर भी कुछ तो होगा सर, क्या पता वहां से आ जाए। तो मेरे भाई ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर CSCARTINDIA ने आपसे कहा है कि हम आपके साथ में हैं तो भैया हैं फिर आखिरी मोमेंट तक आपके साथ में, और किसी भी चीज में कोई भी चीज जो है वो यहाँ पे छोड़ेंगे नहीं। सर कुछ previous question out of chart आ रहे हैं तो क्या चार्ट सफिशिएंट है क्या? रॉकी भाई, अरे रॉकी मेरे भाई, ये तो मतलब आपने ऐसे वाली बातें बोल दी कि मतलब मैं क्या ही बोलूं, राइट। आईसीएसआई का जो स्टडी मटेरियल है ना, उसके भी बाहर से क्वेश्चन जो है वो आपके आ जाते हैं।
अगर मैं ये चार्ट के बारे में बात करूँगा, ये जो चार्ट्स हैं, ये तो मेरी रेगुलर क्लास के अंदर जो अपने चार्ट्स पड़े होंगे ना, ये वो वाले चार्ट्स अपने यूज किए। आपको ऐसा भी मिलेगा कि जो मेरे खुद के क्लास के जो नोट्स हैं ना, उसमें भी कुछ एडिशनल वाले आपको टॉपिक जो है वो दिए हुए मिलेंगे, जो कि ये चार्ट्स में आपके नहीं रहेंगे। हम तो यहाँ पे एक फटाफट कोई रिवीजन जो है वो यहाँ पे करने की कोशिश जो है वो करें, ताकि कॉन्फिडेंस अपने पास में आ जाए कि हाँ भाई साहब, हमारा प्रिपरेशन जो है वो ठीक-ठाक प्रिपरेशन हमारा हो गया है और हमने चीजों को एक बार क्या कर लिया, एक ही दिन बैठ के तीन से चार घंटे हमने जितना रिवाइज करने की कोशिश करी उतना बोले हो पाया। हम ये करने की कोशिश कर रहे हैं। ऑल्दो ये होने के बाद में कुछ ऐसे भी लोग आते हैं, मतलब अभी तो नहीं आएँगे, जब रिजल्ट आ जाएगा ना, जब वो गलती से फेल वगैरह हो जाएँगे तो आएँगे, अरे ये कैसी क्लासेस है, तीन घंटे में बोले रिवाइज करवाने का बात करते हैं, पूरा रिविजन भी ढंग से करवा के नहीं देंगे, सत्रह घंटे में रिवीजन करवाने की कोशिश करते हैं पूरा, मतलब कुछ नेगेटिव वाले जो लोग हैं वो आते हैं जिंदगी के अंदर, ठीक है, वो ऐसी ऐसी बातें जो करते हैं। बट मैं यहाँ पे आपको वापस से बता देना चाहूंगा कि इस रिविजन क्लास का जो उद्देश्य है, जो इसका मोटिव है, वो सिर्फ ये है कि हम आज का जो टाइम पीरियड है आठ बजे से लेकर रात को बारह बजे तक, उस टाइम पीरियड के अंदर जितना ज्यादा कंटेंट हो सकता है उतना अपन यहाँ पे रिवाइज करने का जो कोशिश है ना वो अपन यहाँ पे करेंगे मेरे भाई। जितना रिवाइज हो पाए उतना रिवाइज हो पाए, नहीं हो पाए इसका मतलब ये थोड़ी है कि इसके अलावा आप कुछ और देखने वाले नहीं हो, ये समझ में आया? तो ऐसा जो है वो ध्यान में रखिएगा। सर बोले टैक्स लॉ का मैराथन नहीं होगा क्या? याशिका उपाध्याय, काहे नहीं होगा बेटा, काहे नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? पूरा शेड्यूल आपको बताया हुआ है ना, सारी की सारी जो बातें हैं वो आपको यहाँ पे बताई हुई है। सर बोले ग्रीन शो ऑप्शन का डिसीजन करवा देना प्लीज सर। यस बेटा रितिका, एकदम पक्का करवा दूंगा। है ये क्या बात हुई? R four S M into panda, sir हम सी एस में टॉप हैं लेकिन पेपर में नाम नहीं आया है, क्या करें हम एनी डिवाइस? मतलब सी एस में टॉप है मतलब सी एस में टॉप है मतलब क्या? अगर आप सी एस में टॉप हो तो सी एस एग्जीक्यूटिव क्यों दे रहे हो? <laughs> द क्लिप्सी, सर पढ़ाई करने का मन नहीं कर रहा है, क्या करूं? छोड़ दे भाई, और क्या करेगा? इसके लिए कोई कुछ नहीं कर पाएगा, कोई दूसरा इंसान जो है वो यहां पे कुछ भी आपको बता नहीं पाएगा। सर एक क्लास केस लॉ के ले लीजिएगा aside of the supplementary, okay we will try for that also, right. चलिए भाई साहब तो करेंगे स्टार्ट यहाँ पे। सबसे पहली बात, अगर कोई यहाँ पे नया नवेला बच्चा है जिसने SLCM का जो मैराथन हुआ था, वो मैराथन अगर आपने नहीं किया होगा तो मैं आपको ये बता दूँ भाई साहब कि इस मैराथन के जो ये वाले चार्ट्स हैं, ये चार्ट्स आपको कहाँ पे मिलेंगे? अगेन CSCARTINDIA का जो Telegram वाला चैनल होगा, उस चैनल पे आपको जाना होगा। वहाँ जब आप जाओगे तो वहाँ पे आज ही के दिन का एक जो क्या बोलेंगे SLCM Marathon के जो नोट्स है ना, वो आपको वहाँ पे दिखाई दे जाएँगे। तो वहाँ से ये वाले जो चार्ट्स हैं, ध्यान रखिएगा भाई साहब, ये जो चार्ट्स आपके हैं ये आपके 100% सिलेबस को कवर नहीं करते। इसका डिस्क्लेमर जो है वो मैं पहले ही आपको यहाँ पे दे दे रहा हूँ। ये जो चार्ट्स हैं ये क्लास में पढ़ाते टाइम पे डिफिकल्ट डिफिकल्ट टॉपिक्स जो थे उनके ऊपर मैंने यहाँ पे इनको बनाया ताकि चीजों को आसानी से वहाँ पे क्या किया जा सके, रिवाइज किया जा सके उसके हिसाब से, ठीक है। तो ये वो वाले चार्ट्स हैं। इसके अलावा भी जो कंटेंट आपका होगा वो आपको यहाँ पे पढ़ना पड़ सकता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, राइट। चलिए सर, तो सबसे पहले जो ये चार्ट्स हैं इनको आप कर लीजिएगा वहाँ से डाउनलोड। लेकिन हाँ, इतना कंफर्म है कि अगर मैं आपके एग्जाम के एक दिन पहले रिवाइज करने के बारे में बात करूँ तो बहुत सारा जो मेजर कंटेंट आपका होगा ना, ये 95 पेजेस के चार्ट में से अगर आपने रिवाइज कर लिया तो ये अच्छे तरीके से आपका क्या हो जाएगा, कवर हो जाएगा, राइट। चलिए सर, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहली बात बोले भाई साहेब सेबी, सेबी क्या है? फुल फॉर्म है securities exchange board of India. इसको बोले एस्टेब्लिश किया गया कॉन्सेप्ट के हिसाब से, सेबी का एक्ट जो कि 1992 का है उसके हिसाब से, जो कि पूरे के पूरे कंट्री में क्या होता है, अप्लाई होता है। सर कब लाया गया सर इसको सेबी को? अप्रैल 1992 में इसको क्या किया गया था, इंट्रोड्यूस किया गया था। Deemed to be in force from the January 1992। Sir 1992 की बात अगर अपन करेंगे तो स्कैम जो हर्षद मेहता वाला हुआ था वो आपको ध्यान में होगा। सर उस टाइम पे इसको इंट्रोड्यूस जो है वो यहाँ पे किया गया, ठीक है। सर जैसे कि कोई भी कंपनी होती है उसके जितने भी फीचर होंगे ना, सारे के सारे क्या कर दीजिएगा, सेबी में भी चिपका दीजिएगा बिना सोचे समझे। सर सेबी का ऑब्जेक्टिव क्या, क्यों लाया गया? दो सबसे मेन ऑब्जेक्टिव है। सबसे पहली बात है जो बोले आपका सिक्योरिटीज मार्केट है ना, उसके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, और सिक्योरिटीज मार्केट में जो इन्वेस्टर्स हैं, मेनली जो रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं, बेचारे छोटे-छोटे लोग हैं, अपने खून पसीने की जो कमाई उसका पैसा स्टॉक मार्केट में लगा के उसको बढ़ाने की कोशिश करते हैं, उनका जो इंटरेस्ट है वो बोले प्रोटेक्ट करना है। इसके लिए securities exchange board of India को क्या किया गया, स्टैट्यूटरी अथॉरिटी जो है वो बोले यहाँ पे दी गई है, ठीक है। चलिए सर अगला पॉइंट, हेड ऑफिस कहाँ पे, मुंबई में है। इसके अलावा अगर कहीं और पे भी आपको ऑफिस डालना होगा तो बोले आप डाल सकते हैं। कंपोजिशन की बात अगर अपन यहाँ पे करेंगे तो सेबी में एक चेयरमैन होता है, दो मेंबर रहेंगे जो एमसी डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट करेंगे, एक बंदा होगा जो कि आरबीआई को रिप्रेजेंट करेगा, पाँच और मेंबर्स रहेंगे जिसमें से कम से कम तीन जो है वो होल टाइम मेंबर जो है वो आपके रहने चाहिए। मतलब, मतलब वो तन मन धन से सेबी के लिए अपना काम जो करने वाले हैं। सर सेबी के पास में पावर क्या है? प्लीज भाई साहब, मतलब यहाँ पे ऐसा नहीं होना चाहिए कि आखिरी टाइम पे आप एक एक वर्ड जो है उसको आप रीड करने की कोशिश कर रहे हो, ऐसा करने से फायदा नहीं होगा। आपको चीजों को रिकॉल करना है। क्या करेंगे सर? सेबी सबसे पहली बात तो रेगुलेशन बना सकता है। सर वो स्टॉक एक्सचेंज को, किसी भी इंटरमीडिएट को, किसी भी कंपनी को डायरेक्शन दे सकता है कि भाई साहब सिक्योरिटीज मार्केट के वेलफेयर के लिए, सिक्योरिटीज मार्केट को आगे बढ़ाने के लिए आपको क्या-क्या काम करने चाहिए, तो डायरेक्शन जो है वो यहाँ पे आपको दे सकता है। सर सेबी जो है वो स्टॉक एक्सचेंज के बायलॉज को अमेंड भी कर सकता है, उसको बना भी सकता है स्क्रैच से, और उनको डायरेक्शन दे सकता है कि आपको ये काम करना पड़ेगा।
Right apart from that rules बना सकता है, मतलब ऐसे वाले रूल्स जिससे कि आपका स्टॉक एक्सचेंज जो रहेगा उसको क्या करना होगा, फॉलो करना होगा, ताकि मार्केट के अंदर जो सिक्योरिटीज का ट्रेडिंग वगैरह किया जाता है वो अच्छे तरीके से किया जाए। अगर बोले सिक्योरिटीज मार्केट को लेके कभी भी कोई भी डिस्प्यूट अगर क्रिएट होता होगा और अगर ऐसा पता चलता होगा कि कोई भी बंदा, चाहे वो कंपनी हो, चाहे वो इंटरमीडिएट हो, चाहे वो इन्वेस्टर हो, अगर बोले सिक्योरिटीज मार्केट को लेकर कोई भी फ्रॉड कर रहा है तो उसके अगेंस्ट में जो इन्वेस्टिगेशन होगा वो इनिशिएट करने के लिए इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को अपॉइंट कर सकता है और पेनल्टीज वगैरह इंपोज करने के लिए एडजुडिकेटिंग ऑफिसर जो होता है उसको भी बोले इंपोज कर सकता है। हालाँकि एक बात और ध्यान रखिएगा कि सेबी के पास में इस बात का भी अथॉरिटी है कि अगर आप में से कोई भी बंदा सिक्योरिटीज मार्केट के साथ में मजाक करते हुए पाया गया तो आपके ऊपर बाकायदा केस भी कर सकता है। हालाँकि अगर आप चाहो तो सेबी से रिक्वेस्ट कर सकते हो कि सर मैं माफी चाहूँगा, क्या यहाँ पे मुझे आप कंसेंट ऑर्डर दे सकते हो क्या? मतलब, मतलब मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था कि मैं सेबी के रेगुलेशंस को कंप्लाई ना करूँ, मैं सिक्योरिटीज मार्केट का ध्यान जो है वो ना रखूँ, ऐसा कोई इंटेंशन जो है वो बिला मेरा यहाँ पे नहीं था। गॉट द पॉइंट? बस बोले इतना लगा लीजिएगा कि मैं क्या करना चाह रहा था, मैं बोले अपना काम कर रहा था, उसमें बोले गड़बड़ हो गई भाई साहब। तो कंसेंट ऑर्डर में सेबी जो है वो ये एग्री करता है कि ठीक है मैं आपके अगेंस्ट में केस को प्रोसीड नहीं करूँगा, अगर मैंने केस पहले से प्रोसीड किया हुआ है, फाइल किया हुआ है तो मैं उसको विड्रॉ कर लूँगा, लेकिन इसके लिए तुमको क्या करना पड़ेगा, सेटलमेंट चार्जेस जो है वो बोले पे करने पड़ेंगे। क्या पे करना पड़ेगा? सेटलमेंट चार्जेस। सर कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव वाला अगर कोई केस होता है, ठीक है, या कोई भी आपका और मतलब ऐसा मैटर आपका रहता है जो कि सिक्योरिटीज मार्केट को लेके है, तो उसके लिए सेबी जो है वो कंसेंट ऑर्डर पास कर सकता है, सेटलमेंट जो है वो आपके साथ में कर सकता है कोर्ट के ही बाहर। इवन अगर कोर्ट में केस चल भी रहा होगा तो उस टाइम पे भी बोले यहाँ पे कंसेंट ऑर्डर जो है वो पास किया जा सकता है। राइट भाई साहब? बोले ठीक है सर। तो ये सब इसके क्या हो गए, पावर हो गए। ये ध्यान से सर क्या कहा मैंने आपको, सेबी जो है वो एओ का अपॉइंट करेगा, जिसका अगर मैं रैंक की बात करूँगा तो ये लगा लो कि जो डिविजनल चीफ होता है ना उसके रैंक के बराबर का इसका रैंक जो है वो रहना चाहिए, ठीक है सर। ये क्या करेगा, इंक्वायरी करेगा, और इंक्वायरी करते टाइम पे अगर मान लो उसको कोई भी एविडेंसेस की जरूरत पड़ती है या फिर डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है या फिर किसी को बुलाना है, उसका बोले क्या करना है, उसका बयान वगैरह जो वो सब लेना है, तो जो पावर सिविल कोर्ट के पास में होता है भाई साहब, ठीक है, वो सारे के सारे जो पावर आपके रहेंगे, छह के छह जो पावर आपके रहेंगे ना, वो बोले आपका जो एओ रहेगा उसके पास में भी रहने वाला है। गॉट द पॉइंट सर? पूरे सेबी के पास में, पूरे सेट के पास में जो सिविल कोर्ट के पावर है वो सारे पावर जो है वो बोले रहने वाले हैं। समन देने का बोलो, <clears throat> डॉक्यूमेंट्स को मंगवाने का बोलो, या फिर किसी को कटघरे में खड़े करने का बोलो, किसी को डिटेन करवाने का बोलो, सारे पावर हैं बोले उसके पास में, ठीक है। चलिए सर, और एओ क्या करेगा, पेनल्टी जो है वो इंपोज करेगा किसके ऊपर सर, डिफॉल्ट के, डिफॉल्टर के ऊपर। लेकिन हाँ एक बात ध्यान रखिएगा सर, पूरे कंट्री के अंदर जितने भी लॉज हैं, हर लॉ के हिसाब से हर एक अथॉरिटी को बोला गया है कि अगर आप किसी भी इंसान को कोई भी सजा देने वाले हो तो पहले उसको एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड जो है वो दिया जाना चाहिए, जिसे डॉक्ट्रिन ऑफ नेचुरल जस्टिस कहा जाता है। सर अगर आपने उसको अपॉर्चुनिटी बीइंग हर्ड नहीं दिया तो उसके अगेंस्ट में आप एक्शन लेने की बात जो नहीं कर सकते। ध्यान दीजिएगा कि पेनल्टी जो यहाँ पे अमाउंट डाली जाएगी वो डालने के लिए तीन चीजों को ध्यान जो है वो रखा जाएगा बाय द एओ। क्या? सबसे पहली बात, कितने रुपए का बेनिफिट आपने उठाया, पहला चीज।
दूसरे का नुकसान कितने का कर रहा है, और तीसरा क्या आप रिपीटेटिव ऑफेंडर हैं और या फिर कभी कभार गलती से आपसे एक कांड जो है वो हो जाता है, तो ऐसे केस में जो अमाउंट ऑफ पेनल्टी वगैरह होगा वो आपका कम ज्यादा यहाँ पे हो सकता है। अंडरस्टूड पॉइंट भाई साहब? बोले ठीक है सर। चलिए फिर इसके बाद में अगर मैं बात यहाँ पे करूँगा, ये ध्यान से सुनिएगा, क्या भाई साहब सर <clears throat> मान लीजिए कोई भी कांड अगर यहाँ पे होता है तो जो बोले आपका एओ रहेगा वो क्या करेगा, मतलब सेबी जो आपका रहेगा उसने क्या किया, ऑर्डर जो है वो यहाँ पे पास कर दिया, ठीक है। लेकिन अगर आपको वो ऑर्डर पसंद नहीं आता है तो अगले 45 डेज के अंदर, कितने दिन के अंदर भाई साहब, 45 डेज में, चाहे बोले क्वेश्चन ऑफ फैक्ट पे और चाहे क्वेश्चन ऑफ लॉ पे, आप कहां जा सकते हैं, सिक्योरिटीज अपीलेट ट्राइब्यूनल जो आपका रहेगा उसके पास में आप जा सकते हैं। सर सिक्योरिटीज अपीलेट ट्राइब्यूनल के अंदर अगर मैं कंपोजिशन के बारे में बात करूंगा तो एक रहेगा बोले भाई साहब यहां पे आपका प्रिसाइडिंग ऑफिसर, और उसके अलावा अगर बोले वहां पे वो चाहे तो जुडिशियल मेंबर और टेक्निकल मेंबर जो है वो एक से ज्यादा वहां पे क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं। बेंच भाई साहब मेन जो बेंच आपका है वो कहां पे है, मुंबई में है। लेकिन इसके अलावा अगर प्रिसाइडिंग ऑफिसर को लगता है कि भाई साहब इंडिया के किसी और पार्ट में अपने को बेंच एस्टेब्लिश करना चाहिए तो वो भी बोले वहां पे किया जा सकता है। हालांकि ध्यान दीजिएगा कि जो बोले आपका बेंच रहेगा उसमें एक जुडिशियल मेंबर तो रहेगा ही रहेगा, और अगर बोले मान लीजिए आपका जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर उसको लगता है कि वहां पे एक टेक्निकल मेंबर भी रहना चाहिए तो उसको भी बोले वहां पे क्या किया जा सकता है, अपॉइंट किया जा सकता है। अंडरस्टूड the point? बोले ठीक है साहब। यहां पे एक पॉइंट आता है सर, क्या सर बोले अगर मैं प्रिसाइडिंग ऑफिसर के क्वालिफिकेशन की बात करूंगा, अपॉइंटमेंट की बात करूंगा, वैकेंसी की बात करूंगा और डिस्क्वालिफिकेशन की बात करूंगा तो इसके बारे में कुछ बातें आपको बोली गई। क्या कहा गया भाई साहब? सर प्रिसाइडिंग ऑफिसर के तौर पे वही बंदा अपॉइंट हो पाएगा जो बंदा या तो सुप्रीम कोर्ट का जज रह चुका है या अभी भी था, और या फिर बोले वो chief justice of high court रह चुका है, और या फिर वो हाई कोर्ट का जज रह चुका है जिसके पास में कम से कम है सात साल का एक्सपीरियंस जो है वो होना चाहिए, उसी बंदे को प्रिसाइडिंग ऑफिसर के तौर पे अपॉइंट जो है वो किया जा सकता है। लेकिन अगर मैं जुडिशियल मेंबर की बात करूंगा तो कहा गया ऐसा बंदा जो हाई कोर्ट का जज रह चुका है और कम से कम पांच साल का उसका एक्सपीरियंस जो है वो होना चाहिए। पर अगर मैं टेक्निकल मेंबर की बात करूं तो, तो कहा गया कि किसी भी मिनिस्ट्री के अंदर जो जो आपका सेक्रेटरी होता है ना भाई साहब, किसी भी मिनिस्ट्री, तीन चीजें बोली गई, कौन सी कौन सी? सबसे पहली बात ये इतना ध्यान रखिएगा क्या कि कोई भी मिनिस्ट्री जो आपकी है, कोई भी मिनिस्ट्री जो आपकी है उसके अंदर जो सेक्रेटरी या फिर असिस्टेंट सेक्रेटरी होगा और कोई और इक्विवेलेंट पोस्ट होगा जिसके पास में सर बोले फाइनेंशियल मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से कम से कम पंद्रह साल का एक्सपीरियंस जो है वो बोले आपके पास में होना चाहिए। अगर ऐसा रहा तो बोले आपको टेक्निकल मेंबर के तौर पे यहां पे अपॉइंट किया जा सकता है। लेकिन ध्यान से अपॉइंट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को अथॉरिटी दी गई है, पर सेंट्रल गवर्नमेंट किसको अपॉइंट करेगा किसको नहीं करेगा इसके लिए बाकायदा क्या कर सकता है कि सीजेआई जो आपका होगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो रहेंगे ना, उनके साथ में कंसल्टेशन जो है वो कर सकते हैं और उसके बेसिस पे अपॉइंटमेंट किया जाएगा। अगर सीजेआई ने कहा मेरे पास में टाइम नहीं है, मैं एक बंदे को नॉमिनेट कर देता हूं, वो बोले आपको कंसल्टेशन प्रोवाइड कर देगा, तो बोले वो भी चलेगा। अंडरस्टूड पॉइंट? चलिए, लेकिन अगर बोले मैं टेक्निकल मेंबर्स के बारे में बात यहां पे करूंगा तो इनके अपॉइंटमेंट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो है on the recommendation of search and selection committee, भाई साहब टेक्निकल मेंबर्स को अपॉइंट करने के लिए अलग से क्या करना पड़ेगा, एक कमेटी बनानी पड़ेगी। अगर मैं इस कमेटी के कंपोजिशन के बारे में बात करूँगा तो चार लोग इस कमेटी में रहेंगे सर। कौन कौन? एक तो बोले प्रिसाइडिंग ऑफिसर ऑफ सैट, दूसरा बोले आपका कौन होगा, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स का सेक्रेटरी, फिर बोले आपका डीएफएस का सेक्रेटरी, और फिर उसके बाद में आपका जो क्या बोलेंगे इसको, जो लीगल वाला डिपार्टमेंट वगैरह आपका रहता है उसका जो सेक्रेटरी है वो भी बोले आपका वहाँ पे रहेगा, राइट। चलिए सर अगला पॉइंट यहाँ पे आता है क्या, वैकेंसी। सर अगर बोले मान लीजिए पीओ की वैकेंसी हो जाती है, जुडिशियल मेंबर की वैकेंसी हो जाती है ड्यू टू डेथ, तो सीनियर मोस्ट जुडिशियल मेंबर जो आपका होगा उसको बोले पीओ के पोस्ट पे क्या किया जा सकता है, प्रमोट किया जा सकता है। लेकिन ये जो वैकेंसी को फिल किया जाएगा, इस वैकेंसी को फिल करने का जो पावर है किसके पास में है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में। चाहे जुडिशियल मेंबर की जो वैकेंसी है उसको फिल करने का पावर हो वो भी गवर्नमेंट के पास में है, और चाहे बोले पीओ का जो वैकेंसी है उसको फिल करने का पावर हो वो भी किसके पास में रहेगा, वो भी बोले आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में रहेगा, ठीक है। चलिए, लेकिन disqualification, who shall not be appointed, क्या कहा भाई साहब, सिंपल सी बात है, जिस टाइम पे बोले आप सेट के लिए काम कर रहे हो उस टाइम पे आपको कोई और काम नहीं करना है, किसी और टाइप का कोई इंटरेस्ट जो है वो आपका होना नहीं चाहिए, कोई कंफ्लिक्ट जो है वो आपका होना नहीं चाहिए। और भाई साहब जो आपकी पोजीशन यहाँ पे है इसका गलत फायदा जो वो बोले आपको उठाने का नहीं है, ठीक है। चलिए तो ये ध्यान से <clears throat> सब बोले से मेंबर ऑफ द सेबी, चाहे वो बोले होल टाइम वाला होगा, पार्ट टाइम वाला होगा, मेंबर ऑफ आईआरडीए, पीएफआरडीए और executive member, sorry executive director of the SEBI और एनी अदर इक्विवेलेंट पर्सन, इनमें से कोई भी बंदा जो आपका होगा ये बोले क्या नहीं हो सकता है, इसे बोले प्रिसाइडिंग ऑफिसर के तौर पे अपॉइंट नहीं किया जा सकता या जुडिशियल मेंबर के तौर पे अपॉइंट नहीं किया जा सकता है। कब तक? जब तक कि वो बंदा उस पोजीशन पे था और या फिर उसके बाद में अगले दो साल तक भी नहीं किया जा सकता है, राइट। चलिए सर टेन्योर सर बोले कम से कम पांच साल मैक्सिमम, सॉरी नॉट कम से कम, कम से कम sorry maximum five years of the job और या फिर seventy years of the age whichever is earlier, इनमें से जो भी पहले आ जाए वो। Sir eligible for the reappointment for further five years, अगले पांच साल के लिए फिर से अपॉइंट किया जाता है। बट ये ध्यान दीजिएगा कि इन एनी केस सेवेंटी ईयर्स से ज्यादा का टाइम पीरियड जो वो बोले यहाँ पे आपका होना नहीं चाहिए, राइट, ठीक है साहब। सर फिर क्या होगा, सैट अगले छह महीने में कोशिश करेगा एज सुन एज पॉसिबल, पर छह महीने में क्या कर देगा, अपना ऑर्डर जो वो पास कर देगा। ऑर्डर में या तो बोले एओ ने जो ऑर्डर पास किया था उसको कंफर्म करेगा, या तो उसको सेट असाइड कर देगा, या तो उसमें कुछ चेंजेस करेगा और चेंजेस करके कहेगा कि ये वाली जो बात है उसको क्या करना पड़ेगा, आपको फॉलो करना पड़ेगा। और सर सैट ने जो ऑर्डर पास किया था अगर आपको वो भी पसंद नहीं आया तो अगले सिक्सटी डेज के अंदर अंदर, हालांकि आपको यहाँ पे साठ दिन का और एक्सटेंशन जो है वो दिया जा सकता है, अगले साठ दिन में आप क्या कर सकते हो, सुप्रीम कोर्ट के पास में जा सकते हो और जाके बोले वहां पे आप क्या कर सकते हैं, अपील करने का काम कर सकते हैं, but only and only on the question of law. अगर अभी भी बोले क्वेश्चन ऑफ फैक्ट चल रहा है, क्या फैक्ट है सर कि रेगुलेशन कंप्लाई किया कि नहीं किया, सिक्योरिटीज मार्केट को लेकर कोई डिफॉल्ट किया कि नहीं किया, तो उसके लिए जो आपका सेट है ना वो एकदम अप्रोप्रिएट अथॉरिटी है, आप उसके ऊपर जाने की बात नहीं कर सकते हैं। अंडरस्टूड द पॉइंट? चलिए सर ये ध्यान सर, सर बोले इन तीनों में से किसी भी कारण की वजह से, कौन से कारण सर? पब्लिक इंटरेस्ट, इमरजेंसी के केस में, ठीक है, और where SEBI did not comply with the direction जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने आपको क्या किए थे, दिए थे। तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो क्या कर सकता है, सेबी के मैनेजमेंट को सुपरसीड कर सकता है, सेबी के मैनेजमेंट को हटा सकता है, उसके मैनेजमेंट को संभालने के लिए किसी एक आधे बंदे को या पूरी टीम को वहाँ पे क्या कर सकता है, वहाँ पे वो पावर जो है वो दे सकता है। अगर ऐसा कभी किया गया तो ऐसे केस में सेबी के मैनेजमेंट में जितने भी लोग बैठे हुए हैं उनको अपने ऑफिस को वैकेट करना पड़ेगा और वो जो बंदा नया अपॉइंट किया गया है उसके पास में पूरा का पूरा पावर जो है वो आ जाएगा। लेकिन हाँ, ये ध्यान दीजिएगा कि ये जो आपने यहाँ पे सुपरसीड करने के बारे में बात किया, ये बोले छह महीने से ज्यादा का नहीं होना चाहिए, मैक्सिमम कितना हो सकता है, छह महीने का हो सकता है। गॉट द पॉइंट? बोले ठीक है साहब। फिर इसके बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसके अलावा <clears throat> डायरेक्शन दे सकता है, रूल्स बना सकता है। एक बात और ध्यान दीजिएगा कि अगर आपका मैनेजमेंट जो है वो डिफेक्टिव था, किसका, सेबी का, लेकिन कोई एक आधा बंदा ऐसा था, एक आधा जो उसका क्या बोलेंगे मेंबर वगैरह जो वो ऐसा था जिसने कहा कि सर इसमें मेरा कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, इसके अलावा मेरे को बहुत सारी चीजें पता है जिससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि सेबी में कांड क्या चल रहा था, तो वो बंदे को अगर सरकार चाहे तो इम्यूनिटी प्रोवाइड कर सकती है सब्जेक्ट टू वेरियस कंडीशन। हालाँकि ये जो इम्यूनिटी आपको यहाँ पे दी जाएगी इसको बोले विड्रॉ भी किया जा सकता है अगर बाद में ये पता चले कि तुम भाई साहब यहाँ पे सेबी को, सॉरी सेबी बोलो, सेंट्रल गवर्नमेंट को गुमराह करने की कोशिश कर रहे थे, उसकी इंक्वायरी जो उसको डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहे थे, तो ऐसे केस में बोले क्या कर दिया जाएगा, आपको यहाँ पे जो इम्यूनिटी दिया गया था उसको बोले विड्रॉ किया जा सकता है। अंडरस्टूड द पॉइंट? ठीक है साहब। फिर इसके बाद में क्या कहा गया, साल भर सेबी ने जो भी काम किया होगा उसकी बोले उसको रिपोर्ट बनानी पड़ेगी, और बोले साल खत्म होने के बाद में जो रिपोर्ट आपकी रहेगी वो बोले आप किसको दोगे, सेंट्रल गवर्नमेंट को दोगे, और सेंट्रल गवर्नमेंट उस रिपोर्ट को जो कि साल खत्म होने के बाद में 90 डेज में आपको मिला होगा, ये बोले आपको क्या करना होगा, जब हाउस ऑफ पार्लियामेंट, राज्यसभा और लोकसभा का जब सेशन स्टार्ट होगा ना, तो उस सेशन में आपको इसको प्रेजेंट करना पड़ेगा ताकि लोगों को ये समझ में आए कि भैया सेबी कुछ काम वाम कर भी रहा है या फिर नहीं कर रहा, राइट। चलिए अगला पॉइंट सर, नॉर्मली अगर मैं सिक्योरिटीज मार्केट के बारे में बात करूँगा तो ये तो बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, तो ऐसे केस में जो केसेस आपके होंगे वो भी बढ़ते जा रहे हैं। तो भैया उन चीजों को मिटिगेट करने के लिए, speedy disposal of the cases करने के लिए, स्पीडी ट्रायल करने के लिए, छोटे मोटे केसेस को जल्दी से जल्दी खत्म करने के लिए और कंट्री का, लोगों का पैसा, टाइम और एफर्ट जो उसको बचाने के लिए अगर गवर्नमेंट आपका चाहे तो क्या कर सकता है, स्पेशल कोर्ट जो आपका होगा वो बोले स्टैब्लिश कर सकता है। सर ये स्पेशल कोर्ट जो आपका होगा इसके अंदर अगर मैं बात करूँगा तो एक ही जज रहेगा जो कि अपॉइंट किया जाएगा अगेन बाय द गवर्नमेंट, लेकिन in consultation with the high court का चीफ जस्टिस। ध्यान रखिएगा सर, जब सैट को एस्टेब्लिश करने की बात की थी तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ में कंसल्टेशन करने की बात की थी, लेकिन यहाँ पे अगर मैं बात करूँगा तो सिंगल जज को अपॉइंट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट का जो आपका ये रहेगा वो क्या करेगा, हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होगा। सर हाई कोर्ट का, हाई कोर्ट तो बहुत है सर हमारी कंट्री में, कौन से वाले से करेगा, तो ये ध्यान से जिस स्टेट के अंदर आप स्पेशल कोर्ट को एस्टेब्लिश करने वाले हो उस स्टेट में जो हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा उससे कंसल्ट किया जाएगा। और यह भी पॉसिबल है कि एक ही स्टेट के अंदर आप एक से ज्यादा स्पेशल कोर्ट जो उसको एस्टेब्लिश करने की बात जो वो कर रहे हो, ठीक है। सर किस बंदे को अपॉइंट किया जाएगा सर यहाँ पे सिंगल जज के तौर पे? तो कहा गया जो बंदा या तो सेशन जज रह चुका है और या तो बोले एडिशनल सेशन जज जो है वो रह चुका है, उसी को यहाँ पे अपॉइंट करने की बात जो है वो करी जाएगी। गॉट द पॉइंट? चलिए अगला पॉइंट सर बोले अगर कोई अपील करना है स्पेशल कोर्ट के अगेंस्ट में तो वो सीधा कहां जाएगा भाई साहब? हाई कोर्ट में जाएगा। सर स्पेशल कोर्ट के अगेंस्ट में सीधा हाई कोर्ट में? बोले हाँ। ये समझ लीजिएगा कि अगर बोले सिक्योरिटीज मार्केट को लेके किसी भी टाइप का कोई क्राइम किया गया होगा तो क्राइम का जो केस आपका होगा वो सीधा कहां जाने वाला है? स्पेशल कोर्ट के पास में। गॉट द पॉइंट? और स्पेशल कोर्ट के अगेंस्ट में जो अपील आपकी जाएगी वो कहां जाएगी? हाई कोर्ट के पास। और हाई कोर्ट के अगेंस्ट में सर वो तो सदाबहार है सर, सुप्रीम कोर्ट के पास ही जाने वाला होगा। सवाल यहां पे आता है कि जो स्पेशल कोर्ट आपका है इसका जुरिस्डिक्शन जो है वो कहां पे रहने वाला है? सर अगर किसी स्टेट में सिर्फ एक ही आपका स्पेशल वाला कोर्ट होगा तो जो भी मैटर उसके जुरिस्डिक्शन में आता होगा वो कोई भी डील कर सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए एक जुरिस्डिक्शन में स्पेशल कोर्ट जो है वो एक से ज्यादा है तो हाई कोर्ट बताएगा कि जो केस आपका रहेगा वो कौन से वाले स्पेशल कोर्ट के पास में जाना चाहिए। लेकिन एक बात और ध्यान से सुनो, क्या क्या ये जरूरी है कि पूरे के पूरे कंट्री में हर एक स्टेट के अंदर स्पेशल कोर्ट जो है वो सेबी एक्ट के हिसाब से बनाया गया होगा? बोले नहीं सर। तो अगर मान लीजिए कोई एक आधा ऐसा स्टेट है जहां पे सिक्योरिटीज मार्केट को लेके बहुत केसेस नहीं होते हैं और उस केस में अगर कोई ऐसा केस आ जाए तो अचानक से नया वाला, तो कहा गया कि हाई कोर्ट जो है वो क्या करेगा, वो बोले ऐसे केस में सेशन कोर्ट को ही मान के चल लेगा कि यही स्पेशल कोर्ट है। और जब तक के उस एरिया के अंदर स्पेशल कोर्ट जो उसको एस्टेब्लिश नहीं किया जाता है, वहां का जो सेशन कोर्ट रहेगा ना वही क्या करने वाला होगा, सारे के सारे इस केसेस को क्या करेगा, एंटरटेन करेगा। और जैसे ही उस एरिया में सेशन कोर्ट को एस्टेब्लिश कर दिया जाएगा, ठीक है, कौन से कोर्ट को, स्पेशल कोर्ट को, सॉरी स्पेशल कोर्ट को एस्टेब्लिश कर दिया जाएगा, सेशन कोर्ट के पास में जितने भी केसेस चल रहे होंगे सिक्योरिटीज मार्केट को लेके वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, उसके पास में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब? बोले ठीक है सर, ये सबको क्लियर है क्या? जल्दी से बता दीजिएगा। Yes no yes no yes no yes no yes no, tell me fast मेरे भाई। चलिए चलिए, good to go good to go good to go good to go good to go. Sir act के according special court is NCLT? नहीं, क्यों ऐसा? हाँ जी भाई साहब, लेट अस मूव अहेड। अगले टॉपिक के बारे में बात करते हैं जिसका नाम क्या है, डिपॉजिटरीज एक्ट 1996। सर ये वाले एक्ट के बारे में अगर मैं बात करूंगा तो इसके बारे में अपन क्या नहीं करेंगे, इसके बारे में अपन यहाँ पे नोट्स में से नहीं पढ़ेंगे, फटाफट क्या करते हैं इसको रिकॉल करने की कोशिश जो वो करते हैं। सर डिपॉजिटरीज एक्ट है जो कि 1996 का इसके हिसाब से हमारे कंट्री में दो डिपॉजिटरीज को एस्टेब्लिश किया गया है। एक का नाम है सीडीएसएल, एक का नाम है एनएसडीएल, ठीक है। सर इसके अलावा अगर कोई भी बंदा अपने डिपॉजिटरी का काम करना चाहता है तो उसको दो काम करने पड़ेंगे। सबसे पहले आपको एक कंपनी बनानी पड़ेगी, कंपनी एक्ट 2013 के हिसाब से। दूसरा आपको सेबी के पास में जाकर रजिस्ट्रेशन जो है वो करवाना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करवाते टाइम पे आपको कुछ बातों को ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहली बात यह कि आपका जो <clears throat> नेटवर्थ रहेगा वो कम से कम सौ करोड़ रुपए का होना चाहिए। आपके पास में सफिशिएंट सॉफ्टवेयर वगैरह बोलो, हार्डवेयर वगैरह बोलो, इक्विपमेंट वगैरह बोलो, मतलब आपके पास में प्रॉपर जो क्या बोलेंगे इस चीज को, जो आपका बैकअप जो है वो बोले प्रॉपर तरीके से होना चाहिए। आपके पास में रजिस्टर्ड वाले जो डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट है वो भी बोले आपके पास में होने चाहिए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि जो डिपॉजिटरी का काम रहेगा वो बोले आप यहाँ पे करने वाले नहीं हैं, आपको डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट के थ्रू काम जो है वो बोले यहाँ पे करवाने का रहेगा। गॉट द पॉइंट? ठीक है साहब। सर ये डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट कौन होते हैं सर? डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट जो है वो बोले एजेंट होते हैं जो कि हम जैसे लोगों को ये अलाउ करते हैं कि आप बोले हमारे पास में एक काम करो कि डीआरएफ फॉर्म जो आपका रहेगा ना, मतलब डीमैट का रिक्वेस्ट फॉर्म जो आपका होगा, डीमैट अकाउंट ओपन करने का जो रिक्वेस्ट फॉर्म आपका होगा वो बोले आप हमारे पास में दीजिएगा। साथ में आपके डॉक्यूमेंट वगैरह जो होंगे, केवाईसी डॉक्यूमेंट जो होंगे वो भी आप दीजिएगा, फीस भी आप पे कीजिएगा। तो हमारे यहाँ पे हम बोले आपका डीमैट अकाउंट जो है वो ओपन करेंगे, जो कि देखा जाए तो डिपॉजिटरी के पास में ओपन हो रहा है, बस उसको मैनेज करने का जो काम है ना वो कौन कर रहा है, डिपॉजिट डिपार्टमेंट जो है वो कर रहा है। सर डिपॉजिटरी डिपार्टमेंट जो आपका होता है वो भी बोले आपका क्या रहेगा, सेबी के पास में रजिस्टर्ड रहेगा। अगर वो सेबी के पास में रजिस्टर्ड नहीं है तो उसे एक रिकॉग्नाइज्ड इंटरमीडिएट का नाम नहीं दिया जाएगा और वो बोले डिपॉजिटरी का काम जो है वो यहाँ पे डिपॉजिटरी डिपार्टमेंट का जो काम है वो बोले यहाँ पे नहीं कर पाएगा। सर डिपॉजिटरी डिपार्टमेंट का काम क्या होता है, बहुत सिंपल सा पॉइंट है, ये पूरे सिस्टम का काम जो है वो क्या होता है, बहुत सिंपल सा पॉइंट है कि आज के डेट में जब आपका डिजिटलाइजेशन जो है इतना अच्छा बढ़ चुका है तो ऐसे केस में फिजिकल शेयर्स को ट्रांसफर करने का जो नाटक है वो बोले क्यों रखने का, क्या करेंगे सब बोले डीमैट अकाउंट से एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में डेबिट करके क्रेडिट करने का काम जो वो कर देंगे। अगर मैं अपने शेयर्स को बेचता हूं तो मुझे अपने डीमैट अकाउंट के अंदर जाना होगा, वहां जाके बोले सेल का जो बटन रहेगा वो दबाना होगा, और अगर मैं सेल करता हूं और अगर वो प्राइस मैच हो जाता है तो जिस बंदे ने उतने प्राइस के लिए कोट किया होगा उसको वहां पे क्या हो जाएगा, मेरे शेयर जो है वो मिल जाएंगे और बदले में मेरे पास में मेरा पैसा जो होगा वो बोले यहाँ पे आ जाएगा। सर इसमें फिजिकल शेयर सर्टिफिकेट का जो लेन देन का काम हुआ करता था, उसका जो हर्डल हुआ करता था वो बोले यहाँ पे खत्म हो गया। और क्या किया गया कि सर अगर मेरा डीमैट अकाउंट ओपन किया जाता है तो जितने भी मेरे शेयर होल्डिंग थे अलग-अलग कंपनीज के, वो सारे के सारे जो होंगे मेरे इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट के अंदर मेरे डीमैट अकाउंट में क्या होंगे, दिखाई देंगे। और इन सारे शेयर्स के लिए जो सर्टिफिकेट वगैरह होता है वो बोले भाई साहब रिस्पेक्टिव कंपनी जो वो डिपॉजिटरी के पास में दे देगी, जो कि एक जंबो सर्टिफिकेट के तौर पर रहेगा और हमेशा किसकी कस्टडी में रहने वाला है, डिपॉजिटरी की कस्टडी में रहने वाला है।
सर चूंकि जो शेयर का सर्टिफिकेट आपका रहेगा वो डिपॉजिटरी की कस्टडी में है, तो डिपॉजिटरी जो है वो यहाँ पे उन शेयर्स के लिए क्या कहलाएगा, कस्टोडियन कहलाएगा। जो आपकी सिक्योरिटीज को अपने कस्टडी में रखता है, सेफ कस्टडी में रखता है, उसे कस्टोडियन का नाम जो है वो दिया जाता है। गॉट द पॉइंट? बोल ठीक है साहब। फिर इसके बाद में क्या कहा गया, कहा गया कि अगर बोले मैं बात करता हूं, अ, किस चीज के बारे में, फंजिबिलिटी के बारे में। सर ये फंजिबिलिटी का मतलब क्या होता है? सर बोले अगर मैं बैंकिंग सिस्टम के बारे में बात करूंगा, आपके पास में अगर पांच सौ रुपए का नोट है और वो मैं आपसे लेके आपको मैं सौ रुपए के पांच पांच नोट अगर दे देता हूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसे कहते हैं फंजिबिलिटी, मतलब जितने रुपए की वैल्यू है ना उतने ही रुपए की वैल्यू की जो चीज है वो आपको यहाँ पे मिल जा रही है। आपके सौ रुपए, सॉरी पांच सौ रुपए के बराबर में मैं पांच सौ रुपए आपको दे दे रहा हूं, तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैंने सेम नंबर का जो नोट है वो आपको दिया है कि नहीं दिया है। तो ऐसे केस में शेयर्स के बारे में भी कहा गया कि पुराना जमाना एक हुआ करता था जिसमें यह कहा जाता था कि मेरे पास तो दस शेयर्स हैं, कौन से कौन से सर, चौबीस हजार, चौबीस हजार दस से लेकर या चौबीस हजार ग्यारह से लेकर चौबीस हजार, अ, बीस तक के जो शेयर्स है ना वो बोले मेरे पास में, क्या फर्क पड़ जाएगा इससे? अगर ये नंबर ऑफ शेयर्स आपके पास में कोई भी रहे, आपके पास में दस शेयर्स होने चाहिए वैसा उस पर्टिकुलर कंपनी के, तो कोई भी नंबर ऑफ शेयर्स अगर आपके पास में रहे लेकिन दस शेयर्स जो हैं आपको अगर दस शेयर के बदले में दस शेयर मिल रहा होगा उसे क्या कहा जाएगा, फंजिबिलिटी का नाम जो है वो बोले यहाँ पे दे दिया जाएगा। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोल ठीक है साहब। फिर इसके बाद में यह भी कहा गया कि डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट को यह ध्यान रखना पड़ेगा कि जब आप यहाँ पे डीमैट अकाउंट ओपन करने की बात कर रहे हो तो आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि प्रॉपर तरीके से केवाईसी वगैरह जो वो करवाई जाए। सो, इतने सारे लोग हैं, लाखों लोग हैं जो रोज की बेसिस पर अगर मैं बात करूंगा तो अपना डीमैट अकाउंट खुलवाने के लिए रिक्वेस्ट जो है वो करते हैं। लाखों लोग हैं जो रोज कहते हैं कि भाई साहब मेरे को इसमें नहीं, मेरे को डीमैट अकाउंट जो वो वहां जाके ओपन करने का, यहां से मैं बंद करना चाहता हूं। तो ऐसे केस में जो एप्लीकेशंस वगैरह आपकी आती हैं, क्या आपने कंफर्म किया कि जो ये एप्लीकेशन वगैरह है वो सही तरीके से आपने प्रोसेस किया कि नहीं किया? क्या आपने कंफर्म किया कि जो आधार कार्ड देने वाला बंदा है वो अपना ही आधार कार्ड दे रहा है क्या? उसमें फोटो उसी की खुद की लगी हुई है क्या? उस आधार कार्ड के जेरोक्स पे साइन जो किया गया है वो उसी ने खुद ने किया है क्या? फोटो उसकी सही वाली है या नहीं है? राइट सर, इनमें कांड हो सकता है। तो ऐसे केस में कहा गया, कंपनी से कहा गया आपको सेक्रेटरियल ऑडिट करवाना है। क्यों करवाना है सर? ताकि जो डेली बेसिस पे ट्रांजैक्शन किए जा रहे हैं, डेली बेसिस पे लाखों लोग आपके करोड़ों शेयर्स में जो ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, क्या सही बंदे का नाम आपके रजिस्टर ऑफ मेंबर्स के अंदर बेनिफिशियल ओनर के तौर पर रजिस्टर्ड है या नहीं है, राइट। इसके लिए आपको यहाँ पे सेक्रेटरियल ऑडिट जो है वो करवाना पड़ेगा। कब करवाएंगे सर? क्वार्टरली बेसिस पे किया जाना चाहिए। हर क्वार्टर में आपको ये ऑडिट जो है वो करवाना पड़ेगा और ऑडिट करवाने के बाद में आपको इसकी कॉपी जो रहेगी वो डिपॉजिटरी के पास में भी भेजना होगा, स्टॉक एक्सचेंज जो आप करेगा उसके पास में भी भेजना होगा आपका क्वार्टर खत्म होने के बाद में। कितने दिन के बाद में? एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड सर, मेरे को नंबर ऑफ डेज याद रहने वाले नहीं है, ये बोले मेरे को पहले से पता है, तो जहां पे चीजें मेरे को याद नहीं आई मैं क्या करूंगा, पेनल्टी की जगह पे as may be prescribed days specifically आपको पूछने वाले नहीं है कि बताओ ये कितने दिन में करने का है, तो क्या लिख के आएंगे, एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड।
ये समझ में डेज के बारे में भी एग्जैक्टली आपको बताने की रिक्वायरमेंट नहीं है, एज में भी प्रिस्क्राइब लिख के आ जाओगे तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात उसमें नहीं है। अंडरस्टूड द पॉइंट बोल, ठीक है भाई साहब, बहुत ही बढ़िया। फिर इसके बाद में क्या कहा गया, फिर इसके बाद में ये कहा गया, ये कहा गया, हाँ डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट। सर आपको बोले दो टाइप के यहाँ पे ऑडिट करवाने के लिए कहा गया, एक आपका इंटरनल वाला ऑडिट और दूसरा है आपका कॉन्करेंट वाला ऑडिट। सर इंटरनल ऑडिट हर छह महीने में करवाना पड़ेगा, हर छह महीने में आपको ऑडिट जो है वो करवाना होगा किसी प्रैक्टिसिंग वाले सीएस से या फिर सीए से, और ये कंफर्म करना होगा कि भाई साहब आपके यहाँ पे जो भी डिपॉजिटरीज का काम किया गया, आपके यहाँ पे जो भी डिलीवरी इंस्ट्रक्शन स्लिप वगैरह जो है उसका जो भी यूज किया गया होगा वो सही तरीके से किया गया। काफी सारे बच्चे ऐसे जिनको आज भी इस बात का डाउट है कि सर ये डिलीवरी इंस्ट्रक्शन स्लिप जो है वो होता क्या है, तो ये बहुत ध्यान से, अगर मैं अपने अपस्टॉक वाले को फोन करके कहता हूं कि मुझे सो कंपनी के इतने शेयर जो है वो परचेस करने हैं, मैं ये वाले प्राइस पे परचेस करना चाहता हूं, मैंने ये फोन पे बोला, बोले हाँ सर। अब फोन पे अगर मैंने बोला है तो उसका रिकॉर्ड कहां पे है कि प्रवीण ने ऐसा ऑर्डर जो है वो यहां पे दिया था। तो क्या होगा कि जो भी बंदा मेरा मैनेजर वहां पे रहेगा डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट के बिहाफ पे, जो बंदा मेरे अकाउंट को मैनेज करने का काम कर रहा होगा, मैं उसको फोन करूंगा। जब मैं उसको फोन करूंगा तो वहां पे बताएगा कि भाई साहब इतने बजे इनका फोन आया था और इन्होंने मुझे ये कहा कि मेरे को सो कंपनी के क्या करने हैं, इतने शेयर जो है वो यहां पे मेरे को बेचने हैं और ये वाले प्राइस पे बेचने हैं। गॉट द पॉइंट? तो ऐसी जो पूरी बुकलेट आपकी रहती है जो मेरे लिए वहां पे यूज हो रही होगी उसे कहा जाएगा डिलीवरी इंस्ट्रक्शन स्लिप की बुकलेट। गॉट द पॉइंट? और भाई साहब बहुत सिंपल सी बात है कि इस बुकलेट का जो इस्तेमाल है वो बोले गलत नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्रवीण ने कोई ऑर्डर दिया ही नहीं था लेकिन उसका जो मैनेजर था उसने क्या किया, उसने बोले स्लिप वहां से निकाल ली। ऐसा नहीं होना चाहिए, इस बात को ऑडिट करना पड़ेगा, इसको टाइम टू टाइम चेक जो है वो बोले करना पड़ेगा। गॉट द पॉइंट? और कॉन्करेंट ऑडिट की बात अगर यहां पे की जाए तो कहा गया कि भाई साहब डेली बेसिस पे इतने सारे लोग हैं जो कि ट्रांजैक्शन करते हैं, इंट्राडे वाली ट्रेडिंग करते हैं या डिलीवरी के नाम पे आज शेयर्स को परचेस करेंगे और दो दिन के बाद में शेयर्स को बेच देंगे, तीन दिन के बाद में शेयर्स को बेच देंगे। तो ऐसे केस में उनका जो पूरा हिसाब किताब है क्या वो प्रॉपर हुआ? क्या जिसके अकाउंट में पैसा आना चाहिए था उसके अकाउंट में पैसा आ गया? क्या जिसके अकाउंट में शेयर्स आने चाहिए थे उसके अकाउंट में शेयर्स आ गए? इसका ऑडिट जो है वो रेगुलर बेसिस पे, डेली बेसिस पे होना चाहिए। गॉट द पॉइंट? कोशिश आपको ये करनी पड़ेगी कि आज का जो हिसाब किताब है वो पूरा का पूरा कल के दिन क्या हो जाना चाहिए, ऑडिट हो जाना चाहिए, ताकि कल को जाके जब स्टैट्यूटरी वाला ऑडिट आपका यहाँ पे होगा तो उस टाइम पे पता नहीं चलना, मतलब ये प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए कि बहुत बड़ा कांड जो है वो बोले वहां पे क्या हो चुका है, हो चुका है। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब? चलिए फिर इसके बाद में और क्या था, और क्या था, और क्या था सर? सब बोले डीमैट होने के फायदे क्या क्या है? फायदे ये है मेरे भाई कि फिजिकल शेयर्स आपको मेंटेन नहीं करने पड़ेंगे, कंपनी के लिए बहुत सारा खर्चा जो है वो यहाँ पे बच जाएगा, कंपनी के लिए बहुत सारा जो खर्चा आप करेगा वो बोले यहाँ पे बच जाएगा, इतना सारा जो काम करना पड़ता है, प्रोसेस करना पड़ता है वो बोले यहाँ पे बचेगा। सर जो इन्वेस्टर है उसको शेयर सर्टिफिकेट संभाल के रखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, घूमने का डर नहीं है, चोरी होने का डर नहीं है, फट जाने का डर जो है वो बोले यहाँ पे नहीं रहेगा। स्टैंप ड्यूटी जो आपकी रहेगी वो बहुत ज्यादा नहीं लगने वाली होगी, कम स्टैंप ड्यूटी जो है वो आपको लगेगी अगर आप डीमैट में ट्रांजेक्शन करने की बात करते हैं तो। और ट्रांजेक्शन जो आपका होगा वो फटाफट हो जाएगा, इसके लिए आपको छह छह दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन, एक एक महीने रुकने की वेट नहीं करना पड़ेगा। ये जो पॉइंट है वो आपको यहाँ पे बोले गए। यहाँ पे एक बार देख लेते हैं सब बोले अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करने की बात करते हैं तो आपको डिपॉजिट डिपार्टमेंट के पास में डीआरएफ देना पड़ेगा, साथ में जो अदर डॉक्यूमेंट है वो भी आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे। जो आपका डिपॉजिट डिपार्टमेंट होगा वो क्या करेगा, डिपॉजिटरी को बताएगा सर ऐसे ऐसे रिक्वेस्ट जो वो यहाँ पे अपनी आई है। डिपॉजिटरी उसको वेरीफाई करेगा, वेरीफाई करके पार्टिसिपेंट को बोल देगा कि हाँ ठीक है उसका अकाउंट जो वो ओपन कर दो, और उसके बाद में आपका जो डीमैट अकाउंट रहेगा वो बोले यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, राइट। चलिए सर अगला पॉइंट अगर मैं यहाँ पे बोलूँगा क्या कि sir conversion of the physical securities into the demat form. आज के डेट में अगर मैं बात करूँगा भाई साहब, हर एक बंदे को यह कह दिया गया है कि अगर आपके पास में किसी पब्लिक कंपनी के शेयर्स हैं, ठीक है, भले वो लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो, अगर आपके पास पब्लिक कंपनी के शेयर्स हैं तो आपको ये कंफर्म करना पड़ेगा कि इनको ट्रांसफर करने के पहले आपका डीमैट अकाउंट होना चाहिए और डीमैट अकाउंट से ही आपका जो ट्रांसफर रहेगा वो बोले आपका होना चाहिए। डीमैट अकाउंट से ही जो ट्रांसफर आपका होगा वो बोले आपका होना चाहिए। गॉट द पॉइंट? चलिए सर, तो conversion of the physical security into the demat e form, यहाँ पे बहुत ध्यान से भाई साहब कि मिस्टर ए क्या करेगा, अपने जो शेयर्स हैं वो सरेंडर करेगा किसके पास, कंपनी के पास, या कंपनी के अंदर जो आरटी आपका होगा, register and share transfer agent जो होगा उसके पास में ट्रांसफर जो वो यहाँ पे कर देगा, ठीक है। और रिक्वेस्ट करेगा क्या कि सर इसको डीमैट में कन्वर्ट कर दो, मेरा डीमैट अकाउंट का जो डीपीआईडी वगैरह होगा वो ये सब है, वो बता दिया। फिर कंपनी क्या करेगी, पुराने वाले सर्टिफिकेट को फाड़ देगी और नए सर्टिफिकेट जो है वो यहाँ पे बनाएगी जिसमें रजिस्टर्ड ओनर के तौर पर डिपॉजिटरी का नाम जो है वो यहाँ पे रखा जाएगा। और ये सर्टिफिकेट को कहां पे पहुंचा देगी, डिपॉजिटरी के पास। डिपॉजिटरी जो है वो डिपॉजिट डिपार्टमेंट को इंटीमेट करेगा कि ऐसा ऐसा यहाँ पे हो चुका है, तो एक काम करो मिस्टर ए के नाम पे जो शेयर्स है वो यहाँ पे डीमैट अकाउंट में क्या कर दो, क्रेडिट जो है वो बोले यहाँ पे आप कर दीजिएगा, राइट। चलिए अगला पॉइंट भाई साहब बहुत ध्यान से, सर <clears throat> कोई भी इन्वेस्टर सबसे पहले अपना जो क्या बोलेंगे अकाउंट जो उसको ओपन करने के लिए डिपॉजिट डिपार्टमेंट के पास में क्या करेगा, जो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म है जिसे डीआरएफ फॉर्म कहा जाता है वो बोले यहाँ पे वो फाइल करेगा, ठीक है, ठीक है सर। फिर इसके बाद में पार्टिसिपेंट जो आपका होगा वो इसके बारे में क्या करेगा, डिपॉजिटरी को बताएगा या तो सीडीएसएल को या फिर एनएसडीएल को, as the case may be. और उसके बाद में अगर मैं बात करूंगा सीडीएसएल, सर सीडीएसएल और एनएसडीएल यानी कि जो डिपॉजिटरी आपकी होगी उसका जो नाम होगा वो यहां पे बोले रिकॉर्ड किया जाएगा किसके तौर पे, सब बोले रजिस्टर्ड ओनर के तौर पे in the records of the company. और जो बोले आपका शेयर होल्डर होगा, जो इन्वेस्टर आपका होगा, उसका नाम यूज किया जाएगा as a beneficial owner in the records of the company as well as in the records of the depository. और ये बहुत ध्यान से भाई साहब कि जो बोले आपका बेनिफिशियल ओनर होगा, शेयर के ऊपर पैसा वही पे कर रहा है। अगर शेयर के ऊपर कुछ पैसा पे करना कंपनी को बाकी है तो वो यही पे करने वाला है, रजिस्टर्ड ओनर जो है वो पे करने वाला नहीं है। और सर शेयर्स से जो भी बोले आपके कॉर्पोरेट एक्शंस आने वाले हैं, कॉर्पोरेट बेनिफिट्स आने वाले हैं, वो सारे के सारे बेनिफिट किसके पास में आएंगे मेरे भाई, सारे के सारे जो बेनिफिट आपके होंगे वो आएंगे बोले आपके बेनिफिशियल ओनर के पास में, ना कि वो रजिस्टर्ड ओनर के पास में आएंगे। गॉट द पॉइंट? चलिए सर बूम। इसके बाद में भाई साहब ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, अगर कोई भी बंदा बोले डिपॉजिटरी का काम करना चाहता है, आपको क्या करना पड़ेगा, सेबी के पास में एप्लीकेशन जो है वो देना पड़ेगा। सेबी के पास में एप्लीकेशन देने के पहले क्या इंश्योर करना पड़ेगा कि आपने अपने आप को कंपनी के तौर पे क्या कर लिया है, इनकॉर्पोरेट कर लिया है, आपने अपने आप को यहाँ पे कंपनी के तौर पे इनकॉर्पोरेट कर लिया, ठीक है। फिर इसके बाद में एप्लीकेशन जो रहेगा वो आप क्या करेंगे, सेबी के पास में देंगे और साथ में दो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे मिलेंगे, क्या कि सर एक तो आपका सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन और दूसरा आपका कौन सा certificate of commencement of the business. Got the point. अगर बोले सेबी जो है वो आपका क्या है, सेटिस्फाइड है कि depository has complied with the SEBI act and the depositories act और जो भी रेगुलेशंस के हिसाब से बनाए गए थे वो वाले भी। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब, ये समझ में आया? एक सेकंड रुकिएगा। चलिए भाई साहब ये समझ में आया, बोले ठीक है साहब बहुत ही बढ़िया। फिर इसके बाद में सब बोले जो आपका डिपॉजिटरी होगा उसको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि जो नेटवर्थ आपका है वो सौ करोड़ रुपए से ज्यादा है, एडिक्वेट सिस्टम आपके पास में होना चाहिए, प्रॉपर बायलॉ ड्राफ्टेड होने चाहिए भाई साहब। आपके जो बायलॉज हैं वो आपके डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट को क्या करने पड़ेंगे, मानने पड़ेंगे। डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट अगर आपके साथ में, डिपॉजिटरी के साथ में अगर एग्रीमेंट बनाता है कि हम आपके लिए डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट का काम करने को तैयार हैं, तो उसको सबसे पहले ये मानना पड़ेगा कि जो डिपॉजिटरी में काम करने के बायलॉज हैं वो बोले आपको कंप्लाई करने पड़ेंगे। अगर आपने इनको कंप्लाई नहीं किया तो ऐसे केस में जो डिपॉजिटरी है वो आपके साथ में एग्रीमेंट को खत्म कर सकता है और आपकी जो सर्विसेज हैं उसको बोले टर्मिनेट भी कर सकता है। गॉट द पॉइंट. चलिए सर, फिर इसके बाद में ध्यान से सब बोले डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट जो है वो क्या करेगा, वो भी बोले सेबी के पास में रजिस्टर होगा। लेकिन सेबी के पास में रजिस्टर होने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, एप्लीकेशन जो है वो भेजनी पड़ेगी डिपॉजिटरी के पास में, और डिपॉजिटरी आपकी, आपकी एप्लीकेशन को क्या करेगा, सेबी के पास में फॉरवर्ड करेगा। और अगर सेबी आपका सेटिस्फाइड होता है कि हाँ ठीक है, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट जो है वो सारी की सारी चीजों को कंप्लाई कर रहा है और उसके पास में एडिक्वेसी वगैरह भी है, तो ऐसे केस में क्या होगा, वो आपको बोल देगा कि ठीक है इसको आप डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट अपना बना लीजिए। फिर इसके बाद में क्या होगा कि डिपॉजिटरी और डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट जो होगा वो यहाँ पे बन जाएगा, जिसमें कि कौन से बेसिस पे सर्विसेज वगैरह ली जाएँगी वो सारी चीजें जो वो यहाँ पे क्या हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी। गॉट द पॉइंट. चलिए सर, बाकी इसमें कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी अपन क्या कर चुके हैं, ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, राइट भाई साहब। चलिए हम्म, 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 हम्म। हाँ, फिर इसके बाद में यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि अगर भाई साहब कोई स्टॉक एक्सचेंज का काम करना चाहता है, जैसे बोले भाई साहब पुराने जमाने में बात अगर मैं करूँगा तो बीएसई था और दूसरा आपका कौन सा था, एनएसई था। लेकिन आगे चल के और कोई स्टॉक एक्सचेंज है जो कि ये चाहता है कि वो मार्केट में स्टॉक एक्सचेंज का काम जो है वो करे, तो उसको भी क्या कहा गया कि आपको भी सेबी के पास में क्या करना पड़ेगा, अपने आप को रजिस्टर जो है वो करवाना पड़ेगा। सर रजिस्टर करवाने के लिए आप क्या करेंगे, आप बोले यहाँ पे एप्लीकेशन जो है वो देंगे, प्लस आपके जो रूल एंड बायलॉज वगैरह हैं जिनके बेसिस पे आपके जो मेंबर्स हैं वो काम करने वाले हैं, सर उसकी एक कॉपी जो वो आप सेबी के पास में भेज देंगे, ठीक है, जिसमें कि आपको बोले आपके स्टॉक एक्सचेंज का जो गवर्निंग बॉडी होगा वो बोले आपको बताना होगा, सर कौन से बेसिस पे एडमिशन लिया जाएगा, कौन-कौन उसके मेंबर्स हैं, कौन क्या-क्या पावर है और क्या-क्या ड्यूटीज उसकी रहने वाली हैं, उसके बारे में पूरी बातें जो वो आपको यहाँ पे बतानी पड़ेगी। और अगर आपका सेबी सेटिस्फाइड होता है तो आपको यहाँ पे रिकग्निशन जो है वो ग्रांट कर दिया जाएगा और आपको ये रिकग्निशन दिया गया है इसके बारे में जो ऑफिशियल गैजेट होगा वहां पे बोले पब्लिश जो है वो कर दिया जाएगा। गॉट द पॉइंट? चलिए सर, फिर इसके बाद में क्या कहा गया कि जिस दिन से बोले पब्लिश कर दिया गया है, ऑफिशियल गैजेट में जिस दिन से पब्लिश कर दिया गया है उस दिन से मान के चल लिया जाएगा कि आपको रिकग्निशन जो है वो यहाँ पे मिल चुका है। ठीक है, हालांकि एक बात ध्यान रखिएगा कि आपका जो स्टॉक एक्सचेंज होगा डेट ऑफ रिकग्निशन से, जिस दिन बोले आपको रिकॉग्नाइज किया गया उस दिन से आपको रिकॉग्नाइज वाला स्टॉक एक्सचेंज जो है वो बोले यहाँ पे मान के चल लिया जाएगा, राइट। चलिए एंड सर ये बहुत ध्यान से, हालांकि आपको जो यहाँ पे रिकग्निशन दिया गया है बाय द गवर्नमेंट, ये दिया गया सब्जेक्ट टू कंडीशन कि आप यहाँ पे जो काम कर रहे होंगे वो एकदम अच्छे तरीके से करेंगे, कोई भी गलत काम जो है वो आपके यहाँ पे होने वाला नहीं है और आपका जो गवर्निंग बॉडी यहाँ पे होगा वो किसी फ्रॉडलेंट ट्रांजैक्शन में इंडल्ज होने वाला नहीं है, ये सिक्योरिटी मार्केट को किसी भी तरीके से मैनिपुलेट नहीं करने वाला है या ऐसे कोई मैनिपुलेटिव डिवाइसेस वगैरह जो वो यूज करने वाला नहीं है। अगर ऐसा कुछ करते हुए पाए गए तो, तो ऐसे केस में आपका जो रिकग्निशन था उसको विड्रॉ किया जा सकता है। अगर बोले सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि आप यहाँ पे कुछ गलत काम जो है वो यहाँ पे कर रहे हो, सर एग्जैक्टली प्रॉपर वर्ड आपको लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, गलत काम का मतलब मैंने आपको बता दिया भाई साहब कि सिक्योरिटीज मार्केट के अंदर कुछ भी अगर कांड आप कर रहे हो ना तो बोले ऐसे केस में ये काम जो है वो किया जा सकता है। सर यहाँ पे वापस है, अगर मैं सेबी के पावर के बारे में बात करूं, ये जो आपका चैप्टर कौन से वाला है, सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट जो कि 1956 वाला है, उसके हिसाब से अपन बात यहाँ पे कर रहे हैं। बहुत सिंपल सी बात कहिए, क्या सेबी के पास में पावर है कि जो स्टॉक एक्सचेंज आपका होगा उसके काम को मॉनिटर कर सकता है। सेबी के पास में पावर है कि स्टॉक एक्सचेंज के जो रूल्स हैं अगर उसको लगा कि ये रूल्स सही तरीके से बने हुए नहीं हैं तो वो स्क्रैच से सारे के सारे रूल स्टॉक एक्सचेंज के लिए बना सकता है। स्टॉक एक्सचेंज के जो पहले से बनाए हुए रूल्स रहेंगे उनको मॉडिफाई भी कर सकता है और बोल सकता है कि तुमको इनके हिसाब से काम जो है वो बोले यहाँ पे करना पड़ेगा। हालांकि वैसे एक बात ध्यान रखिएगा, क्या अगर मान लो जो बोले यहाँ पे रूल बनाए गए हैं आपको पसंद नहीं है, किसको, स्टॉक एक्सचेंज को, तो अगले दो महीने के अंदर अंदर आप सेबी के पास में, सेबी के पास में जाएंगे, अपील करेंगे, सर प्लीज इसको रिवाइज करो सर, जो रूल बोले यहाँ पे बनाए गए हैं ये बोले बिल्कुल भी सही नहीं है, प्लीज आप इनको क्या कर दीजिएगा, रिवाइज कर दीजिएगा। तो सेबी जो है आपके एप्लीकेशन पे अगर उसको सेटिस्फाइड रहा तो बोले वो रिवाइज कर भी सकता है, और या फिर बोलेगा नहीं तुमको यही फॉलो करने पड़ेंगे, अगर तुमको मेरे बनाए हुए रूल से प्रॉब्लम है तो सैट के पास में चले जाओ और वहां जाके मेरे अगेंस्ट में अगर आपको कंप्लेंट करने का है तो जाके कर दो, बोले ऐसा यहाँ पे बोल सकता है। दूसरा सर सेबी रेगुलेशन बना सकता है, ये पहले से पता अपने को। स्टॉक एक्सचेंज को भी रेगुलेट करने के लिए रेगुलेशन जो है वो बोले यहाँ पे सेबी के द्वारा बनाए जा सकते हैं, और या फिर किसी को भी जो कि स्टॉक मार्केट में काम कर रहा होगा उसको डायरेक्शन इशू भी कर सकता है सर। और फिर एडजुडिकेटिंग ऑफिसर, सर ये पहले ही पढ़ चुके अपन।
राइट। एडजुडिकेटिंग ऑफिसर को अपॉइंट करेगा जिसको कि इस बात की अथॉरिटी रहेगी कि मार्केट में कोई भी बंदा अगर आपको गलत काम करते हुए मिलता है, रेगुलेशंस को नॉन कंप्लाई करते हुए मिलता है, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, उसके ऊपर पेनल्टी जो वो इंपोज कर सकते हो। हालाँकि पेनल्टी इंपोज करते टाइम पे वापस से वही तीन बातों के बारे में सोचना पड़ेगा, क्या कि इससे आपने बेनिफिट कितना कमाया, सर सामने वाले का नुकसान आपने कितना कमाया, और क्या आप एक रिपीटेटिव ऑफेंडर हैं क्या। गॉट द पॉइंट? उसके हिसाब से सजा जो है वो बोले यहाँ पे दी जाएगी, ठीक है। चलिए sir, with the approval of SEBI ATF can be set up by any RSE. ATF मतलब यहाँ पे क्या है बेटा, एडिशनल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म। एटीएफ का मतलब क्या है, एडिशनल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म, ठीक है। अगर बोले यहाँ पे किसी भी स्टॉक एक्सचेंज में जो बोले पहले से आपका रिकॉग्नाइज्ड वाला प्लेटफॉर्म है, इसके अलावा आपके जो यहाँ पे बोले एक्स्ट्रा की ट्रेडिंग होने वाली, उसके लिए अगर आपको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना होगा तो सेबी की परमिशन से बोले ये काम जो है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट भाई साहब, आपने क्या किया, पब्लिक इशू जो है वो लेके आए, तो ये बहुत ध्यान से, to bring the public issue of any security, company को क्या करना पड़ेगा, आईसीडीआर रेगुलेशन जो वो कंप्लाई करना होता है, सब पता है बोले। दूसरा, need to apply to one और more of the recognised stock exchange for what, for listing. Sir ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, अगर कोई कंपनी अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी है और वो अगर आईपीओ लाने की बात कर रही है, मतलब कि पहली बार अपने कंपनी के शेयर्स को जनता को इशू करने की बात कर रही है, तो आपको साइमल्टेनियसली क्या करना पड़ेगा, बीएसई या एनएसई के पास में आपको क्या करना होगा, एप्लीकेशन देना होगा कि सर हमें अपने कंपनी के जो शेयर्स हैं वो आपके पास में लिस्ट करवाने हैं। सर ये कंपलसरी है, अगर आपकी कंपनी लिस्ट नहीं होती है तो आपकी कंपनी का जो आईपीओ आया होगा अगर वो सक्सेसफुल हो भी जाता है तो भी उसको फेल्ड माना जाएगा और पूरा पैसा जो है वो आपको क्या करना पड़ेगा, रिफंड करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन ध्यान से, if listing approval is not given तो within eight days from the date of rejection जो भी पैसा बोले एप्लीकेशन के तौर पे आपने मंगवाया होगा वो पूरा पैसा आपको वापस करना पड़ेगा। और अगर आपने उतने टाइम पीरियड में नहीं किया तो 15% पर एनएम के हिसाब से आपको क्या करना होगा, जो ब्याज होगा वो भी बोले यहाँ पे पे करना पड़ेगा। अच्छा एक बात और ध्यान से सुनिएगा, क्या कि सर अगर एक बार आपकी कंपनी जो वो लिस्टेड हो जाती है तो उसके बाद में जब तक के आप ये चाहते हैं कि आपकी कंपनी के जो शेयर्स हैं वो लिस्टेड रहने चाहिए, आपको एलओडीआर रेगुलेशन जो आपके हैं 2015 के, ये बोले आपको लगातार क्या करने पड़ेंगे, कंप्लाई करते रहना पड़ेगा। अगर बीच में कभी भी जाके ऐसा हुआ कि आपने कोई रेगुलेशंस को कंप्लाई नहीं किया तो आपकी कंपनी को वापस से डिलिस्ट करने का काम जो वो किया जा सकता है। क्या करेंगे भाई साहब, डिलिस्टिंग करने का काम जो वो किया जा सकता है। हालाँकि डिलिस्टिंग जो है वो आप खुद से भी करवा सकते हैं, मतलब कंपनी खुद बोल रही है हमें डिलिस्ट करना है सर, मतलब हम नहीं चाहते कि हमारे कंपनी के जो शेयर्स हैं वो आपके यहाँ पे ट्रेड हो, तो स्टॉक जो आपका सीबी रहेगा वो क्या कहेगा, भैया ऐसे केस में जो रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं उनका नुकसान होगा, वो शेयर्स को बेचेंगे कहां पे, बोले हम खरीद लेंगे सर। अगर डिलिस्टिंग करने की बात आप यहां पे कर रहे होंगे तो आपको अपने शेयरहोल्डर्स को एग्जिट ऑफर जो है वो देना पड़ेगा कि जो जो बंदा हमारी कंपनी के शेयर्स को छोड़ के जाना चाहता होगा वो जा सकता है, आपके शेयर्स आप हमें बेच दो, आपके शेयर्स बोले आप हमें बेच दीजिए, हम इसको क्या कर लेंगे, परचेस कर लेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा एक बार बोले अगर डिलिस्ट हो चुका है तो बाद में आगे चल के आपको स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करने के लिए ऑप्शन जो है वो नहीं मिलने वाला है।
राइट भाई साहब, चलिए सर दूसरा कंपलसरी डीलिस्टिंग कौन करेगा? आरएससी खुद कर देगा। काय को सर? आरएससी ने हमको कहा था कि सेबी के रेगुलेशंस कंप्लाई करने हैं, आरएससी ने हमको कहा था कि एलओडीआर जो है वो कंप्लाई करना है, हमने नहीं किया सर। अगर हमने उसको कंप्लाई नहीं किया तो ऐसे केस में हमारी कंपनी को डिलिस्ट करने का काम जो होगा वो बोले यहाँ पे किया जा सकता है। हालाँकि अगर बोले आपको लगता है कि जो डिलिस्टिंग यहाँ पे किया गया वो सही नहीं किया गया है तो अगले पंद्रह दिनों के अंदर अंदर आप सेट के पास में जाके क्या कर सकते हो, एप्लीकेशन जो है वो बोले यहाँ पे दे सकते हो। Got the point? And SAT जो है वो अपने प्रोसीजर के हिसाब से काम जो है वो कर सकता है, सीपीसी का प्रोसीजर जो फॉलो करेगा ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन पावर सारे के सारे किसके बराबर के हैं? सीपीसी के बराबर की पावर जो है वो है। सर ये बाकी जो है वो पूरा का पूरा सेम आपका आ गया, जैसे अपन ने पहले पढ़ा था वैसे का वैसा। आगे बढ़ेंगे भाई साहब, क्या sir in any public offer minimum offer and allotment, ये कहा गया भैया? हाँ बहुत ही बढ़िया, ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। Again securities contract regulation rule जो आपका है 1957 का, उसका सबसे इंपॉर्टेंट वाला टॉपिक क्या? आपने कहा कि आप चाहते हैं कि आपकी कंपनी के जो शेयर्स हैं वो लिस्टेड रहें, बोले हाँ। तो जब बोले आप कंपनी के शेयर्स का इशू लेके आओगे, पब्लिक इशू बोल के, तो आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि मिनिमम ऑफर जो है वो पब्लिक को आपको कितना देना पड़ेगा। तो क्या कहा गया वैसा, बहुत ध्यान से, बोले किसी भी पब्लिक ऑफर में मिनिमम ऑफर एंड अलॉटमेंट जो पब्लिक को यहां पे आपको करना पड़ेगा वो डिपेंड करता है कि आपका ये इशू आ जाने के बाद में, बाद में पोस्ट इशू कंपनी का जो कैपिटल है वो बोले कितना है। अगर मान लीजिए जो पोस्ट इशू कैपिटल है वो आपका 1600 करोड़ तक का होता है तो 25% ऑफ द सिक्योरिटीज जो आपके होंगे ये बोले आपको क्या करना होगा, जनता को इशू करना पड़ेगा। गॉट द पॉइंट? मतलब अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने 1000 करोड़ रुपए का इशू, मतलब सॉरी इशू लाने के बाद में अगर आपका टोटल जो पोस्ट, पोस्ट इशू कैपिटल होगा वो अगर 1000 करोड़ तक का रहने वाला है तो इसका 25% मतलब 250 करोड़ रुपए के जो शेयर है वो जनता के पास में होने चाहिए। अगर आप 1600 करोड़ से ज्यादा लेकिन 4000 करोड़ तक का इशू लाने की बात कर रहे होंगे, मतलब कि पोस्ट इशू कैपिटल जो आपका होगा वो 4000 करोड़ तक का होगा, तो वैसा परसेंटेज नहीं बताया, तो बोले कम से कम 400 करोड़ रुपए के जो शेयर है वो जनता के पास में होने चाहिए। अगला सर 4000 से ज्यादा लेकिन अप टू 1 लाख करोड़, तो यहां पे ध्यान दीजिएगा कहा गया कि टेन परसेंट, टेन परसेंट जो होगा वो बोले जनता के पास में होना चाहिए। और फिर क्या कहा भाई साहब कि अगर 1 लाख से भी ज्यादा लाने की बात करो, ये बहुत ध्यान से, अगर 1 लाख से भी ज्यादा लाने की बात कर रहे हो तो एटलीस्ट सिक्योरिटी जिनकी फेस वैल्यू जो है वो कितने रहने चाहिए, 5000 करोड़ रुपए की रहनी चाहिए, ठीक है। एंड या फिर बोले at least five percent of the securities, दोनों में से कोई भी एक अगर आप कंप्लाई करोगे तो चलेगा। बट हाँ ये भी ध्यान रखिएगा कि अगले 2 साल के अंदर अंदर आपको क्या करना होगा, ये जो 5% है इसको बढ़ा के 10% करना होगा और अगले 5 साल के अंदर इसको क्या करना पड़ेगा, आपको 25% पे करना पड़ेगा। यानी कि यहां से 5 साल और यहां से 2 साल, यहां से 3 साल।
ये जो बात है इसको आप ध्यान में रखिएगा। और फिर यहाँ पे भी क्या कहा गया, यहाँ पे कहा गया कि अगले तीन साल के अंदर अंदर, ये दोनों ही केसेस में, जहाँ पे पहले आपने क्या किया था 400 करोड़ का किया था और यहाँ पे 10 परसेंट का किया था, अगले तीन साल में आपको क्या करना पड़ेगा, 25 परसेंट तक इसको लेके आना पड़ेगा, यानी कि पब्लिक शेयर होल्डिंग जो है वो इतने परसेंट होनी चाहिए। अदरवाइज आपकी जो कंपनी उसको बोले यहाँ पे क्या किया जा सकता है, डिलिस्ट जो है वो बोले यहाँ पे सीधा सीधा किया जा सकता है। अंडरस्टूड द पॉइंट. चलिए सर अगला पॉइंट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या अगर बोले कोई भी आपकी लिस्टेड कंपनी है वो बोले as a listed company continue करना चाहती है तो it shall maintain the minimum public share holding as follows. Continuously maintain जो है, मतलब पिछले वाला जो पॉइंट है वही यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, वापस से कंटिन्यू हो रहा है। क्या कहता है वैसा, अगर आपकी कंपनी एक सॉल्वेंट कंपनी है, मतलब इंसॉल्वेंट नहीं हुई सर, एसेट्स है बोले अपने पास में अच्छे खासे, तो कहा गया कि अगर आपकी कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है तो कोई लिमिट नहीं है सर, एग्जम्पशन दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर आपकी कंपनी अदर देन पीएसयू है तो at least 25 percent of the total share holders, share holding sorry, ये जो है ये बोले किसके पास में होनी चाहिए, जनता के पास में होनी चाहिए। लेकिन अगर मान लो कल को जाके क्या हो गया, नीचे गिर गया, 25 परसेंट से कम हो गया, कैसे सर, कंपनी में नए शेयर्स को इशू किए गए प्रमोटर्स को, तो पब्लिक की शेयर होल्डिंग क्या हो गई, कम हो गई सर। तो कहा गया कि 12 महीने के अंदर अंदर आपको यहाँ पे पापड़ बेलने पड़ेंगे, नए शेयर्स को इशू करो, बोनस इशू लेके आओ, राइट इशू लेके आओ, और आपको क्या करना होगा, वापस से 25 परसेंट पे इसको लाना पड़ेगा, वापस से इसको 25 परसेंट पे लेके आना पड़ेगा, राइट भाई साहब, बोले ठीक है सर। अगला point sir, company went into the insolvency, oh my god, section number 31 of the Indian sorry insolvency bankruptcy code 2016 के हिसाब से आपकी जो कंपनी है वो क्या हो चुकी है भाई साहब, वो बोले इंसॉल्वेंट हो चुकी है। तो ऐसे केस में at least 25 percent of the total share holding अगर आप लिस्टिंग के तौर पे कंटिन्यू करना चाहते हो करना पड़ेगा फिर भी, लेकिन अगर बोले भाई साहब वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, अगर वो 10 परसेंट से भी कम हो गया, अगर वो 10 परसेंट से भी कम हो गया तो क्या कहा गया, 12 महीने के अंदर अंदर आपको उसको 10 परसेंट के ऊपर लेके आना पड़ेगा, ठीक है, और 25 परसेंट के ऊपर सब बोले तीन साल के अंदर। बट एक बात ध्यान रखिएगा, भले ही कंपनी आपकी इंसॉल्वेंसी में जा चुकी है उसके बावजूद अगर आप अपने इस कंपनी को लिस्टेड कंपनी के तौर पे कंटिन्यू करना चाहते हो तो 5 परसेंट से कम बोले कभी भी जाना नहीं चाहिए, पांच परसेंट से कम जो वो कभी भी जाना नहीं चाहिए। गॉट द पॉइंट? तो ये वाला जो पॉइंट आपका रहेगा इसको बोले अपने को क्या करना होगा, ध्यान में रखना पड़ेगा। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब, बोले ठीक है सर। अगला जो चैप्टर यहाँ पे आपका आता है, आई थिंक आईसीडीआर आ जाएगा आपका यहाँ पे, यस सर आईसीडीआर आ जाएगा। ध्यान से, कंपनी बोले काम करेगी तो पैसा लगेगा, पैसा लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिक्योरिटीज को इशू करना पड़ेगा। अगर सिक्योरिटीज को इशू करने की बात आप यहाँ पे करो तो आपको ये रेगुलेशन जो है वो बोले क्या करना होगा, कंप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है सर। सिक्योरिटीज को इशू करने के लिए या तो बोले आप जनरल ऑफर दे सकते हैं, मतलब कि जनता को ऑफर दे सकते हैं, जिसमें कोई भी बंदा जिसको ऑफर के बारे में पता चलेगा वो बोले आपकी कंपनी के शेयर्स को परचेस कर सकता है। और या फिर आप यहाँ पे स्पेशल ऑफर दे सकते हो जिसमें कि जो सिलेक्टेड ग्रुप ऑफ पीपल रहेंगे ना, बस उसी को ऑफर दिया जाएगा और प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए उनको कहा जाएगा भाई साहब एक काम करो, तुम पकड़ो बोले हमारी कंपनी के शेयर्स और बदले में पैसा जो आपका है वो बोले हमको आप यहाँ पे दे दो, राइट। चलिए सर, पब्लिक ऑफर जो आपका होता है वो दो टाइप का होता है। पहला आईपीओ। सर अगर आपकी जो कंपनी है वो अनलिस्टेड वाली कंपनी है और पहली बार जनता को अगर शेयर्स को इशू कर रही होगी तो वो हमेशा क्या लेके आएगी? आईपीओ। और जो कंपनी बोले ऑलरेडी लिस्टेड कंपनी हो चुकी है, मतलब ऑलरेडी आईपीओ ला चुकी होगी, वो कंपनी क्या करेगी? वो एफपीओ जो है वो लेके आएगी। बच्चों को अभी भी कई बार कंफ्यूजन होता है कि सर आईपीओ और एफपीओ दोनों में क्या फर्क है भाई साहब? तो ये ध्यान से, जब कंपनी के एक क्लास के शेयर्स जनता को, जनता को पहली बार इशू किए जा रहे, पहली बार, मेन पॉइंट क्या है? पहली बार, ठीक है, तो उसे आईपीओ कहा जाएगा। और अगर उसी क्लास के शेयर्स लिस्टेड वाली कंपनी जनता को अगली बार इशू कर रही है, मेन पॉइंट क्या है? अगली बार, तो उसे कहा जाएगा फर्दर पब्लिक ऑफर, या आप उसको फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर का नाम जो है वो भी बोले आप यहाँ पे दे सकते हैं। गॉट द पॉइंट? चलिए सर, लेकिन सर एक बात और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या कि सर जो ये आपका आईपीओ या एफपीओ यानी कि जो पब्लिक ऑफर आपका होगा ना, ये दो टाइप के शेयर्स का हो सकता है। कौन से कौन से सर? एक आपका होगा फ्रेश इशू और दूसरा आपका होगा ऑफर फॉर सेल। क्या फर्क है दोनों में? यहां पे नए शेयर्स को पैदा किया जाएगा, यहां पे प्रमोटर्स के शेयर्स को क्या किया जाएगा, कंपनी के द्वारा जनता को इशू किया जाएगा। ऑफर फॉर सेल में जो बोले प्रमोटर्स के शेयर्स हैं वो जनता को इशू किए जाएंगे, और फ्रेश इशू में कंपनी नए शेयर्स को यहां पे पैदा करेगी और वो शेयर्स को क्या करने वाली है, जनता को देने वाली है। राइट भाई साहब? बोले ठीक है सर। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर मैं स्पेशल ऑफर के बारे में बात करूंगा तो हो सकता है कि कंपनी अपने एग्जिस्टिंग शेयरहोल्डर को दे दे, या फिर हो सकता है कि सिलेक्टेड आउटसाइडर्स को दे दे, मतलब बाहर के लोग हैं लेकिन कौन है उनका नाम जो है वो पहले से सिलेक्टेड है, और या फिर क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर जो आपके होते हैं उनको भी बोले ये ऑफर जो है वो दिया जा सकता है। सर ये क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर कौन होते हैं? तो ध्यान से सर बोले ये इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहे हैं सर अपन, मतलब, मतलब ये लगा लो कि हो सकता है कि ये कोई बैंक होंगे, हो सकता है कि ये कोई म्यूचुअल फंड होंगे, हो सकता है कि ये कोई इंश्योरेंस कंपनी होगी, हो सकता है कि ये कोई एनबीएफसी होंगे, हो सकता है कि ये कोई पीएफ वाला अकाउंट जो है वो होगा। बोले भाई साहब सर ऐसे वाले चीजें जो बोले फाइनेंशियल मार्केट में काम करते होंगे, राइट, और वो बोले डेफिनेशन के हिसाब से क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर की कैटेगरी में आते होंगे, जिन्होंने अपने आप को सेबी के पास में रजिस्टर करवा के रखा हुआ है इस चीज के लिए कि सर हम किसी कंपनी के शेयर्स को परचेज कर सकते हैं आईपीओ के जरिए या फिर स्टॉक मार्केट के जरिए, उसे कहा जाएगा क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर। सीधा सीधा हिसाब किताब भाई साहब, सीधा सीधा हिसाब किताब। गॉट द पॉइंट? चलिए मेन पॉइंट क्या है कि ये इंडिविजुअल नहीं है, ये कौन है? ये बोले आपका इंस्टीट्यूशन है। सर कंपनी बोले अगर फंड्स को रेज करना चाहती है तो सिक्योरिटीज को क्या करेगी, इशू करेगी, या फिर बोले बैंकों से बोरो कर सकती है, और या फिर डिपॉजिट के तौर पे पैसा जो है वो ले सकती है। यहाँ पे इसके और इसके बारे में बात अपने को नहीं करना है। हमने कहा कि फिलहाल टॉपिक चल रहा है क्या, इशू ऑफ सिक्योरिटीज। क्या कर सकती है, पब्लिक ऑफर लेके आएगी। सब पब्लिक ऑफर दो टाइप का होता है, कौन सा कौन सा, आईपीओ और एफपीओ। दोनों के बीच में डिफरेंशिएशन एक बार क्या कर लेंगे, पढ़ लेंगे। दूसरा सब बोले आप प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकते हैं एग्जिस्टिंग शेयरहोल्डर से, और डिटेल में बता दिया भाई साहब कि इसमें राइट इशू भी हो सकता है, दूसरा इसमें क्या हो सकता है, बोनस इशू जो है वो भी बोले आपका हो सकता है, या फिर जो सिलेक्टेड आउटसाइडर आपके रहेंगे ना सर उनको भी आप ये कर सकते हैं, या फिर बोले जो क्यूआईबी आपके होंगे उनको भी बोले आप यहाँ पे देने की बात कर सकते हैं। सर ये ध्यान से, अगर मैं आईसीडीआर रेगुलेशन के बारे में बात करूँगा तो इश्यूअर कंपनी से यहाँ पे कहा गया क्या कि अगर आप शेयर्स का इशू लेके आने वाले हैं तो सबसे पहली बात आपको बोले मर्चेंट बैंकर को अपॉइंट करना पड़ेगा। सर ये कौन होता है? ये एक इंटरमीडिएरी होता है जो सेबी के पास में रजिस्टर्ड होता है और ये बंदा एक ही चीज में एक्सपर्ट है भाई साहब, क्या? कंपनी के शेयर्स को मार्केट में इशू करवाना, उससे पैसा रेज करवाना और कंपनी को पैसा जो वो रेज करके देना। इसके लिए वो बंदा क्या करेगा? अपना कमीशन जो है वो लेगा। और इस बंदे का ये भी काम होता है कि भैया इस इश्यू को सक्सेसफुल बनाने के लिए अपने को बाकी इंटरमीडिएट जो है वो बोले लगेंगे, तो उनको भी अपॉइंट करने की जो जिम्मेदारी रहेगी वो बोले आपकी रहेगी। ध्यान रखिएगा, अपॉइंटमेंट ये कर रहे हैं लेकिन किया किसके बिहाफ पे जा रहा है? ईश्वर कंपनी के बिहाफ पे जा रहा है। मतलब ईश्वर कंपनी के पास में जो पैसा रहेगा वहाँ से बोले इनका जो कमीशन होगा ये कमीशन यहाँ पे पे किया जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद में क्या होगा कि आपका जो मर्चेंट बैंकर है ये बोले प्रोस्पेक्टस को ड्राफ्ट करेगा। सर ये प्रोस्पेक्टस क्या होता है? प्रोस्पेक्टस एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसके जरिए आप जनता को कंपनी के बारे में सब कुछ बता देते हैं। कंपनी का हिस्ट्री, कंपनी का प्रेजेंट, कंपनी का पास्ट सब बता देंगे, कंपनी का फ्यूचर भी बता देंगे कि फ्यूचर में हम क्या प्रोजेक्ट लाने के बारे में सोच रहे हैं, कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में, कंपनी के प्रॉफिट के बारे में, कंपनी के लॉस के बारे में, कंपनी के डिविडेंड के बारे में, कंपनी के मैनेजमेंट के बारे में, कंपनी के काम के बारे में, कंपनी की अच्छी बात और बुरी बात सब कुछ, कंपनी पे कौन सा केस चल रहा है, कौन सा केस पेंडिंग है, कौन सा केस नेगेटिव जा सकता है, कौन सा केस पॉजिटिव जा सकता है, कौन सा पॉजिटिव गया है, सब चीजों के बारे में आप यहाँ पे क्या कर दोगे, प्रोस्पेक्टस में बता दोगे, ताकि सामने वाला बंदा, जो बंदा कंपनी में पैसे लगाने के बारे में सोच रहा है, ये प्रॉपरली डिसाइड कर सके कि मुझे इस कंपनी में पैसा लगाना चाहिए और या फिर मुझे इस कंपनी में पैसा नहीं लगाना चाहिए, वो उसके बारे में सोच सके। ये समझ में आया? बोले ठीक है वैसा बहुत ही बढ़िया। चलिए तो प्रोस्पेक्टस जो है वो यहाँ पे क्या किया जाएगा, ड्राफ्ट किया जाएगा। फिर इसके बाद में सब बोले स्टॉक एक्सचेंज के पास में आप एप्लीकेशन दोगे। ध्यान दीजिएगा सर, अगर आप कोई आईपीओ लेके आते हो जिसमें आप अपने आ, क्या बोलेंगे शेयर होल्डर्स को अगर कंपनी के शेयर्स को लिस्ट करने का ऑप्शन नहीं देते हो, मार्केट में ट्रेड करने का ऑप्शन नहीं देते हो, तो आईपीओ आपका सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा। तो आपको एक या एक से ज्यादा स्टॉक एक्सचेंज के पास में एप्लीकेशन देना पड़ेगा कि सर मैं यहाँ पे आईपीओ लेके आ रहा हूँ, तो क्या मेरे जो शेयर्स हैं वो बोले आपके यहाँ पे हम लिस्ट करवाने का काम जो है वो कर सकते हैं क्या। फिर इसके बाद में सर जनता को बताना पड़ेगा, जनता को बताना पड़ेगा कि भाई साहब हम आईपीओ लेके आ रहे हैं, तभी तो कोई लेगा ना, एडवर्टीजमेंट करना पड़ेगा। सर एडवर्टीजमेंट करने के पहले जो माध्यम हुआ करते थे वो थे न्यूज़पेपर, लेकिन <clears throat> लेकिन आज की डेट में जब डिजिटलाइजेशन आ चुका है तो उसकी वजह से सर बोले कंपनी की वेबसाइट पे डाल दो, मर्चेंट बैंकर की वेबसाइट पे डाल दो, सारे इंटरमीडिएट्स की वेबसाइट जो है ना उनके ऊपर डाल दो, बोले भाई साहब आप, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे बोले लोगों को ज्यादा पता चलेगा कि कौन सी कंपनी का आईपीओ आ रहा है और कौन सी कंपनी के आईपीओ में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, ठीक है। तो एडवर्टीजमेंट जो है वो आपको दो टाइप की करनी पड़ती है, पहला इशू के पहले और दूसरा इशू के बाद में। सर इशू के पहले आप एडवर्टीजमेंट क्यों करेंगे? ताकि लोग आपकी कंपनी को जज करें और आपकी कंपनी के शेयर्स को परचेस करना है कि नहीं करना है ये डिसाइड करें।
पोस्ट इशू में क्या करना पड़ेगा, आपको ये बताना पड़ेगा कि आपका जो ये इशू था वो सक्सेसफुल था या नहीं था। सर इसमें बोले आपका जो अलॉटमेंट अगर होगा तो कितने दिनों में अलॉटमेंट होने वाला है, ताकि कोई भी बंदा जिसने कंपनी में पैसा लगाया होगा वो ये सोच सके कि भाई साहब अगर ये डेट तक मेरे पास में अलॉटमेंट नहीं आया तो मेरा पैसा रिफंड आना चाहिए, अगर दोनों ही काम नहीं हुए तो मेरे को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मेरे को यहाँ पे बोले स्टेप जो है वो लेना पड़ेगा, राइट। चलिए फिर इसके बाद में शेयर्स का अलॉटमेंट किया जाएगा और या फिर बोले क्या किया जाएगा, आपका एप्लीकेशन मनी जो उसको बोले रिफंड कर दिया जाएगा। और सर जिस दिन आपके शेयर्स का अलॉटमेंट किया जाता है उससे बोले सिक्स्थ वाला जो डे आपका रहेगा ना, उस डे पे आपकी जो कंपनी है वो लिस्टेड हो जाती है, ठीक है, लिस्टेड हो जाती है। और ये लगा लीजिएगा कि यहां से आपका जो ट्रेडिंग रहेगा कंपनी के शेयर्स का वो बोले यहां पे क्या हो जाएगा, स्टार्ट जो है वो आपका हो जाता है। समझा भाई साहब? बोले ठीक है सर। चलिए अगला पॉइंट, सर कंपनी जो है वो डिसाइड करती है कि हमें पैसा रेज करने का है, ये आपके आईपीओ का क्या रहेगा, स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा, ठीक है। फिर दूसरा बोले आपका इशू जो है वो ओपन होता है, बोले ठीक है साहब। कुछ ऐसे काम है जो कि आपको इसके पहले करने पड़ते हैं, उसे कहा जाएगा प्री इशू एक्टिविटी, ठीक है। फिर इसके बाद में बोले जब ये पूरा हो जाएगा तो करना पड़ेगा पोस्ट इशू एक्टिविटी, और उसके बाद में क्या होगा, या तो बोले अलॉटमेंट ऑफ सिक्योरिटीज हो जाएगा और या तो रिफंड ऑफ एप्लीकेशन मनी हो जाएगा, इसे क्या कहा जाएगा, एंड पॉइंट जो है वो कहा जाएगा। सर काम जो है वो शुरू यहां से होता है, खत्म यहां पे होता है। इसके बीच में आपको बहुत सारे काम करने पड़ते हैं, कुछ आप करेंगे प्री एक्टिविटी, कुछ रहेंगे ड्यूरिंग द कोर्स एक्टिविटी और कुछ रहेंगे पोस्ट इशू वाले एक्टिविटी। गॉट द पॉइंट? चलिए सर यहां पे एक डेफिनेशन, नाम क्या दिया गया, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर। कौन है बोले, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये सब के सब, लेकिन they should be registered with the SEBI. Got the point? In any issue of the company they can be, या तो बोले ये एंकर इन्वेस्टर के तौर पे हो सकते हैं और या तो बोले ये अदर देन एंकर इन्वेस्टर के तौर पे हो सकते हैं। या तो बोले कौन रहेंगे, एंकर इन्वेस्टर रहेंगे, और या तो बोले ये कौन रहेंगे, other than the anchor investor. ये एंकर इन्वेस्टर कौन होता है सर? बोले भाई साहब ऐसा लगा लो, ये ऐसे लोग होंगे जो कि बोले हमारी कंपनी में ना बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे भैया, गजब वाला, मतलब महंगे में शेयर्स को परचेज करेंगे, करोड़ों रुपए में इन्वेस्टमेंट जो है वो करेंगे। कितना कम से कम बोले जो इन्वेस्टमेंट यहाँ पे रहेगा वो कितने का रहेगा, 10 करोड़ रुपए का रहेगा। और अगर हमारे जो कंपनी के शेयर्स है वो एसएमई, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज वाला जो प्लेटफॉर्म है वहां पे अगर लिस्ट होने वाले हैं तो कम से कम 2 करोड़ रुपए का जो कंट्रीब्यूशन होगा वो बोले यहाँ पे ये करने वाले हैं। अंडरस्टूड पॉइंट? बोल ठीक है साहब। सर अदर देन एआई की बात अगर मैं करूंगा तो if apply for the shares of rupees less than rupees 10 crore in the normal issue, और ये वाला हो गया, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट यहां पे बात करेंगे क्या, फ्रेश इशू और ऑफर फॉर सेल, ये मैं आपको बता चुका हूं, एक बार यहां से आप रीड कर लीजिएगा। अगला, unlisted company need to comply with this this thing when it brings the IPO, ठीक है। Other company becomes listed, it needs to follow the risk, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट भाई साहब, क्या company is not eligible to bring the IPO. ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, मत सुनो, चलो बहुत सिंपल सा, डिटेल में मत जाओ। क्या, अरे भैया देखो बहुत सिंपल सी बात है, अगर बोले तुमने सेबी के कोई और रेगुलेशन पहले से कंप्लाई नहीं किए होंगे, तुम बोले आईपीओ फाईपीओ नहीं लेके आ सकते। अगर तुम्हारी कंपनी, तुम्हारे कंपनी का प्रमोटर, तुम्हारे कंपनी का डायरेक्टर, तुम्हारे कंपनी का जो सेलिंग शेयर होल्डर है, अगर बोले ये डिफॉल्टर है, एग्जैक्टली फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर, ठीक है, डिफॉल्टर, या इनको बोले सिक्योरिटी मार्केट को एक्सेस करने से बाहर किया गया है, ऐसा नहीं भी लिखा ना, इतना ही लिखा जो क्या डिफॉल्टर है, तो आप बोले आईपीओ नहीं ला सकते। अच्छा, या फिर सर आपकी कंपनी का जो प्रमोटर है, डायरेक्टर है, ठीक है, ये बंदा ये बोले ऐसी कंपनी से भी जुड़ा हुआ है जो डिफॉल्टर है, तो आपकी कंपनी जो वो भी आईपीओ लेके नहीं आ सकती भाई साहब। गॉट द पॉइंट, ऐसा बताया गया। फिर इसके बाद में सर विलफुल डिफॉल्टर बोल दो, फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर वगैरह जो होते हैं वो बोल दो, अगर वो भी रहे तो भी बोले लेके नहीं आ सकते हैं। If any convertible securities are outstanding to be converted, मतलब जिनको पहले पैसा लेके आपने वादा किया था भैया एक टाइम के बाद में तुम्हारी डेप्ट सिक्योरिटीज को हम क्या कर देंगे, मालिकाना में कन्वर्ट कर देंगे, उनको तुमने किया नहीं है और तुम यहाँ पे बोल रहे हो कि नए इशू लेके आने वाले, नॉट अलाउड, नहीं कर सकते, राइट। चलिए, now above restriction shall not continue to be applied if such prohibition period is over. हाँ, आपको बोले एक टाइम पीरियड के लिए मना किया गया था, अगर वो जो आपका बैन है वो खत्म हो चुका है तो इसके बाद में आप अगर चाहें तो ये जो चीज है इसको बोले आप लेके आ सकते हैं। हालाँकि एक बात ध्यान दीजिएगा कि रेगुलेशन नंबर 5 के अंदर जो आपके कंडीशंस डाले गए हैं, जो आपको प्रोहिबिशन दिया गया है, वो एप्लीकेबल नहीं होगा when option guarantee under the ESOS. ESOS scheme के हिसाब से अगर आप शेयर्स को, अ, देने की बात करेंगे उसमें नहीं लगेगा, और conversion of the convertible securities को इशू करने की बात अगर आप करेंगे तो वो भी नहीं लगेगा। गॉट द पॉइंट। चलिए ये एक बार और यहाँ पे आपको बताया भाई साहब चीजें को देखने के लिए, लेकिन नहीं रुक जाओ सर, क्या बोले सेक्शन रेगुलेशन नंबर 5 जो उसको कॉन्ट्रावीन किया जा रहा है, अगर आपने कहा हाँ तो बात यहीं पे खत्म हो गई, लेकिन अगर आपने कहा ना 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 ऐसा नहीं हो रहा सर, हम बोले उस कैटेगरी में आती नहीं है, तो ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा, रेगुलेशन नंबर 6 सब रेगुलेशन 1 के हिसाब से कुछ कंडीशंस को कंप्लाई करना होगा। क्या कंडीशन है सर? तीन कंडीशन है मेनली। कंपनी के जो नेट टेंजिबल एसेट्स हैं वो 3 करोड़ रुपए उससे ज्यादा के होने चाहिए। कंपनी के अंदर जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो बोले 15 करोड़ रुपए उससे ज्यादा के होने चाहिए। गॉट द पॉइंट, जिसमें से पिछले 3 साल के अंदर हर साल में क्या होना चाहिए, प्रॉफिट जो है वो बोले होना ही चाहिए, ठीक है। अगला पॉइंट सब बोले नेटवर्थ जो आपका यहाँ पे रहेगा वो 1 करोड़ रुपए से ज्यादा का होना चाहिए। ये तीन कंडीशंस को अगर आप पूरा करें, और उसमें भी एक बात और, क्या जो नेट टेंजिबल एसेट्स आपके हैं उसमें से अगर मैं मॉनेटरी एसेट्स के बारे में बात करूं, सर मॉनेटरी एसेट्स मतलब, मतलब जो आपका कैश है एंड जो आपका कैश इक्विवेलेंट है, अगर मैं इसके बारे में बात करूंगा तो कहा गया कि सर मैक्सिमम 50% जो आपका रहेगा ना, ये बोले क्या हो सकता है, आपका कैश में हो सकता है, in case of what, fresh issue. हालाँकि अगर आप ऑफर फॉर सेल लेके आ रहे होंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं भाई साहब, अगर आप ऑफर फॉर सेल लेके आ रहे होंगे तो ऐसे केस में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए, if monetary assets are greater than 50% तो company shall make the appropriate provision to utilize it in the project और the business. ये भी आपको बोल दिया, चल ठीक है कोई बात नहीं, अगर 50% से ज्यादा रहना तो आपको ये बताना पड़ेगा कि ये जो पैसा आपके पास में रखा हुआ है, अगर ऑलरेडी आपके पास पैसा रखा हुआ है तो और पैसा रेज करने की बात क्यों कर रहे हो, तो आपको ये बताना पड़ेगा सर ये पैसा भी जाने वाला है, इसको भी हम खर्च करने वाले हैं, ऐसा नहीं है सर, ठीक है। चलिए फिर इसके बाद में क्या कहा गया, इसके अलावा एक और कंडीशन आपको कंप्लाई करनी पड़ेगी, क्या कि सर अगर पिछले एक साल के अंदर अंदर आपने कंपनी का नाम चेंज किया होगा तो कम से कम 50% ऑफ द रेवेन्यू जो आपका रहेगा ना वो बोले आपको नए नाम से जो एक्टिविटी आपकी है उससे बोले आपको आना चाहिए। और अगर आपकी कंपनी एफपीओ लाने की बात करें, मतलब ऑलरेडी लिस्टेड हो चुकी है, बोले हाँ, तो आपको सिर्फ और सिर्फ ये कंडीशन जो है ना इसे ही आपको कंप्लाई करना होगा, इसके अलावा कोई और कंडीशन कंप्लाई नहीं करना होगा। सर एक बात बताओ, अगर हम ये कंडीशन कंप्लाई नहीं करते हैं तो क्या आईपीओ नहीं ला सकते हैं? तो बोले फिर भी ला सकते हैं। अगर इनमें से कोई एक आधी कंडीशन है जो आप पूरी नहीं कर रहे होंगे फिर भी बोले आप आईपीओ लेके आ सकते हैं, लेकिन उसमें बोले आपको क्या करना होगा, बुक बिल्डिंग मेथड जो है वो यूज करना पड़ेगा। मतलब, मतलब प्राइस फिक्स नहीं रख पाओगे, आपको प्राइस बैंड जो है ना वो अनाउंस करना पड़ेगा और जनता पे छोड़ना पड़ेगा कि तुम बताओ कितने रुपए पे बोले आपका जो शेयर्स है वो बोले यहाँ पे इशू करने चाहिए। And 75% of the net offer ये आपको क्यूआईबी को ही देना पड़ेगा। जनता का पैसा जो है वो बोले यहाँ पे आप लॉक नहीं कर सकते, क्यूआईबी जो है ना उसको दो, उनको बोलो भैया तुम चेक करो हमारी कंपनी को, क्या हमारी कंपनी जो है मतलब ठीक है यार नहीं होती अच्छी, पर क्या हमारी कंपनी अच्छा काम कर सकती है, तुम बताओ सर, ठीक है। तो अगर वो लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने को तैयार हो जाते बहुत ही बढ़िया बात है, नहीं तो फिर whole application amount shall be refunded, पूरा पैसा जो होगा ये बोले आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, वापस करना पड़ेगा। हालाँकि इसके अलावा कुछ एडिशनल कंडीशन जो है वो भी आपको दी गई, जनरल वाली कंडीशन। क्या कहता है वैसा, कहता है कि आपको लिस्टिंग का करवाना पड़ेगा, पहले ही पता सही है तो। फिर डिपॉजिटरी के साथ में एग्रीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि आज के जमाने में जो शेयर्स आपके हैं वो फिजिकल फॉर्मेट में नहीं हो सकते, उनको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में ही देना पड़ेगा। फिर इसके बाद में सब बोले जो प्रमोटर्स के शेयर्स हैं वो ऑलरेडी डीमैट फॉर्म में होने चाहिए, एग्जिस्टिंग शेयर्स जो है वो पूरे के पूरे फुल्ली पेड अप होने चाहिए, और या फिर उनको आपने फॉरफिट कर लिया ऐसा होना चाहिए। फर्म अरेंजमेंट होना चाहिए towards the 75% of the cost of proposed project through the variety sorry verified means. मतलब सर बोले आप जो ये पैसा यहाँ पे आपके पास में आएगा सर उस पैसे को आप कहाँ पे खर्चा करने वाले हैं, और 75% ऑफ द कॉस्ट जो आपका है वो कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे लगने वाला है, उसका प्रॉपर अरेंजमेंट जो है वो बोले आपके पास में होना चाहिए। एंड इंपॉर्टेंट वाला point, maximum 25% of the issue proceed जो है इसको बोले आप जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए क्या कर सकते हो, इस्तेमाल जो है वो बोले आप यहाँ पे कर सकते हो। अगला पॉइंट भाई साहब क्या सर बोले अगर आप ऑफर फॉर सेल लाने की बात करते हो तो कुछ एडिशनल कंडीशन जो है वो आपको यहाँ पे क्या करनी पड़ेगी, कंप्लाई करनी पड़ेगी। क्या कि वो जो शेयर्स आपके हैं वो पहले फुली पेड अप होने चाहिए, मतलब जिन प्रमोटर्स को आप ये फैसिलिटी देने की बात कर रहे हो कि तुम्हारे शेयर्स हम मार्केट में बिकवाते हैं, सवाल यह है कि प्रमोटर ने क्या कंपनी को उतना पैसा दे दिया क्या जितने के शेयर्स उसने लेके रखे थे? अगर नहीं तो पहले उससे पूरा पैसा लो। दूसरा, shall be held by such seller for at least 1 year prior to the filing of the offer document. Promoter के जिन शेयर्स को आप मार्केट में बिकवाने की बात कर रहे हो उसने कब लिए थे? सर 2 महीने पहले। अबे मतलब ये तो बेवकूफ बनाने की बात कर रहे हो। मतलब हो सकता है कि आपने सोचा चलो एक काम करते हैं, प्रमोटर का फायदा करवाते हैं, 2 महीने पहले बोले 100 शेयर दे दिए उसको, ये 100 करोड़ रुपए के शेयर दे दिए उसको, और ये कहा कि भाई साहब चलो इसको मार्केट में बिकवा देते हैं, ये तो गलत हो जाएगा। कम से कम एक साल उसके पास में रहना चाहिए prior to the filing of the offer document. If equity share which are to be offered were acquired on the basis of any convertible securities, then combined period of both shall be counted. अगर इसके पहले प्रमोटर जो उसके पास में कोई कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज थी, तो जिस टाइम से उसने कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज को परचेज किया था ना, उस डेट से बोले आपका टाइम पीरियड जो होगा वो काउंट करके चलना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अगला, prior holding of 1 year is not required. कुछ केसेस में कहा गया कि आपको एक साल के लिए होल्ड करना इज नॉट रिक्वायर्ड। क्या कहता है भाई साहब? अगर offer for sale is of the government company तो स्टैट्यूटरी अथॉरिटी और द स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन। सरकारी काम है भाई साहब, क्या फर्क पड़ता है, 6 महीने पहले से भी अगर शेयर्स आए हुए होंगे तो भी बोले आप ऑफर कर सकते हैं, चलेगा। दूसरा, offer for sale is of any special purpose vehicle which is controlled by the sir, फिर से सरकार की बात आ गई सर, है, और या फिर बोले इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट वगैरह वगैरह अगर रहा तो उसमें भी बोले प्रमोटर के पास में रहें, एक साल से रहें, ऐसा जरूरी नहीं है। अगला point sir, equity shares acquired by the seller under any scheme of the compromise and arrangement and the investment in the earlier company was held for more than 1 year. मतलब सर अभी जिस कंपनी के शेयर्स मेरे पास में है उस कंपनी के शेयर्स 2 ही महीने से, पर एक मिनट रुक जाओ, मेरी जो कंपनी है पहले कुछ और थी सर, फ्लिपकार्ट कंपनी के जो शेयर्स है मेरे पास में 4 साल से थे, अभी मेरे पास में वॉलमार्ट कंपनी के शेयर्स आए। क्यों सर? वॉलमार्ट कंपनी ने फ्लिपकार्ट कंपनी को एक्वायर कर लिया। Got the point. अब वॉलमार्ट के अंदर 2 महीने से मेरे पास में शेयर्स है तो 2 महीने से थोड़ी है, फ्लिपकार्ट वाले भी तो काउंट करो, तो वहाँ से काउंटिंग जो वो बोले यहाँ पे किया जाना चाहिए। अगला point, the shares to be offered in the offer for sale were acquired in the bonus issue. भैया मैं क्या करूँ, कंपनी ने अभी बोनस इशू इशू किया, आ, लेके आया था 4 महीने पहले, मेरी थोड़ी गलती है इसके अंदर, ठीक है। On the basis of the equity share which were held at least 1 year prior to the filing of the offer for sale to the SEBI, and such bonus share shall be out of the free reserve or the security premium existing in the books at the, ये तब नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा। सिंपल सा पॉइंट यहाँ पे ये भाई साहब बोनस वाले शेयर्स थे यार, मतलब ऐसे ही थोड़ी कुछ भी। ये समझा क्या भाई साहब, ये समझा के मेरे भाई जल्दी से बता देंगे। How is the जोश, हाउ इज द जोश, जल्दी से बता दीजिएगा, जल्दी से बता दीजिएगा। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।
हाँ जी, बहुत ही बढ़िया, आगे आ जाओ भाई साहब। ये जो चीज है ना, ये जो चीज है ना, ये मतलब खतरनाक तरीके से बहुत ध्यान से देखिएगा। क्या सर बोले पब्लिक ऑफर लाने का तरीका क्या होगा, प्रोसीजर क्या होगा, तो ध्यान से कंपनी जो आपकी रहेगी बोर्ड मीटिंग लेगी, बीआर पास करेगी, इन प्रिंसिपल अप्रूवल करेगी, क्या हमें पैसा चाहिए, और पैसा लाने का वैसे तो बहुत तरीका है, पर हमें यही तरीका यूज करना है भाई साहब। क्या करना है, जनता से पैसा उठाना है, ठीक है। अगला पॉइंट सर, इसके बाद में कंपनी के मेंबर्स की मीटिंग को लिया जाएगा, वहां पे जो रेजोल्यूशन आपका होगा कौन सा, एस आर क्यू आर, पता नहीं सर, लिख के आएंगे मेंबर रेजोल्यूशन। भाड़ में गया सर, भाड़ में गया हुआ नहीं पता बोले अपने को। मेंबर रेजोल्यूशन जो है वो लिख के आ जाइएगा। मेंबर्स का रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा कि भैया ऐसा ऐसा काम है, हमको बोले कंपनी के लिए एक हज़ार करोड़ रुपया जो है वो चाहिए, और ये एक हज़ार करोड़ रुपया जो है वो रेज करने के लिए क्या लगेगा, हमको पैसा जो है वो रेज करना पड़ेगा, आपका अप्रूवल जो है वो लगेगा, ठीक है। फिर इसके बाद हम फिर से क्या करेंगे, बोर्ड मीटिंग लेंगे, और यहाँ पे जो मर्चेंट बैंकर है उसको अपॉइंट करेंगे कि भाई साहब दुनिया में इतने सारे मर्चेंट बैंकर घूम रहे हैं, कितनों को हम अपॉइंट करें, ये किसको अपॉइंट करें, गॉट द पॉइंट. साथ में जो बोले आपका कंप्लायंस ऑफिसर होगा उसको भी अपॉइंट करना पड़ेगा। अगर आपकी कंपनी अनलिस्टेड वाली पब्लिक कंपनी है और अगर आपकी कंपनी का जो पेड अप शेयर कैपिटल है वो लेस देन टेन करोड़ रुपीस का रहा, तो क्या ऐसे केस में आपकी कंपनी में सीएस होना जरूरी है? नहीं। अगर नहीं था अब कर लो, काय को, अब लिस्टेड करवाने की बात कर रहे हो ना, तो कंप्लायंस ऑफिसर को अपॉइंट करना पड़ेगा, ठीक है। फिर इसके बाद में आपको ऑफर डॉक्यूमेंट ड्राफ्ट करना पड़ेगा, प्रोस्पेक्टस जो है वो ड्राफ्ट करना पड़ेगा। आगे ध्यान से सुन, क्या सर बोले इसके बाद में अगले दो दिन के अंदर जब आपका ड्राफ्ट तैयार हो जाएगा ना, उसके दो दिन के अंदर, sorry within two days, sorry वापस से वापस से क्या करना होगा, जो ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट आपका होगा वो बोले आपको पब्लिश करना है, ठीक है। वेबसाइट पे डाल दो भाई सब, सबकी वेबसाइट पे डाल दो, जितने भी इंटरमीडिएट वगैरह होंगे, कंपनी होगी, सेबी होगी, सबकी वेबसाइट पे डाल दो, ठीक है। कम से कम ट्वेंटी डेज के लिए यहाँ पे अवेलेबल होना चाहिए। और जिस दिन आपने इसको पब्लिश किया होगा उसके अगले दो दिन के अंदर, ठीक है, उसके बोले अगले दो दिन के अंदर अगर मैं बात यहां पे करूंगा तो क्या कहता है वैसा, पब्लिश इन द न्यूज़पेपर, जितने भी न्यूज़पेपर होंगे उसमें भी डाल दो भाई साहब, अंग्रेजी वाला, हिंदी वाला और वर्नाकुलर वाला, ठीक है। फिर इसके बाद में सेबी के पास में भी फाइल कर दो, आरओसी के पास भी फाइल कर दो, स्टॉक एक्सचेंज के पास भी फाइल कर दो। और जिस दिन आपने सेबी के पास फाइल किया होगा, यहाँ पे मेन कौन है, सेबी, ये वाले टाइम पे मेन कौन है, सेबी। जिस दिन सेबी के पास में फाइल किया होगा उसके तीस दिन के अंदर अंदर सेबी जो है वो कमेंट कर देगा या आपको बोलेगा नहीं इसमें थोड़े चेंजेस करो यार, ठीक है। फिर कंपनी क्या करेगा, फाइनल ड्राफ्ट जो है वो बना के वापस से भेजेगा। और फिर इसके बाद में सेबी जो है वो अपना अप्रूवल यहां पे देगा। इस अप्रूवल को नाम दिया जाता है ऑब्जर्वेशन लेटर।
ठीक है, ये मिलना सबसे इंपॉर्टेंट है भाई साहब। सेबी से ऑब्जर्वेशन लेटर जो है वो मिलना सबसे इंपॉर्टेंट है, ये मिल गया। इसके बाद में क्या करेंगे, फाइनल प्रोस्पेक्टस जो आपका होगा वो आरओसी के पास में फाइल कर दीजिए भाई साहब, आप मेन वहाँ पे फाइल करना है, ठीक है। बाकी अथॉरिटीज को भी दे दो, स्टॉक एक्सचेंज सेबी को भी दे दो, ठीक है। अच्छा सॉरी, सेबी का ऑब्जर्वेशन लेटर जो वो यहाँ पे मिलेगा, और एटलीस्ट ऑफर जो आपका है वो क्या होना चाहिए, एटलीस्ट आफ्टर थ्री डेज, तीन दिन के बाद में, कम से कम तीन दिन के बाद में आपका जो इशू यहाँ पे है वो बोले यहाँ पे आपका क्या होना चाहिए, ओपन होना चाहिए, ठीक है। चलिए सर, इशू तीन महीने के अंदर अंदर ओपन हो जाना चाहिए if shelf prospectus was issued. और अगर आप दूसरा प्रोस्पेक्टस की बात करो तो बारह महीने का टाइम पीरियड आपके पास में है, आराम से बोले आप उसको क्या कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। लेकिन ये ध्यान से सर, इशू आपका ओपन हो गया तो इसके बाद में स्टार्ट क्या होगा आपका सब्सक्रिप्शन पीरियड। सर ये बहुत ध्यान से, अगर बोले मैं पब्लिक इशू के बारे में बात करूँ, कम से कम तीन दिन का टाइम मिलना चाहिए लोगों को, और मैक्सिमम की बात अगर मैं करूँगा तो दस दिन का टाइम जो वो मिलना चाहिए। अगर राइट इशू है तो कम से कम सात का और मैक्सिमम कितना, तीस दिन का टाइम जो वो बोले यहाँ पे इनको मिलना चाहिए। फिर क्या कहा गया वैसा, सब्सक्रिप्शन पीरियड जो होगा ये होने के बाद में क्लोजर ऑफ इशू आ जाएगा। हालाँकि जब मैं यहाँ पे बात करूँ सब्सक्रिप्शन पीरियड के बारे में, if any transaction is done by the promoters during the IPO, तो उसके बारे में आपको क्या करना पड़ेगा, अथॉरिटीज को बताना पड़ेगा 24 घंटे के अंदर अंदर। जब आपने ट्रांजैक्शन किया होगा उसके 24 घंटे के अंदर आपको इस चीज के बारे में बताना पड़ेगा कि हमने ऐसा ऐसा ट्रांजैक्शन जो वो यहाँ पे कर लिया। अगला पॉइंट भाई साहब, क्या क्लोजर ऑफ इशू हो जाएगा? बोले हाँ। फिर इसके बाद में कहा गया अगले 10 दिन के अंदर इशू क्लोज हो जाने के बाद में 10 दिन के अंदर आपको पोस्ट इशू एडवर्टीजमेंट करना पड़ेगा उन्हीं न्यूज़पेपर में जिसमें आपने क्या किया था, प्री इशू एडवर्टीजमेंट जो किया था। फिर डिसीजन कर लो भाई साहब, क्या किसको शेयर्स का अलॉटमेंट करना है, किसको नहीं करना है। फिर whom to allot and whom to refund. Sir जिस दिन आपने डिसाइड किया होगा उसके सात दिन के अंदर अंदर आपको पोस्ट इशू रिपोर्ट जो है ये बोले मर्चेंट बैंकर के द्वारा जानी चाहिए, किसके पास में, आपके जो भी सेबी है, स्टॉक एक्सचेंज, उसके पास में जानी चाहिए। और सर अगर मान लीजिए आपने डिसाइड किया कि आप अलॉट करने वाले हैं तो मर्चेंट बैंकर के थ्रू क्या कर दिया जाएगा, लेटर ऑफ अलॉटमेंट जो होगा वो बोले एप्लीकेंट्स को भेज दिया जाएगा कि भाई साहब बधाई हो, आपको यहाँ पे जो शेयर्स हैं उनका अलॉटमेंट किया जा रहा है। और अगर मान लीजिए आप रिफंड करने की बात कर रहे हैं तो इंटीमेशन दे दीजिएगा किसको, बैंकर टू इशू को भाई साहब, कि जिस जिसका पैसा ब्लॉक करवाया हुआ था ना सबको बोले क्या करवा दो, अनब्लॉक करवा दो। तो आपका जो बैंकर टू इशू होगा अगले सात दिन के अंदर अंदर क्या कर देगा, जो एप्लीकेशन मनी है उसको रिफंड करने का वहां पे पास जो है वो बोले कर देगा। आगे ध्यान दीजिएगा क्या सब बोले मिनिमम एप्लीकेशन अमाउंट कितना होना चाहिए, जो भी बोले आपका इशू प्राइस होगा उसका 25%। वैसे तो आजकल पूरा ही पैसा ले लेते हैं, लेकिन जो इशू प्राइस आपका रहेगा उसका 25% होना चाहिए। एंड अगर बोले आप यहाँ पे कॉल करने वाले हैं फॉर द रिमेनिंग अमाउंट, तो ये बहुत ध्यान से, कॉल जो है वो बोले आपको 12 महीने के अंदर करने पड़ेंगे नॉर्मली, लेकिन आप बोले किसी भी टाइम पीरियड में कर सकते हैं अगर आपने क्या किया होगा, मॉनिटरिंग एजेंसी जो है उसको अपॉइंट किया होगा। सर ये मॉनिटरिंग एजेंसी क्या होता है सर? एक ऐसी एजेंसी है जो इस बात को मॉनिटर करेगी कि क्या भाई साहब आपकी कंपनी के अंदर जो पैसा यहाँ पे लाया जा रहा है आईपीओ वाला, उस पैसे को आप सही टाइम पे सही तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं और या फिर नहीं कर रहे हैं। गॉट द पॉइंट. उसे क्या कहा जाएगा, उसे बोले यहाँ पे मॉनिटरिंग एजेंसी का नाम जो है वो बोले दे दिया जाएगा, राइट। चलिए अगला पॉइंट भाई साहब क्या सर, अगर मैं प्राइसिंग के बारे में बात करूं, सर कितने रुपए में कंपनी के शेयर जो है वो जनता को इशू करने, कहा गया आपकी मर्जी है सर, आपको जैसा करना हो, कंपनी जो है वो खुद डिसाइड करेगी, मर्चेंट बैंकर के साथ में कंसल्ट कर लीजिएगा, बस हाँ जस्टिफाइड होना चाहिए। कंपनी के अकाउंट जो है, कंपनी का बैलेंस शीट जो है, उसके एसेट्स के हिसाब से वो जो अमाउंट आपका रहेगा वो जस्टिफाइड होना चाहिए। सर प्राइस में दो कंपोनेंट होते हैं, एक आपका होता है फेस वैल्यू, दूसरा आपका होता है issue price. Sir face value, sir आपको कितने रुपए के शेयर वहां पे मिलने वाले हैं, शेयर का इंट्रिंसिक वैल्यू कितना रहने वाला है, उसे क्या कहते हैं, फेस वैल्यू। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा कि कंपनी में जो डिविडेंड आपको मिलता है, कंपनी में जो राइट आपको मिलता है शेयर्स के ऊपर, वो सिर्फ और सिर्फ फेस वैल्यू के हिसाब से मिलता है, ना कि इशू प्राइस के हिसाब से, राइट। सर ये बहुत ध्यान से बोले, जब हमने कंपनी को स्टार्ट किया था तो हमने कंपनी में दो रुपए के हिसाब से, हमने कंपनी में दस रुपए के हिसाब से क्या किया था, पैसा कंट्रीब्यूट किया था। बाद में हमने मेहनत किया और आज इस कंपनी के अगर एसेट्स के बेसिस पे शेयर्स की वैल्यू आप निकालने की बात करोगे, वैल्यू पर शेयर अगर निकालने की बात करोगे तो आपको वो वैल्यू जो है वो मिलेगी पंद्रह रुपए की। दस रुपए की चीज को हमने पंद्रह रुपए की बना दी, दस रुपए की चीज को हमने बोले डेढ़ सौ रुपए की बना दी। गॉट द पॉइंट. तो आज अगर हम आपको डेढ़ सौ रुपए की चीज जो है वो दस रुपए में देंगे, कोई मतलब आएगा क्या? नहीं। तो हमने कहा एक काम करो, तुमको भी अब यहाँ पे डेढ़ सौ रुपए पे करना पड़ेगा, लेकिन जो चीज तुमको मिलेगी कितने की, दस रुपए की। लेना तो बताओ। ये जो एक्स्ट्रा पैसा यहाँ पे चार्ज किया जा रहा है इसे क्या कहा जाएगा, सिक्योरिटी प्रीमियम का नाम जो है वो यहाँ पे दे दिया जाएगा। और अगर मैं फेस वैल्यू में सिक्योरिटी प्रीमियम को ऐड कर दूं तो आपका बन जाएगा क्या, इशू वाला प्राइस। क्या बन जाएगा, इशू प्राइस। सर ये ऐसे वाला प्राइस है जिसपे आप कंपनी के जो शेयर्स हैं वो जनता को इशू करने के लिए ऑफर कर रहे हैं। गॉट द पॉइंट. चलिए सर आगे क्या कहता है, इशू प्राइस मर्जी है, या तो फ्री प्राइसिंग कर लो, आप डिसाइड करो, और या फिर आप डिफरेंशियल प्राइसिंग भी कर सकते हो, मतलब different type of share holders से, एप्लीकेंट से डिफरेंट टाइप ऑफ पैसा जो वो बोले आप ले सकते हैं। क्या कहा यहाँ पे आपने, कंपनी खुद डिसाइड करेगी। ठीक है सर, ये बोले दो टाइप का हो सकता है आपका। पहला बोले फिक्स प्राइस, सर आपने बता दिया मैं तो भैया चार सौ रुपए में दूंगा, आपने बता दिया भैया मैं तो डेढ़ सौ रुपए में दूंगा, खत्म हो गई बात, फ्री फिक्स सॉरी, राइट। दूसरा प्राइस बैंड, इसमें क्या होगा, एक तो बोले फ्लोर प्राइस बताओगे, दूसरा बोले आप क्या प्राइस बताओगे, और जनता पे छोड़ दोगे, तुम डिसाइड करो। अगर बोले प्राइस बैंड का अनाउंसमेंट आप करने वाले हैं तो यहां पे दो टाइप के प्रोस्पेक्टस आपको इशू करने पड़ेंगे। पहला आपका रहेगा जिसका नाम क्या होगा, रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस।
जो ड्राफ्ट के तौर पे आपको देना पड़ेगा। और जब एक बार प्राइस फिक्स हो जाएगा तो जो फाइनल प्रोस्पेक्टस आपका होता है वो भी बोले आपको यहाँ पे देना पड़ेगा मेरे भाई। गॉट द पॉइंट सर? जो आपका मिनिमम प्राइस होता है उसे यहाँ पे फ्लोर प्राइस कहा जाएगा, और जो आपका मैक्सिमम प्राइस होता है उसे यहाँ पे क्या कहा जाएगा, कैप प्राइस का नाम जो है वो दिया जाएगा। गॉट द पॉइंट? और इसका जो ये रेंज आपका है ना, इसे कहा जाता है क्या, प्राइस वाला बैंड। ये समझा, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, डिफरेंशियल प्राइसिंग। क्या कहता है वैसा, द कंपनी में after different price, sorry offer different price from the different type of investors. Investor government भी पैसा ले, सॉरी शेयर्स ले सकती है सर, क्यूआईबी भी ले सकता है, इंस्टीट्यूशनल सॉरी इंडिविजुअल इन्वेस्टर जो है वो भी ले सकता है, और एम्प्लॉइज भी ले सकता है कंपनी के, ठीक है। इंडिविजुअल जो दो टाइप के होते हैं, कौन से कौन से, पहला रिटेल वाला और दूसरा नॉन रिटेल वाला। रिटेल वाला जो चिल्लर में शेयर्स लेगा सर, पंद्रह हजार के, तीस हजार के, पैंतालीस हजार के, ठीक है, ऐसे मिलेगा। सर बोले नॉन रिटेल वाला, सर ये लमसम मिलेगा सर, इतने करोड़ के, उतने करोड़ के, उतने करोड़ के, ये समझा, ठीक है। क्या कहता है सर, रिजर्वेशन किया जा सकता है इसके और इसके लिए, इश्यू प्राइस में डिस्काउंट दिया जा सकता है, एक तो बोले इसके लिए और या तो फिर बोले इसके लिए। गॉट द पॉइंट? क्या कहा गया, shares can be issued at the concessional price up to ten percent, दस परसेंट ऑफ या तो फिक्स प्राइस और या तो फ्लोर प्राइस। अगर आपने कहा कि बाकियों के लिए डेढ़ सौ रुपए का प्राइस है तो इनसे पंद्रह रुपए तक का कम आप ले सकते हो, यानी कि एक सौ पैंतीस रुपए तक का प्राइस जो है वो आप इनसे लोगे। लेकिन अगर आपने कहा कि प्राइस का रेंज कितना है, बोले भाई साहब, बोले एक सौ दस रुपए से लेके एक सौ चालीस रुपए तक का, ठीक है, तो जो डिस्काउंट यहाँ पे दिया जाएगा एक सौ दस के हिसाब से दिया जाएगा। बोले एक सौ दस में से ग्यारह रुपया जो है वहां तक का डिस्काउंट दिया जा सकता है, और जो भी प्राइस आपका यहाँ पे आ रहा हो कितना, एटी नाइन शायद, राइट। ये जरूरी नहीं कि आपको दस परसेंट का देना ही है, कम भी कर सकते हैं, पांच परसेंट का भी दे सकते हैं, लेकिन दस परसेंट से ज्यादा का होना नहीं चाहिए, ऐसा यहाँ पे आपको बोला जा रहा है। ये समझा भाई साहब। चलिए तो ब्रेक यहाँ पे लेते हैं पंद्रह मिनट का, नाइन फोर्टी फाइव हो गए हैं, we shall resume at ten P M. दस बजे we shall resume the class, मिलते हैं दस बजे। Till then take care, bye bye and love you all.
चलिए भाई साहेब आ जाइए सभी के सभी लोगन फटाफट से। Come on everybody, welcome back to all of you. Come on come on come on come on come on come on come on, आ जाएंगे भाई साहेब फटाफट से। Let us move ahead, बात करते हैं अगले वाले टॉपिक के बारे में। सर बोले कौन सा टॉपिक कौन सा चैप्टर करवाएंगे सर अभी? बोले अभी फिलहाल तो भाई आपका चैप्टर नंबर फोर जो है वही चल रहा है, तो उसे ही अपन यहाँ पे क्या करेंगे, कंटिन्यू जो है वो करेंगे, ठीक है। ओके भाई साहिब, चलिए हमने कहा सर यहाँ पे जो आपने एम्प्लॉयज को बेनिफिट देने की बात करी, सवाल ये आता है कि आखिर कौन वो बंदा होगा जिसको बोले यहाँ पे एम्प्लॉय का नाम जो है वो दिया जाएगा, who will be called as the employee. तो कहा गया जो बंदा बोले कंपनी का परमानेंट एम्प्लॉय है, ठीक है, कंपनी का, उसकी सब्सिडरी का या फिर प्रमोटर कंपनी जो आपकी होगी उसका, चाहे वो इंडिया में काम करे इंडिया के बाहर, लेकिन साथ ही साथ में जो डायरेक्टर आपका होगा फिर चाहे वो डब्ल्यूटीडी है या फिर नहीं है, वो भी बोले आपका क्या होगा, इसके लिए एलिजिबल हो जाएगा। लेकिन हाँ एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर जो डायरेक्टर है उसके पास में या तो खुद के पास में या फिर in aggregate with the other directors और रिलेटिव्स अगर टेन परसेंट या उससे ज़्यादा की शेयर होल्डिंग है तो ऐसे केस में वो बंदा यहाँ पे इस डिफरेंशियल प्राइस के लिए क्या नहीं होगा, एलिजिबल नहीं होगा। एंड अपार्ट फ्रॉम that जो लोग बोले प्रमोटर हैं या प्रमोटर के रिलेटिव हैं वो भी बोले यहाँ पे एलिजिबल नहीं होंगे। सवाल है कि सर ये रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर जो वो कौन होते हैं? ऐसे वाले इन्वेस्टर जो कि दो लाख रुपए से ज़्यादा की फेस वैल्यू के शेयर्स के लिए अप्लाई नहीं करते, उसे क्या कहा जाएगा, रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर का नाम जो है वो दे दिया जाएगा। अगला पॉइंट, सर क्या रिजर्वेशन किया जा सकता है क्या? सर ये रिजर्वेशन और डिफरेंशियल प्राइसिंग दोनों में क्या फर्क है? वहां पे कहा डिस्काउंट देने के बारे में, यहाँ पे कह रहा है कि भाई साहब इशू को ही रिजर्व कर दिया जाएगा, उनको कहा जाएगा कि इतने शेयर जो तुम ही रखो बोले, ठीक है। तो कहा गया कि एक तो बोले एम्प्लॉयज के लिए और दूसरा बोले जो आपके रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स आपके रहते हैं उनके लिए यहाँ पे जो रिजर्वेशन का काम रहेगा वो बोले यहाँ पे किया जा सकता है, और किसके लिए भाई साहब आपके जो शेयर होल्डर रहेंगे उनके लिए, ठीक है। तो क्या कहा गया, अगर मैं एम्प्लॉयज की बात करूं तो एम्प्लॉयज वाला जो पॉइंट है वो ध्यान रखिएगा, इन एग्रीगेट सारे के सारे एम्प्लॉयज के लिए जो भी बोले आपका पोस्ट इशू कैपिटल होगा उसके पांच परसेंट का रिजर्वेशन जो है वो बोले यहाँ पे किया जा सकता है। दूसरा, अगर मैं इंडिविजुअली एक एक एम्प्लॉय के बारे में बात करूंगा तो कहा गया कि जो लोग दो लाख रुपए के फेस वैल्यू के लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए रिजर्वेशन जो वो यहाँ पे हो सकता है, यानी कि दो लाख रुपए तक के जो शेयर्स है वो एक एक एम्प्लॉय के लिए रिजर्व किए जा सकते हैं। लेकिन अगर जो आपका इशू है वो अंडर सब्सक्राइब हो जाता है और एम्प्लॉयज कहते हैं कि सर हम कंपनी के शेयर्स लेने को तैयार है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो ऐसे केस में पांच लाख रुपए तक के जो शेयर्स हैं वो भी बोले उनके लिए रिजर्व जो है वो किए जा सकते हैं। अगला पॉइंट भाई साहब, शेयर होल्डर्स। सर बोले शेयर होल्डर्स के लिए क्या कहा गया, in aggregate for all the share holders ten percent of the issue size जो आपका रहेगा वो बोले रिजर्व किया जा सकता है। और अगर मैं इंडिविजुअली की बात यहाँ पे करूंगा तो दो लाख रुपए के जो शेयर्स आपके रहेंगे वो यहाँ पे बोले रिजर्व किए जा सकते हैं। हालांकि ध्यान दीजिएगा, अगर मान लीजिए कि रिस्पेक्टिव कैटेगरी के अंदर रिक्विजिट जो आपके लोग थे जिनके लिए रिजर्वेशन किया गया था, अगर वो लोग वहाँ पे अप्लाई नहीं करते तो यहाँ का वहाँ, वहाँ का वहाँ जो है वो किया जा सकता है, दिक्कत नहीं है। चलिए next point, allocation in the net offer, ये बहुत ध्यान से सर, अगर बोले आपने बुक बिल्डिंग प्रोसेस मेथड जो उसको यूज करने की बात करी, पहला जब बोले आप रेगुलेशन 6(1 का कंप्लाई जो है वो कर रहे हो, राइट, मतलब कि कंडीशंस को कंप्लाई किया जा रहा है, तो ऐसे केस में कम से कम 35% जो आपका होगा वो रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स को जाएगा, फिर मिनिमम 15% जो आपका होगा वो नॉन इंडिविजुअल इन्वेस्टर जो आप करेंगे उनको जाएगा, और बाकी मैक्सिमम 50% जो आपका होगा वो क्यूआईबी को जाएगा। उसमें से भी ये ध्यान देना, देना पड़ेगा कि 60% जो है वो जाना चाहिए किसको, एंकर इन्वेस्टर्स को, 5% जो है वो जाना चाहिए म्यूचुअल फंड वालों को, और बाकी जो आपका रहेगा वो किसको जा सकता है, बाकी जो आपके क्यूआईबी रहेंगे उनको बोले जा सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए आपने रेगुलेशन 6 सब रेगुलेशन 1 की कंडीशन को कंप्लाई नहीं किया और आपको यहाँ पे मजबूरी में क्या करना पड़ रहा है, बुक बिल्डिंग प्रोसेस यूज करना पड़ रहा है, तो पहले ही कहा था कि क्यूआईबी के लिए जो रिजर्वेशन आपको करना पड़ेगा वो रहेगा कम से कम कितना, 75%। 75% के बाद में बचा, बाद में बचा कितना, 25%। तो 25% में से मैक्सिमम 10% रिटेल वालों को और जो 15% होगा वो नॉन इंस्टीट्यूशनल वालों को किया जा सकता है। गॉट द पॉइंट. चलिए अगला पॉइंट यहाँ पे आता है क्या कि अगर आप बुक बिल्डिंग प्रोसेस यहाँ पे नहीं देते हैं, फिक्स वाला अगर रखोगे तो मिनिमम 50% जो आपका रहेगा वो किसका, आरआईआई का, और जो मैक्सिमम 50% आपका होगा वो बोले आप इनके आपस में डिवाइड जो है वो बोले यहाँ पे कर सकते हैं। अगला पॉइंट भाई साहब, इशू को अंडरराइटिंग करवा लेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। उसमें भी एक बात ये कही गई कि जो आपका मर्चेंट बैंकर होगा उसको भी बोले यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अंडरराइट जो है वो करना पड़ेगा। गॉट द पॉइंट. चलिए फिर इसके बाद में पॉइंट आता है कि मॉनिटरिंग एजेंसी क्या होता है सर, कि इशूअर जो आपका रहेगा, ठीक है, अगर इशू साइज जो है वो 100 करोड़ रुपए से ज्यादा का है तो ऐसे केस में आपको मॉनिटरिंग एजेंसी जो उसको अपॉइंट करना पड़ेगा, जिसमें कि किसी भी बैंक को या पीएफआई को आप क्या कर सकते हैं, अपॉइंट कर सकते हैं, जो कि क्या करेगा कि जो भी पैसा यहाँ पे पब्लिक इशू से आ रहा है वो बोले कहाँ पे खर्च किया जा रहा है उस चीज को क्या करने वाला है, मॉनिटर करने वाला है, और उसके बेसिस पे अपनी जो रिपोर्ट है वो क्वार्टरली बेसिस पे क्या करेगा, इशूअर कंपनी को सबमिट करेगा। सर ये कब तक सबमिट करेगा सर, कौन से क्वार्टर तक सबमिट करेगा, जब तक कि जो बोले आप यहाँ पे पैसा लाने वाले हैं उसका 95% पैसा जो है वो बोले क्या नहीं हो जाता, यूटिलाइज नहीं हो जाता। जो पैसा इशू में आने वाला है उसका 95% पैसा आ भी चुका है और यूटिलाइज भी हो चुका है, तब तक के बोले आपको यहाँ पे क्या करना होगा, उसको मॉनिटर करना पड़ेगा और रिपोर्ट जो है वो बना बना के आपको देनी पड़ेगी। और फिर इसके बाद में जब बोले आपकी पूरी रिपोर्ट बन चुकी होगी तो जो आपका इशूअर कंपनी रहेगा वो क्या करेगा, कंपनी की वेबसाइट पर स्टॉक एक्सचेंज पे क्या कर देगा, उसको पब्लिश कर देगा। एवरी क्वार्टर, जैसे ही क्वार्टर आपका खत्म होता है उसके 45 डेज के अंदर अंदर आपको पब्लिश करने के लिए यहाँ पे आपको बोला गया है। राइट भाई साहब, बोले ठीक है सर। अगला पॉइंट आपका यहाँ पे आता है क्या, फास्ट ट्रैक इशू। सर एक बात ध्यान रखिएगा कि कभी भी आईपीओ जो है वो फास्ट ट्रैक नहीं हो सकता। क्यों भैया? अभी तक आपने जनता को शेयर्स दिए ही नहीं है तो फास्ट ट्रैक इशू लाने की बात कैसे करोगे आप? नहीं कर पाएंगे। सिर्फ और सिर्फ एफपीओ की बात अगर आप करोगे ना तो वही बोले आपका यहाँ पे फास्ट ट्रैक इशू पे आ सकता है। गॉट the point sir? ये फास्ट ट्रैक इशू पे लाने का मतलब क्या होता है? मतलब ये कि आपको सेबी से कोई ऑब्जर्वेशन लेटर जो है ना वो लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है। मतलब जो अपने लंबा चौड़ा काम वहां पे किया था ना उतना करने की रिक्वायरमेंट नहीं। सीधा क्या करेंगे भाई साहब, इंटीमेट कर देंगे कि हम तो भैया एफपीओ लेके आ रहे हैं और उसके कुछ दिन के बाद में जो आपका सब्सक्रिप्शन रहेगा ना वो बोले क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। सीधा चालू कर दो बोले भाई साहब, प्रोस्पेक्टस को इशू कर दो, सीधा बोले आप अपना जो ऑफर या जो आपकी स्कीम रहेगी वो बोले यहाँ पे आप क्या कर दो, स्टार्ट कर दो, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा क्या, इसके लिए आपको बहुत सारी कंडीशन जो है वो बोले यहाँ पे दी गई है। रेफरेंस डेट के पहले, रेफरेंस डेट के बाद में काफी सारी कंडीशन जो वो बोले आपको कंप्लाई करनी पड़ेंगी। अगर ये कंडीशंस को आप कंप्लाई करते हैं तो ऐसे केस में क्या होगा, फास्ट ट्रैक इशू जो है वो लाना बोले आपको यहाँ पे अलाउड रहेगा। गॉट the point sir? क्या कंडीशन है एक बार उसको आप रीड कर लीजिएगा, समझ में आपको आ जाएगा। Sir exit offer price, sir ये बहुत ध्यान से, अगर कंपनी के जो प्रमोटर है वो कहते हैं कि देखिए भाई साहब अब हम नहीं चाहते कि हमारी कंपनी के जो शेयर्स है वो आम जनता के पास में रहे, हम तो ये क्लोजली हेल्ड लोगों के पास में ही चाहते हैं, इसके लिए बोले हम अपनी कंपनी के शेयर्स को क्या करवाने को तैयार है, डिलिस्ट जो है वो करवाने को तैयार हैं। तो ये बहुत ध्यान से सर बोले अगर जो कंपनी के शेयर्स हैं वो ट्रेड हो रहे हैं फॉर एटलीस्ट 52 वीक्स, मतलब लिस्टिंग होकर एक साल से ऊपर हो चुका है, और दूसरा या फिर लेस देन 52 वीक्स, अगर बोले बावन हफ्तों से ज्यादा हो चुके हैं तो जो बावन हफ्तों का आपका वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस होगा वो बोले आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर बावन हफ्ते ही नहीं हुए तो, तो जो 26 हफ्तों का आपका वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस होगा वो बोले आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। अंडरस्टूड the point भाई साहब? बोले ठीक है सर। चलिए अगला पॉइंट सर, अगर आपकी जो कंपनी है उसके जो शेयर्स है वो listed on the stock exchange है और वो जो शेयर आपके हैं वो फ्रीक्वेंटली वहां पे ट्रेड हो रहे हैं सर, फ्रीक्वेंटली मतलब, मतलब लगातार ट्रेड होते रहते हैं सर, ऐसा कुछ वो नहीं है बोले, ठीक है। तो ऐसे केस में जो वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस आपका इमीडिएटली प्रीसीडिंग 60 डेज का होगा वो बोले आपको यहाँ पे लेके चलना पड़ेगा। और अगर इनफ्रीक्वेंटली ट्रेड हो रहे तो, तो बोले मर्चेंट बैंकर के साथ में कंसल्ट करके कंपनी के अकाउंट्स को देखते हुए बोले आप यहाँ पे क्या कर लीजिएगा, उसके बारे में डिसाइड जो है वो कर लीजिएगा, ठीक है। ये वाला पेज एक बार आप खुद से देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। ये वाला भी देख लीजिएगा भाई साहेब। अगले पॉइंट पे आएंगे, अगला चैप्टर नाम क्या है, L O D R. L O D R regulation जो कि कब के हैं, 2015 के। भाई साहब एलओडीआर रेगुलेशन के हिसाब से आपको नॉर्मली यहाँ पे क्या बोला गया, आईसीडीआर में ही बोल दिया गया था कि आपको क्या करना होगा, आपको बोले अपनी कंपनी के शेयर्स अगर लिस्टेड वाले चाहिए तो आपको बोले क्या, सॉरी, अगर जनता से आप इशू, जनता को अगर आप शेयर्स देना चाहते हैं, जनता के लिए इशू लाना चाहते हैं, वहां से अगर पैसा रेज करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको लिस्टिंग अप्रूवल जो है वो बोले यहाँ पे लेना पड़ेगा, need to be taken before और at the time of bringing the issue.
फिर उसके बाद में ध्यान दीजिएगा, कहा गया कि अगर आपकी कंपनी लिस्टेड वाली कंपनी है, already listed on any RSE, unlisted company जो है propose to be listed on this और listed on both the RSE and the stock exchange जिनका नेशन वाइड ट्रेडिंग टर्मिनल नहीं होगा, इनको ये कहा जा रहा है भाई साहब कि आपको एलओडीआर रेगुलेशन जो है वो बोले आपको क्या करना पड़ेगा, कंप्लाई करना पड़ेगा। ये बहुत ध्यान से सर, सीधा सीधा पॉइंट यहाँ पे क्या आ रहा है कि एलओडीआर रेगुलेशन जो है वो बोले आपको कंप्लाई करना होगा अगर आप क्या कर रहे हैं, प्रपोज कर रहे हैं कि आपकी जो कंपनी है वो क्या होने वाली है, बीएसई पे और या एनएसई पे ट्रेड होने वाली है। सर दोनों की अगर मैं बात करूंगा तो इन दोनों का ही नेशन वाइड ट्रेडिंग टर्मिनल जो है वो आपको मिल जाएगा, जिसके जरिए आप इंडिया के किसी भी कोने में बैठ के क्या कर सकते हैं, कंपनी के शेयर्स में ट्रेड जो है वो आप कर सकते हैं। गॉट द पॉइंट? चलिए सर, और अगर आपकी जो कंपनी है वो ऑलरेडी लिस्टेड है तो फिर तो बोले आपको एलओडीआर जो है वो हमेशा कंप्लाई करना पड़ेगा जब तक कि आप ये चाहते हैं कि आपकी कंपनी के जो शेयर्स हैं वो बोले क्या रहे, स्टॉक मार्केट में लिस्टेड रहे। ध्यान से सर, सर बोले एलओडीआर के हिसाब से आपको काफी सारे कंप्लायंसेस वगैरह जो वो करने पड़ते हैं सर। अगर बोले मैं कंप्लायंसेस के बारे में बात करूंगा तो कुछ कंप्लायंसेस ऐसे हैं जो कि आपके वन टाइम रहने वाले, मतलब एक ही बार करने सर, ठीक है। कंपनी में सीएस या फिर कंप्लायंस ऑफिसर को अपॉइंट करना पड़ेगा, कंपनी में शेयर ट्रांसफर एजेंट जो उसको अपॉइंट करना पड़ेगा, कंपनी में चार टाइप की कमिटीज जो आपकी हैं जो कि कंपनी एक्ट के हिसाब से भी आपकी बनानी पड़ती हैं, उन कमिटीज को यहाँ पे बनाना पड़ेगा। और आपके यहाँ पे प्रॉपर विजिल मैकेनिज्म जो आपका होता है जिसमें चेक किया जाएगा कि भाई साहब क्या कंपनी के अंदर कोई भी फ्रॉडुलेंट ट्रांजेक्शन किया जा रहा है, क्या कोई एम्प्लॉय है जो कि गलत काम में इन्वॉल्व है, अगर हाँ तो उसके बारे में बताने का प्रावधान जो है वो होना चाहिए और जो बंदा उसके बारे में बता रहा होगा उसे विसल ब्लोअर कहा जाएगा और वो बंदे के अगेंस्ट में कोई एक्शन जो है वो ना लिया जाए और उसकी सुरक्षा जो है वो प्रोवाइड की जाए, इसके बारे में ध्यान जो है वो आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा बोले भाई साहब यहाँ पे आपका इवेंट बेस्ड भी हो सकता है, मतलब अगर कंपनी में कोई काम आपका हुआ तो उसके बारे में आपको क्या करना पड़ेगा, डिस्क्लोज करना पड़ेगा, स्टॉक एक्सचेंज को जाके बताना पड़ेगा भाई साहब। जितनी बार आप वो काम करोगे, कब करने वाले हैं पता नहीं सर, कभी भी हो सकता है। जैसे सर आगे एफपीओ लेके आएंगे, कब लाएंगे कोई गारंटी नहीं है सर। सर वो बोनस इशू लाने के बारे में सोच रहे, कब लाएंगे पता नहीं सर। सर वो डिविडेंड लाने के बारे में सोच रहे, कब करने वाले हो सर पता नहीं सर। पर जब भी आप ये काम करोगे तो आपको स्टॉक एक्सचेंज को इसके बारे में इंटीमेशन जो है वो बोले आपको देना पड़ेगा। सर कितने दिन में देंगे? As may be prescribed in the LODR regulations. हर एक का जो डेज आपके हैं वो आपको याद रहने वाले नहीं हैं, ये ध्यान रखिएगा। इसीलिए क्या लिख के आएंगे, एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड, राइट भाई साहब? बोले ठीक है सर। आगे ध्यान दीजिएगा सर, अगर मान लीजिए आप बोले कंपनी में कोई बोर्ड मीटिंग लेने की बात करते हैं, ठीक है, उसमें बोले आपका जो भी डिसीजन वगैरह आएगा वो तो बात की बात है, लेकिन उस बोर्ड मीटिंग लेने के कम से कम दो दिन पहले, पांच दिन पहले, ग्यारह दिन पहले आपको स्टॉक एक्सचेंज को इंटीमेट करना पड़ेगा।
सर किस चीज के बारे में? सर बोले सबसे पहली बात, अगर कंपनी के सिक्योरिटीज को लेके आप कुछ डिसाइड करने वाले हो तो बोले कम से कम दो दिन पहले। अगर बोले फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लेके कुछ तो भी डिसाइड करने वाले, उसका अप्रूवल जो आप है वो देने वाले हो, यानी कि बीआर पास करने वाले जिसमें कि कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसी भी साल का अप्रूव करने वाले हैं, तो कम से कम पांच दिन पहले स्टॉक एक्सचेंज को बताना पड़ेगा। और इसके अलावा किसी भी और टाइप का काम करो जिसमें कि सिक्योरिटीज के जो नेचर है उसका आप चेंज करने वाले हो, तो 11 दिन पहले आपको क्या करना पड़ेगा, स्टॉक एक्सचेंज को इंटीमेट करना पड़ेगा। क्या कि सर हम इतने दिनों के बाद में बोर्ड मीटिंग जो है वो लेने वाले हैं, और बोर्ड मीटिंग लेने के बाद में उस मीटिंग में डिसीजन क्या आया, क्या आपका रेजोल्यूशन पास हुआ या फिर वो फेल हो गया, इसके बारे में 24 घंटे के अंदर अंदर आपको क्या करना होगा, स्टॉक एक्सचेंज को यहां पे भी इंटीमेशन जो है वो बोले आपको देना पड़ेगा। ये बहुत ध्यान से सुनो भाई साहब, ये चक्कर भी बड़ा ही प्यारा है सर, बहुत अच्छे तरीके से आपको चीजें यहाँ पे बता देगा कि कौन से टाइम में क्या करना है। तो क्या कहा गया, कोई भी साल अप्रैल से लेके अगले साल के मार्च तक रहता है, बोले हाँ। इसमें कुल मिला के चार क्वार्टर जो है वो आपके होते हैं, राइट। इसमें अगर मैं हाफ ईयर की बात करूंगा तो दो आपके यहाँ पे रहते हैं, बोले हाँ सर। क्वार्टरली बेसिस पे आपको क्या करना होगा, कहा गया कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस का आप कंप्लायंस कर रहे हैं, इसका सर्टिफिकेट जो है वो आपको लेना पड़ेगा, पहला। दूसरा, इन्वेस्टर शेयर होल्डर्स के ग्रीवेंसेस जो है उनके जो डिटेल हैं वो बोले आपको यहाँ पे प्रोवाइड करने पड़ेंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है वो आपको बताना पड़ेगा। सर क्वार्टरली रिजल्ट वगैरह जो है वो बोले आपको यहाँ पे अनाउंस करने पड़ेंगे, और फाइनेंशियल रिजल्ट जो है वो न्यूज़पेपर में आपको एडवर्टाइज करने पड़ेंगे। कितने दिनों में, एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड। सर ये डेज जो है वो मेरे हिसाब से आपको याद होने वाले नहीं है, तो आप इनको याद करने की कोशिश भी ना करें, सिंपली वहां पे लिख के आ जाइएगा as may be prescribed into the regulation, खत्म। ठीक है, चलिए फिर इसके बाद में सर हाँ ये ध्यान रखिएगा कि क्वार्टरली में कौन से कौन से काम करने पड़ते हैं वो ध्यान होना चाहिए। सर हाफ ईयरली में दो काम करने सर, सबसे पहली बात तो ये कि आपको जो फाइनेंशियल रिजल्ट है वो हाफ ईयरली में भी देने पड़ेंगे, और दूसरा अगर कोई रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन आपने किया होगा तो उसके बारे में भी आपको क्या करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट आपका आता है क्या, जैसे ही बोले आपका साल खत्म होता है तो आपको कंप्लायंस सर्टिफिकेट जो कि पीसीएस से लेना होगा वो सबमिट करना है। फिर इसके बाद में जो एनुअल लिस्टिंग का फीस होगा वो बोले आपको पे करना है स्टॉक एक्सचेंज के पास में सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह के साथ में। फिर इसके बाद में सब बोले एजीएम के 21 डेज पहले आपको क्या करना होगा, जो नोटिस वगैरह जो है वो बोले मेंबर्स को देना पड़ेगा, वो वैसे भी देना पड़ता है, और साथ में जो एनुअल रिपोर्ट वगैरह होगा कंपनी का वो बोले आपको आरसी के पास में भेजना पड़ेगा, और नोटिस के साथ में जो मेंबर्स आपके रहेंगे ना उनके पास में भी भेजना पड़ेगा। एंड सर बोले विद इन 60 डेज फाइल करना पड़ेगा आपको क्या, annual result of the company, ये बोले आपको करना है। अगला पॉइंट यहां पे आता है क्या, composition of the board of the listed company as per the LODR. क्या कम से कम तीन डायरेक्टर्स होने चाहिए भाई साहब, कंपनियों में भी वैसे ही बोला गया, ठीक है। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि उसमें से एटलीस्ट एक जो है वो महिला डायरेक्टर होनी चाहिए, बोले ठीक है। बट हाँ, अगर आपकी कंपनी टॉप 1000 लिस्टेड कंपनीज में आती है depending on the market capitalisation, मतलब, मतलब भाई साहब आपकी कंपनी के शेयर्स कितने रुपए के शेयर्स कितने ट्रेड हुए हैं मार्केट के अंदर, उसके बेसिस पर आपके यहाँ पे जो वुमेन डायरेक्टर होगी वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की कंडीशंस को भी कंप्लाई कर रही है।
ऐसा होना चाहिए। यानी कि सेक्शन नंबर 149 सब सेक्शन 3 से लेके सब सेक्शन 12 तक के जो कंडीशंस हैं वो बोले आप 12 नहीं 13 तक की जो कंडीशन है वो आप कंप्लाई कर रहे हैं, ऐसा होना चाहिए। और नहीं तो फिर नॉर्मली भी अगर रहा ना, मतलब वुमेन डायरेक्टर इंडिपेंडेंट नहीं बनी तो भी चलेगा। अगला पॉइंट सर बोले अगर कंपनी का जो चेयरमैन है, कंपनी का जो चेयरमैन है वो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, मतलब दिन भर कंपनी में बैठा रहेगा, कंपनी के लिए काम करेगा, तो मेन काम तो वही करने वाला है। तो कहा गया आधा बोर्ड अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के तौर पर रहा तो चलेगा, लेकिन अगर बोले वो नॉन एग्जीक्यूटिव वाला है, एग्जीक्यूटिव वाला नहीं है सर, होल टाइम वाला नहीं है, तो ऐसे केस में if he is also a promoter और related to the promoter group, तो वापस से सेम सर, वापस से सेम। क्यों? क्योंकि मेन काम तो वही सामान्य है। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो बोले यहाँ पे कहा गया at least one third of the board shall be independent director. जो वन थर्ड आपका होगा वो बोले आपका क्या होना चाहिए, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर जो वो होना चाहिए, ठीक है। अगला पॉइंट वैसे क्या, नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप, एक बंदा मैक्सिमम कितनी कंपनीज में डायरेक्टर बन सकता है, तो ये ध्यान से वैसा कंपनी लॉ और ये दोनों मिला के अगर अपन बात करेंगे तो कहा गया मैक्सिमम ट्वेंटी कंपनीज, उसमें से मैक्सिमम दस कंपनी पब्लिक होनी चाहिए और उसमें से भी मैक्सिमम सात कंपनी जो है वो कौन सी होनी चाहिए, लिस्टेड वाली कंपनी जो है वो बोले आपकी रहनी चाहिए। गॉट द पॉइंट? चलिए सर, लेकिन हाँ इसमें कंडीशन देखिएगा क्या, if a person is not W T D in any listed company, अगर आप किसी लिस्टेड कंपनी में डब्ल्यूटीडी नहीं है तो may be appointed as a non executive director और independent director in maximum seven listed companies and other companies as prescribed in the section number 165 of the Companies Act 2013। लेकिन if such person is a WTD in any listed company, अगर वो बंदा किसी लिस्टेड कंपनी में डब्ल्यूटीडी होगा तो ऐसे केस में वो किसी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के तौर पे मैक्सिमम तीन कंपनीज में ही अपॉइंट हो सकता है, whose only equity shares are listed on the stock exchange. बाकी जो 20 की रिक्वायरमेंट आप पूरी कर रहे हो वो ठीक है, बट अगर आप किसी लिस्टेड कंपनी के अंदर डब्ल्यूटीडी हो तो ऐसे केस में आप सिर्फ तीन लिस्टेड कंपनीज के अंदर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के तौर पे काम कर पाओगे, बाकी फिर दूसरी कंपनीज आपको देखनी पड़ेंगी जो लिस्टेड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट भाई साहब, क्या कोरम की बात अगर करूँ तो कोरम के लिए आपका एलओडीआर यहाँ पे क्या कहता है कि अगर आपकी कंपनी टॉप 2000 लिस्टेड कंपनीज में आती है तो जहाँ पे आपने दो बोला था ना वहाँ पे तीन होना चाहिए, <clears throat> ठीक है। और अगर मैं अदर कंपनीज की बात करूँ तो जैसा कंपनीज एक्ट में पढ़ा था वैसा होना चाहिए, लेकिन हाँ यहाँ पे एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर जो है ना वो बोले आपकी एक बोर्ड मीटिंग में हमेशा प्रेजेंट रहना चाहिए, चाहे किसी भी टाइप की कंपनी क्यों ना हो, पर एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर जो आपका होगा वो बोले आपकी मीटिंग में प्रेजेंट होना चाहिए। अगला पॉइंट सब अगर मैं कमेटी के बारे में बात करूँ तो एक बोले आपका आता है जिसका नाम क्या है, ऑडिट वाली कमेटी। सर ऑडिट कमेटी तीन डायरेक्टर्स होने चाहिए, सारे के सारे फाइनेंशियली लिटरेट होने चाहिए, एक्सपर्ट नहीं रहा तो चलेगा पर लिटरेट होने चाहिए, और एक बंदा जो है वो फाइनेंशियली एक्सपर्ट होना चाहिए। मेजोरिटी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होने चाहिए, मतलब तीन में से कम से कम दो इंडिपेंडेंट होने चाहिए और बाकी जो रहेंगे वो नॉर्मल चलेगा सर, ठीक है। और ये ध्यान से, independent director one should be chairman of the audit committee.
जो दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स आपके, उसमें से एक को क्या करना पड़ेगा, ऑडिट कमेटी का चेयरमैन बनाना पड़ेगा एंड उसकी मीटिंग साल में चार बार होनी चाहिए, मैक्सिमम गैप 120 दिन से ज्यादा का नहीं होना चाहिए, ठीक है। कोरम जो है वन थर्ड और टू which ever is higher, और कम से कम दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर जो है वो प्रेजेंट होने चाहिए भाई साहब। नॉर्मल बोर्ड मीटिंग अगर हो रही है तो कहा गया एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर भी प्रेजेंट अगर रहा तो चलेगा, लेकिन अगर मैं बात करता हूं किसके बारे में, ऑडिट कमेटी की मीटिंग के बारे में, अगर ऑडिट कमेटी में तीन मेंबर हैं उसमें से कहा दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने चाहिए, तो ये दो लोगों का तो मीटिंग में आना क्या है कंपलसरी, तीसरा नहीं भी आया तो चलेगा। ये समझा? बोले ठीक है साहब। अगला, अगर मैं एनआरसी कमेटी की बात करूं तो कंपोजिशन कम से कम थ्री नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होने चाहिए, जिसमें से आधा shall be the independent director, और उसमें से एक बंदा जो है वो बोले क्या होना चाहिए, एनआरसी का चेयरमैन जो है वो होना चाहिए, और at least once in a year इनकी मीटिंग जो है वो होनी चाहिए। कोरम की बात अगर करेंगे तो सेम जैसे बोले बोर्ड मीटिंग की कोरम रहेगी लिस्टेड कंपनी के लिए, वही कोरम बोले यहाँ पे भी आपको बोली गई। फिर इसके बाद में एसआरसी, लिस्टेड कंपनी है सर, एसआरसी आपको लगेगा लगेगा। सर वो कुछ लिमिट वगैरह दी हुई थी ना, एलओडीआर में लिमिट नहीं लगेगी भाई साहब। एलओडीआर मतलब लिस्टेड वाली कंपनी है, अगर आपकी कंपनी लिस्टेड वाली कंपनी है, भाड़ में गया तुम्हारा पेड अप कैपिटल, भाड़ में गया तुम्हारा टर्नओवर, भाड़ में गया तुम्हारा यहाँ पे क्या बोरिंग, तुमको बोले यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, ये कमिटीज को बनाना ही पड़ेगा क्योंकि तुम लिस्टेड वाली कंपनीज हो, ठीक है सर। इसमें भी तीन डायरेक्टर्स होने चाहिए जिसमें से एक बंदा इंडिपेंडेंट होना चाहिए और वो भी क्या रहेगा, नॉन एग्जीक्यूटिव वाला डायरेक्टर, ठीक है। Quorum same as of normal board meeting, जैसे बोर्ड मीटिंग की कोरम होनी चाहिए वैसे बोले इसकी भी होनी चाहिए। सर रिस्क मैनेजमेंट जो कमेटी आपकी है वो भी आपको यहाँ पे अपॉइंट करनी पड़ेगी, उसमें भी बोले आपके तीन डायरेक्टर जो वो रहने चाहिए। और उसमें एक बात ध्यान रखिएगा, क्या कहा गया, जो तीन मेंबर आपके रहेंगे ना उसमें से मेजोरिटी डायरेक्टर्स होने चाहिए, मतलब इस कमेटी में डायरेक्टर के अलावा किसी और को भी आप यहाँ पे क्या बना सकते हो, मेंबर जो है वो बना सकते हो, जिसको नॉलेज होगा कि भाई साहब अगर किसी कंपनी में किसी भी टाइप का रिस्क अगर हो सकता है तो उसको कैसे मिटिगेट किया जाए, ठीक है। एंड जो मेजोरिटी ऑफ द डायरेक्टर्स रहेंगे भाई साहब उनमें से टू थर्ड जो है वो क्या होने चाहिए, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, और बाकी जो है वो अगर आपके नॉर्मल डायरेक्टर रहे तो फिर चलेगा। टू थर्ड कब होने चाहिए भाई साहब, जब कंपनी में एसआर वाले इक्विटी शेयर्स है। अगर कंपनी में एसआर वाले सुपीरियर राइट वाले इक्विटी शेयर्स हैं तो टू थर्ड इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने चाहिए, अदरवाइज अगर एक भी रहा तो भी काम बोले आपका हो जाएगा। मीटिंग एक साल में बोले कितनी बार, दो बार, ठीक है। अगला कोरम सेम सर, नॉर्मल वाला कोरम। अगला पॉइंट जो है ये बोले भाई साहब आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट, अगर मैं एलओडीआर के हिसाब से बात करूंगा तो क्या है, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन। क्या होता है सर, बोले कंपनी कोई भी ट्रांजैक्शन अगर करती है, सबसे पहली बात घर वालों से करो बाहर वालों से करो, आपको बोले आर्म्स लेंथ प्राइस पर ट्रांजैक्शन करने का है, मतलब जेन्युइन प्राइस पर ट्रांजैक्शन कीजिएगा, प्रॉपर टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ में ट्रांजैक्शन कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कोई कंपनी अपने रिलेटेड पार्टी के साथ में ट्रांजैक्शन करती है, अगर बोले अपने रिलेटेड पार्टी के साथ में ट्रांजैक्शन करती है तो ऐसे केस में आपको बोले कंपनी एक्ट 2013 जो वो तो बोले कंप्लाई करना ही करना पड़ेगा, बट उसके अलावा अगर मैं यहाँ पे बात करूँगा आपको एलओडीआर के हिसाब से भी बातें जो ध्यान में रखनी पड़ेगी। क्या कहते हैं भाई साहब? सर क्या आप जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन कर रहे हैं अपने रिलेटेड वाली पार्टी के साथ में वो मटेरियल वाला है क्या, और या फिर बोले वो इमटेरियल वाला है? तो बोले सर ये क्या होता है? अगर जो ट्रांजैक्शन आपका होने वाला है उसकी जो बोले वैल्यू है, एग्रीगेट वैल्यू, जितने भी रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं उनकी जो एग्रीगेट वैल्यू है, क्या वो कंपनी का जो एनुअल करंट टर्नओवर है क्या उसके 10% से ज्यादा है क्या भाई साहब, या उसके बराबर का है क्या? बोले हाँ। तो उसे क्या कहा जाएगा? उसे मटेरियल कहा जाएगा। सर अगर मटेरियल ट्रांजैक्शन करने की बात कर रहे हो तो आपको यहाँ पे पहली बात तो ऑडिट कमेटी का अप्रूवल जो है वो लेना पड़ेगा, और दूसरा जो कंपनी के मेंबर्स है ना उनका भी अप्रूवल जो है वो लेना पड़ेगा। लेकिन अगर बोले मटेरियल ट्रांजैक्शन नहीं है तो खाली ऑडिट कमेटी के अप्रूवल से काम हो जाएगा, मेंबर्स के अप्रूवल की रिक्वायरमेंट जो है वो बोले आपको यहाँ पे नहीं पड़ेगी। ठीक है, चलिए सर आगे क्या कहता है, हालाँकि सर मेंबर्स के अप्रूवल की रिक्वायरमेंट मटेरियल ट्रांजैक्शन के लिए भी नहीं पड़ेगी अगर, अगर जो ट्रांजैक्शन यहाँ पे किए जा रहे हैं वो बोले इंसॉल्वेंसी के केस में अगर किए गए होंगे तो, इतना ही ध्यान रखना। क्या बोला अपन ने, अगर इंसॉल्वेंसी के केस में ट्रांजैक्शन किए जा रहे हैं तो बोले उस केस में आपको मटेरियल ट्रांजैक्शन के लिए भी, भैया इंसॉल्वेंसी अगर है तो कमेटी ऑफ द क्रेडिटर्स के पास में कंट्रोल है, उनसे पूछना पड़ेगा, शेयर होल्डर्स का क्या काम है यहाँ पे, समझा? डन। हाउएवर ये ध्यान से, no approval of audit committee, अरे ऑडिट कमेटी के अप्रूवल की भी रिक्वायरमेंट नहीं है और मेंबर्स के अप्रूवल की भी रिक्वायरमेंट नहीं। कब? अगर जो रिलेटेड पार्टी है वो गवर्नमेंट कंपनी से जुड़ा हुआ है, गवर्नमेंट कंपनी में अगर ट्रांजैक्शन हो रहा है ना, किसी को पूछने की रिक्वायरमेंट नहीं है। या फिर सर रिलेटेड पार्टी जो है वो होल्डिंग कंपनी और होल्डिंग सब्सिडी कंपनी के बीच में हो रही है, सब्जेक्ट टू कंडीशन है कि जो बोले होल्डिंग कंपनी के अकाउंट्स बनेंगे ना उसमें इसके बारे में प्रॉपरली आपने क्या कर दिया, बता दिया, और जनरल मीटिंग में उसको आपने क्या कर दिया, प्रेजेंट भी कर दिया। ठीक है, चलिए okay, that means the BR जो है वो बोले यहाँ पे सफिशिएंट रहेगा, आपको किसी और के अप्रूवल की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। सर इंपॉर्टेंट जो पॉइंट आपका यहाँ पे आता है इसमें भी वो है आपका ओमनीबस वाला, जिसके बारे में आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। सर ओमनीबस अप्रूवल का मतलब क्या होता है? Approval for series of related party transactions. मतलब बार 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 अगर बोले ऑडिट कमेटी के पास में जाएँगे, उससे अच्छा एक काम करते हैं, एक ही बार चले जाते हैं और एक ही बार जाके एक ही बार में अप्रूवल जो वो लेके आ जाते हैं, उसे क्या कहा जाएगा? Omnibus approval. Sir approval for the series of RPTs in a specified period, usually एक साल। क्या कहा गया? If the details of the RPTs are provided by the board to the audit committee and if the conditions are complied, then audit committee जो है वो omnibus approval दे सकती है for the transaction of any amount Otherwise for the transaction up to rupees one crore and for all the RPTs for which the omnibus approval is given, quarterly review जो है वो बोले यहाँ पे क्या किया जाएगा, लिया जाएगा। अगर ओमनीबस अप्रूवल दे दिया गया है तो क्वार्टरली चेक किया जाएगा, भाई साहब जिन ट्रांजैक्शंस के लिए हमने एक साथ अप्रूवल दे दिए थे वो ट्रांजैक्शन जो है वो किस हिसाब से किए गए, सही तरीके से किए भी गए और या फिर नहीं किए गए। गॉट द पॉइंट, डन। ये कहता है आपका किसके अंदर, एलओडीआर के अंदर। अगला जो टॉपिक यहाँ पे आपका आएगा कौन से वाला भाई साहब, टेक ओवर वाला। बहुत सिंपल सिंपल सा है, फटाफट से पढ़ेंगे। क्या सर बोले अगर कोई भी इंसान अकेला या किसी और के साथ में मिलके किसी भी कंपनी के अंदर कंट्रोलिंग पावर को हासिल करता है वोटिंग पावर के थ्रू और या फिर मैनेजमेंट में कंट्रोल पाने के थ्रू, तो उसे बोले यहाँ पे एक्विजिशन टेक ओवर का नाम जो है वो बोले दे दिया जाएगा। अंडरस्टूड द पॉइंट, बोले ठीक है साहब। सर अगर मैं एक्विजिशन या टेक ओवर के बारे में बात करूँ तो दो टाइप की कंपनीज का हो सकता है। पहला, अगर कंपनी अनलिस्टेड है, अगर आपकी कंपनी अनलिस्टेड वाली कंपनी है तो सिर्फ कंपनीज एक्ट 2013 के प्रोविजन जो आपके हैं वो फॉलो करने पड़ेंगे, जैसे कि सेक्शन नंबर 235 एंड 236। लेकिन अगर आपकी कंपनी लिस्टेड वाली कंपनी भी है तो आपको कंपनीज एक्ट के जो सेक्शन है वो तो फॉलो करने ही पड़ेंगे, लेकिन आपको एलओडीआर और एससीएसटी जो है वो भी फॉलो करना पड़ेगा। सर एलओडीआर क्यों फॉलो करना पड़ेगा? क्योंकि आपने कहा कंपनी लिस्टेड वाली है और मैं चाहता हूं कि इस कंपनी का लिस्टिंग जो है वो कंटिन्यू रहे, तो मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग को फॉलो करना पड़ेगा। बोले हाँ। एलओडीआर कहता है कि अगर आप चाहते हैं कि कंटिन्यूस लिस्टिंग रहे तो मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग जो है उसको कंप्लाई करना पड़ेगा। बोले सही बात है। और दूसरी बात यहां पे यह भी कहा गया, एलओडीआर ही आपसे कहता है क्या कि अगर लिस्टेड कंपनी के शेयर्स को आप एक्वायर करने की बात करते हैं तो आपको सेबी का एससीएसटी रेगुलेशन 2011 जो होगा ये भी बोले आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कंप्लाई करना पड़ेगा। सर टेक ओवर तीन टाइप के होते हैं। फ्रेंडली वाला, टारगेट कंपनी के मैनेजमेंट से जाके बात कर लो, उनको ऑफर दे दो कि हमें आपकी कंपनी को एक्वायर करना है, कितने रुपए में एक शेयर देगा बता दे भाई साहब, उतना मैं ऑफर दे दूंगा। फ्रेंडली। हॉस्टाइल, आपको पता है कि टारगेट कंपनी का मैनेजमेंट कभी भी आपकी इस बात को मानने वाला नहीं है। एग्जाम्पल, अगर एनडीटीवी कंपनी में ये बताया गया होता कि अदानी आपकी कंपनी के शेयर्स को लेना चाहता है, वो मैनेजमेंट कभी नहीं मानता। रवीश कुमार बैठा था वहां पे, ठीक है। तो अदानी ने क्या किया, हॉस्टाइल टेक ओवर करना जो वो वहां पे स्टार्ट कर दिया धीरे धीरे, और एक ऐसा टॉपिक, एक ऐसा मौका आ गया जहां पे बोले ओपन ऑफर देने की बात जो वो आ गई। गॉट द पॉइंट. ऐसे केस में उसे क्या कहा जाएगा, hostile take over. Target company के मैनेजमेंट को ना तो आपने कुछ बताया ना आपने उनसे कुछ पूछा, उनको ऑफर दिया ही नहीं सर। मार्केट में गए, उस कंपनी के जो शेयर्स मार्केट में थे उनको बोले धीरे धीरे क्या करना स्टार्ट कर दिया, एक्वायर करना स्टार्ट कर दिया। क्या कहा जाएगा सर, हॉस्टाइल टेक ओवर का नाम जो वो दे दिया जाएगा। अगला बेल आउट टेक ओवर। सर जिस कंपनी के शेयर्स को मैं एक्वायर करने के बारे में बात कर रहा हूं उस कंपनी ने ऑलरेडी किसी बैंक से या एफआई से क्या किया हुआ है, लोन जो है वो लिया हुआ है। अब ऐसे केस में अगर वो कंपनी को मैं एक्वायर करना चाहता हूं तो पहले उसका लोन जो होगा वो चुकता करना पड़ेगा। अगर उसका लोन चुकता करके अगर उसके बैंक को वो पैसा जो है वो देके फिर अगर मैं कंपनी को यहाँ पे एक्वायर करने की बात कर रहा हूं तो ऐसे केस में उसे क्या कहा जाएगा, बेल आउट टेक ओवर जो वो कह दिया जाएगा। राइट भाई साहब, बोले ठीक है सर। अगला पॉइंट सर, सेक्शन नंबर 235 यहाँ पे क्या कहता है कि acquisition of the shares of the dissenting shareholders. भाई साहब हमने क्या किया, एक्वायरर ने सबसे पहले जाके टारगेट कंपनी के मैनेजमेंट से बात करी कि भैया हम तुम्हारी कंपनी के शेयर्स को एक्वायर करना चाहते हैं। उसने कहा लाओ स्कीम लेके आओ।
तो एक्वायरर ने क्या किया, स्कीम ऑफ टेक ओवर बनाया। स्कीम ऑफ टेक ओवर बना के वो गया कहाँ पे, टारगेट कंपनी के बोर्ड के पास में जाके स्कीम अपने दे दिया, ठीक है। स्कीम देने के बाद में जो टारगेट कंपनी आपकी होगी, अगर उसको ये प्रपोजल पसंद आया और उसको लगा कि कंपनी के मेंबर शायद मान जाएँगे, तो उसने कहा ठीक है मैं मेंबर्स की मीटिंग को बुलाता हूँ। वो मेंबर्स की मीटिंग को बुलाएगा। मेंबर्स की मीटिंग को बुला के वहाँ पे स्कीम जो उसके बारे में बताया कि भाई साहब देखो ऐसा ऐसा है, एक बंदा है, एक कंपनी है जो कि हमारे कंपनी के शेयर्स के लिए दो गुना पैसे देने को तैयार है, डेढ़ गुना पैसे देने को तैयार है, दस रुपए, बीस रुपए, तीस रुपए ऊपर देने को तैयार है। तो अगर आप लोग 90% इन वैल्यू ऑफ शेयर्स जिनके पास में भी होंगे, अगर वो लोग हाँ बोल देते हैं तो स्कीम को अप्रूव्ड मान के चल लिया जाएगा। गॉट द पॉइंट? तो ऐसे केस में अगर रेजोल्यूशन पास हो गया, अगर 90% वैल्यू ऑफ द शेयर जिनके पास में भी है, अगर उन लोगों ने हाँ बोल दिया, तो अगले दो महीने के अंदर अंदर विद इन टू मंथ्स अप्रूवल आज 90% रिक्विजिट अप्रूवल आ जाने के बाद में अगले दो महीने में जो एक्वायरर आपका होगा वो डिसेंटेंट शेयरहोल्डर्स को नोटिस देगा। क्या कहेगा, भैया सुनो, चलो लाओ इधर शेयर्स ला के दो। अगर तुमको लगता है कि थोड़े बहुत ऊपर नीचे होने चाहिए, एक काम करो दो रुपए और पकड़ ले बोले भाई साहब, और तो क्या बताऊं, ठीक है, दो रुपए ऊपर और ले ले, राइट। तो उनको ये ऑफर देगा। डिसेंटेंट शेयर होल्डर, अगर आपको लगता है कि भाई साहब ये जो ऑफर दिया जा रहा है इससे सारे शेयर होल्डर्स का जो इंटरेस्ट है वो नेगेटिव इफेक्ट हो रहा है और आपको ऑब्जेक्शन रेज करने का है, तो एक महीने का टाइम आपके पास में एनसीएलटी के पास में जाके ऑब्जेक्शन जो है वो रेज कर दो। एनसीएलटी क्या करेगा, ऑर्डर पास करेगा, या तो बोले आपका जो स्कीम उसको डिसअप्रूव कर देगा, मतलब सारे पैसे, सारे शेयर्स वापस करने पड़ेंगे, पैसे आपको वापस मिल जाएँगे, और या तो फिर बोले उसको अप्रूव कर देगा। अगर वो अप्रूव कर देता है, ये बहुत ध्यान से, अगर बोले अप्रूव कर देता कि भाई साहब आपकी जो स्कीम एकदम बढ़िया थी, सही बोले सही तरीके से आपने काम जो यहाँ पे किया है, तो एक्वायरर जो आपका होगा वो क्या करेगा, नोटिस देगा, साथ में बोले एस एच फोर देगा, ट्रांसफर डीड साइन करके दे देगा, और कंसिडरेशन जो है वो भी दे देगा। किसको सर, टारगेट कंपनी के मैनेजमेंट को। और यहाँ पे जबरदस्ती जबरदस्ती अगले एक महीने के अंदर जो टारगेट कंपनी है वो क्या करेगी, डिसेंटेंट शेयरहोल्डर्स का जो नाम होगा वो रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में से हटा देगी, और जो एक्वायरर होगा उसका जो नाम रहेगा वो यहाँ पे एंटर कर दिया जाएगा। ये समझ में आया कि मेरे भाई, अंडरस्टूड द पॉइंट डन। बस एक बार ध्यान रखिएगा कि जिस दिन स्कीम ऑफ टेक ओवर यहाँ पे दिया गया है उसके चार महीने के अंदर अंदर आपको ये रेजोल्यूशन जो है वो बोले पास करवाना पड़ेगा। स्कीम जिस दिन कंपनी के बोर्ड को दिया गया था उसके चार महीने के अंदर अंदर अप्रूव जो है वो बोले आपकी यहाँ पे हो जानी चाहिए। अंडरस्टूड द पॉइंट। चलिए सर, फिर ये वाला जो पॉइंट है अपन ऑलरेडी बात कर चुके हैं। अगले वाले पॉइंट पे आते क्या, in case of take over of the listed company, ठीक है, हमने क्या कहा, if the target company suppose to continue listing, आप चाहते हैं कि भाई साहब यहाँ पे आपको क्या करना है, लिस्टिंग जो है उसको बोले कंटिन्यू रखना है, तो एलओडीआर के दो रेगुलेशन आपको दिए गए, 31 वाला और 38 वाला, ये बोले आपको कंप्लाई करने पड़े। 31 वाला क्या कहता है, पहले 38 वाला, 38 वाला क्या कहता है वैसा कि आपको मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग जो है ना वो आपको इंश्योर करना पड़ेगा। अगर मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग जो आपने पढ़ा था, कौन से वाला, 19A, और 19 टू बी किसके अंदर? एस सी आर ए के अंदर। अगर बोले वो 25 परसेंट के नीचे चले जाता है तो आपको साम दाम दंड भेद कुछ तो भी करना पड़ेगा और पब्लिक शेयर होल्डिंग को वापस से बढ़ाना पड़ेगा। दूसरा सर बोले 31 जो है वो कहता है कि आपको S A S T regulation जिसे टेक ओवर कोड भी कहा जाता है, आपको इसके हिसाब से ही जो टेक ओवर है या एक्विजिशन जो है वो बोले आपको करना पड़ेगा। सर ये बहुत ध्यान से डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट, सबसे पहली बात यहाँ पे आती है डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट। क्या सर? सबसे पहला है यहाँ पे इवेंट बेस्ड डिस्क्लोजर। ये क्या कहता है भाई साहब? ये कहता है कि अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने जिस दिन कंपनी के अंदर उसके टोटल वोटिंग राइट के 5% या उससे ज्यादा के शेयर्स को एक्वायर कर लिया, तो जिस दिन ऐसा हो गया होगा उसके दो दिन के अंदर कंपनी को और स्टॉक एक्सचेंज को बता दो। ये पहला। दूसरा, अगर ऑलरेडी आपके पास में क्या है भाई साहब, अगर ऑलरेडी आपके पास में पांच परसेंट से ज्यादा के शेयर्स हैं और फर्दर टू परसेंट या उससे ज्यादा के शेयर्स में, sorry more than two percent, two percent से ज्यादा के शेयर्स में अगर आप डील करते हैं कंपनी के शेयर्स में, तो भी बोले आपको क्या करना पड़ेगा, इंटीमेट करना पड़ेगा। ये कहता है कौन सा डिस्क्लोजर, इवेंट बेस्ड डिस्क्लोजर। दूसरा सर, कंपनी के प्रमोटर्स को कहा गया क्या, अगर कंपनी के शेयर्स को आपने गिरवी रखवाया या फिर जहां पे गिरवी रखा हुआ था वहां से आपने क्या करवा लिया, छुड़वा लिया, अनएनकम्बर करवा लिया, तो भी बोले आपको सात दिन के अंदर अंदर क्या करना पड़ेगा, इंटीमेट करना पड़ेगा। अगला पॉइंट कहता है भाई साहब कौन सा, कंटिन्यूअल डिस्क्लोजर। ये क्या कहता है सर, हर साल डिस्क्लोज करना पड़ेगा, हर साल, एवरी ईयर, एवरी ईयर आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा। अगर आपके पास में thirty first of March of every year twenty five percent या उससे ज्यादा के शेयर्स अगर हैं, फर्दर नहीं गए होंगे लेकिन इससे ज्यादा के शेयर्स अगर रहे, तो आपको साल खत्म होने के सात दिन के अंदर अंदर यानी कि सात अप्रैल तक आपको क्या करना पड़ेगा, इंटीमेट जो है वो करना पड़ेगा। और प्रमोटर को सर हर साल करना है, सात दिन के अंदर बताना ही पड़ेगा सर। सर लेकिन मेरे पास में बोले ट्वेंटी फाइव परसेंट से ज्यादा नहीं है, भले ही कितने भी हो, दस परसेंट शेयर्स भी अगर प्रमोटर के पास में होते हैं तो भी बोले आपको क्या करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब, डन। यहाँ पे ये जो पॉइंट है इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आईजीपी प्लेटफॉर्म जो उसके बारे में भी बात की गई। क्या कहा गया वैसा ध्यान से, सबसे पहले अगर मैं इवेंट बेस्ड डिस्क्लोजर के बारे में बात करूंगा on the platform other than the IGP, ये नॉर्मल वाला फंडा भाई साहब जो अपन ने पढ़ लिया अभी पढ़ा। लेकिन अगर बोले भाई साहब आपके जो शेयर्स है वो इनोवेशन ग्रोथ प्लेटफॉर्म जो आपका होता है वहां पे अगर ये रजिस्टर्ड है, तो क्या कहा गया कि जहां पे पांच परसेंट की बात की गई थी वहां पे कहा गया कि जब टेन परसेंट को क्रॉस करोगे ना तब आपको इंटीमेट करना पड़ेगा। और जहां पे बोले दो परसेंट की बात की गई थी वहां कहा गया कि जब पांच परसेंट से ज्यादा में डील करोगे ना तब बोले आपको इंटीमेट जो है वो बोले करना पड़ेगा। बस इतना ही फर्क है, बाकी और कुछ नहीं, ठीक है। नीचे वाला पार्ट अगर अभी ध्यान नहीं दोगे तो चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला पॉइंट कंटिन्यू डिस्क्लोजर, यहां पे भी अगर मैं बात करूंगा तो हम्म, ठीक है, ये भी अपन कर चुके हैं, तो इसको आप छोड़ दीजिएगा। अगले वाले पॉइंट पे आ जाओ भाई साहब, क्या offer in the take over, ये बहुत ध्यान से देखिएगा भाई साहब। अगर मैं बोले ऑफर के बारे में बात करता हूं, मतलब सर जनता को ऑफर देना पड़ेगा, कंपनी के सारे शेयर होल्डर्स को बताना पड़ेगा कि मैं आपकी कंपनी के शेयर्स को परचेज करना चाहता हूं। यहां पे ऐसा नहीं चलेगा कि आप किसी एक आधे बंदे के पास में चले गए और नेगोशिएटेड डील जो आपका होता है वो बोले आपने वहां पे कर लिया। आपको क्या करना होगा, आपको ये ऑफर जो है वो देना पड़ेगा, न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए सर, एक आपका ऑफर होता है जिसे कहा जाएगा मैंडेटरी वाला, कंपलसरी देना ही पड़ेगा सर। कब सर? जब बोले आपके पास में सामने वाली कंपनी के 25% या उससे भी ज्यादा के शेयर्स अगर आ गए होंगे तो ऐसे केस में आपको ऑफर देना पड़ेगा। लेकिन अगर मान लो जो शेयर्स हैं वो आईजीपी प्लेटफॉर्म पे है तो 49% जब क्रॉस किया जाएगा ना, तब बोले आपको ये ऑफर जो है वो देना पड़ेगा। अच्छा गाइस, एक बात ना बहुत ध्यान से देखिएगा, क्या बच्चे ना अमेंडमेंट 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 की बातें जो है वो करते हैं, लेकिन अगर मैं फ्रेंकली आपको बताऊं, जैसे मैंने आपसे कहा कि हर बार हर अमेंडमेंट जो ना वो आपके काम का नहीं होता है। कैसे सर? अगर मैं आईजीपी के बारे में बात करूं ना, आपके सिलेबस में ये है ही नहीं, लेकिन अगर मैं सप्लीमेंट के बारे में बात करूंगा ना तो सप्लीमेंट में आपको ये दिया हुआ मिल जाएगा सर। क्यों? क्योंकि जिस टाइम पे आईसीआईसीआई सप्लीमेंट लेके आता है ना, वो क्या देखेगा सर, सेबी का ये रेगुलेशन नया वाला इंट्रोड्यूस किया है, इसमें कुछ तो भी लिखा हुआ है, उठा के चिपका देगा। ये समझा? अगर मैं आईसीडीआर रेगुलेशन की बात करूंगा तो वहां पे आपको इनोवेटर ग्रोथ प्लेटफॉर्म के बारे में कुछ खास इंफॉर्मेशन नहीं दिया हुआ है, खाली ये बताया गया है, एक छोटा सा यहाँ पे पैराग्राफ दिया गया है कि जहां पे स्टार्टअप वाली जो कंपनीज है उनके शेयर्स को लिस्ट किया जाता है उसे आईजीपी का नाम दिया जाएगा। उसके अलावा कुछ नहीं बताया वहां पे, प्रोसेस क्या होगा क्या नहीं होगा कुछ नहीं बताया वहां पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो अमेंडमेंट आपका होगा ये कोई काम का नहीं है। गॉट द पॉइंट? तो ये ध्यान में रखिएगा। बट ठीक है, दिया है तो पढ़ लेते एक बार। क्या कहता है भाई साहब कि अगर आईजीपी प्लेटफॉर्म पे कंपनी के शेयर्स थे तो उस कंपनी के शेयर्स अगर आप एक्वायर करने की बात कर रहे हो, 49% को अगर आप क्रॉस करोगे तो बोले आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, तो बोले आपको यहाँ पे जो ये रहेगा ऑफर जो होगा वो बोले आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। अगर नॉर्मल कंपनी है 25% की लिमिट को जैसे ही बोले आप क्रॉस करने की बात करोगे तो बोले आपको ओपन ऑफर देना पड़ेगा, आप सुमड़ी में शेयर्स लेने की बात वहां पे नहीं कर सकते। अगला पॉइंट, सब्सिक्वेंटली मतलब पहली बार आपको ओपन, ओपन ऑफर जो है वो देना पड़ गया। मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि पहले आपके पास में 24% शेयर्स थे, लेकिन बाद में आपने क्या कहा कि मैंने 26% का ऑफर जो है वो दे दिया। कुल मिला के कितना हो गया भाई साहब? बोले 50% हो गया। अगर आपके पास में पहले से ही 50% शेयर्स हैं और फर्दर, फर्दर आप यहां पे क्या करने की बात कर रहे हैं, एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर 5% से ज्यादा के शेयर्स को लेने की बात अगर आप कर रहे होंगे तो आपको यहां पे फिर से क्या करना पड़ेगा, कंपलसरी ओपन ऑफर जो है वो बोले आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। सर ध्यान रखिएगा कि जहां पे आपको कंपलसरी ओपन ऑफर देना पड़ता है आपको कम से कम 26% of the total voting right का ऑफर जो है वो देना ही है।
इससे ज्यादा देना चाहो तो और भी बढ़िया बात है, लेकिन कम से कम अगर मैं बात यहाँ पे करूँगा तो 26% ऑफ द वोटिंग राइट आपके पास में आ जाए, ऐसा ऑफर जो है वो बोले आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। राइट भाई साहब? बोले ठीक है सर। चलिए अगला पॉइंट यहाँ पे आता है क्या, वॉलेंट्री ओपन ऑफर। ये क्या कहता है सर, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपके पास 25% से कम के शेयर्स हैं तो वॉलेंट्री ओपन ऑफर देने की बात नहीं कर सकते। तो अगर आपके पास में 25% से ज्यादा है, लेकिन जो बोले आपका maximum, sorry maximum permissible non public share holding है, दैट इज कितना 75%, अगर इससे बोले कम है और ऐसे केस में एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर आपने 5% शेयर्स को एक्वायर नहीं किया है, अगर आपने 5% शेयर्स को एक्वायर नहीं किया है तो ओपन ऑफर देना बनता ही नहीं है। फिर भी आपने कहा मेरे को देना है सर, तो दे सकते हो, बट अगर वॉलेंट्री ओपन ऑफर आप दे रहे होंगे तो कम से कम 10% ऑफ द वोटिंग राइट्स का जो ऑफर होगा वो बोले आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। ये आपको यहाँ पे बोला जा रहा है। ये समझ में आया? बोले ठीक है साहब। फिर इसके बाद में एक टॉपिक आपका यहाँ पे आता है, कौन सा, कंडीशनल ऑफर। क्या सर? बोले मैं आज ऑफर दे तो रहा हूँ लेकिन सब्जेक्ट टू कंडीशन है। क्या कंडीशन है? बोले वैसा मैं ऑफर दे रहा हूँ 26% का, लेकिन उसमें से कम से कम 20% जो ना वो बोले एक्वायर होना चाहिए। अगर ये 20% एक्वायर नहीं होता है तो मैं अपने ऑफर को विड्रॉ कर सकता हूं और जो भी पैसा मैंने यहाँ पे डिपॉजिट सिक्योरिटी के तौर पे किया होगा वो पैसा मेरे पास में वापस आ जाना चाहिए और मैं अपने ऑफर को यहाँ पे विड्रॉ कर सकता हूं। ये समझा, इसे कहा जाएगा कंडीशनल ऑफर। फिर इसके बाद में एक और आता है जिसको नाम क्या दिया जाएगा, कॉम्पिटिंग ऑफर। कॉम्पिटिंग ऑफर भाई साहब, कोई कंपनी है जिसके शेयर्स को आप एक्वायर करने के बारे में सोच रहे थे, कोई और बंदा भी दिमाग में लेके बैठा था। गॉट द पॉइंट? जैसे ही उसको ये पता चला कि आपने ओपन ऑफर दिया है, वॉलेंट्री वाला या कंपलसरी वाला, तो आपके कंपटीशन में उस बंदे ने भी क्या कर डाला, ऑफर दे डाला भाई साहब। आपके ऑफर के कंपैरिजन में उसने भी क्या कर दिया, ऑफर जो है वो दे दिया, उसे क्या कहा जाएगा, कॉम्पिटिंग ऑफर का नाम जो है वो दे दिया जाएगा। गॉट द पॉइंट? चलिए सर अगला पॉइंट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या, रेगुलेशन नंबर 29 3, ठीक है, इसको एक बार आप खुद से देख लीजिएगा, जो अभी अपन ने पढ़ा था ना वही वाली चीज जो वो आपको यहाँ पे दी गई है, राइट, कि कब आपको डिस्क्लोजर देना पड़ेगा और कब आपको ओपन ऑफर जो है वो देना पड़ेगा। ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये है आपका सबसे इंपॉर्टेंट वाला पार्ट, जो कि लगभग ये लगा लो कि आपका बचा हुआ जो पूरा चैप्टर है ना उसको यहाँ पे क्या कर देता है, कंप्लीट कर देता है। क्या कहता है भाई साहब ध्यान से, सर अगर मान लीजिए आपकी जो लिमिट है वो क्या हो गई, ट्रिगर हो गई। कब होगी भाई साहब? जब बोले आपने 25% को क्रॉस कर दिया तब आपकी जो लिमिट है वो ट्रिगर हो जाएगी। बोले हाँ। मतलब ये हो गया कि अब आपको ओपन ऑफर देना पड़ेगा। बोले हाँ। सबसे पहले मर्चेंट बैंकर को अपॉइंट करो। क्यों सर? बोले वही एक बंदा है जो कि जानता है शेयर्स को एक्वायर कैसे किया जा सकता है, शेयर्स का अगर आईपीओ लाना है, एफपीओ लाना है, बोनस इश्यू लाना है, राइट इश्यू लाना है, तो क्या-क्या करना पड़ता है, क्या-क्या नहीं करना पड़ता है। ही इज द एक्सपर्ट, उसको अपॉइंट करो।
उसको अपॉइंट करके एक पब्लिक अनाउंसमेंट करवा दो सारे न्यूज़पेपर के अंदर कि भैया हम क्या करने जा रहे हैं, इस कंपनी के शेयर्स को परचेज करने के लिए ओपन ऑफर जो है वो बोले हम देने जा रहे हैं। जिस दिन आपने पब्लिक अनाउंसमेंट किया होगा उसके एक दिन के अंदर अंदर सारी अथॉरिटीज को बता दो और उसी दिन बोले प्रेस रिलीज वगैरह जो वो भी कर दो, बता दो भाई सब देखो हम ऐसा ऐसा करने की बात कर रहे हैं, ताकि पूरे शहर में ढिंडोरा पीट जाए। अदरवाइज शायद कोई शेयर अपना देगा ही नहीं आपको, क्योंकि किसी को पता ही नहीं चला होगा। फिर इसके बाद में सर बोले जिस दिन आपने पब्लिक अनाउंसमेंट दिया था उसके अगले पांच दिन के अंदर अंदर आपको डिटेल्ड पब्लिक स्टेटमेंट जो है वो आपको देना है। पहले आपने अनाउंसमेंट कर दिया मैं शेयर्स एक्वायर करूंगा, कितने रुपए में बताता हूं बोले बाद में, ठीक है। अगले पांच दिन के अंदर सब कैलकुलेशन कर लो भाई साहब, कितने रुपए में शेयर्स को परचेज करोगे, कितने शेयर्स को परचेज करने का ऑफर जो है वो आप यहाँ पे दे रहे हो, वगैरह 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 सब कैलकुलेट कर लो। और वो बोले उसी न्यूज़पेपर में जिसमें पब्लिक अनाउंसमेंट आपने दिया था उसमें बोले आप इसके बारे में क्या कर दीजिएगा, बता दीजिएगा। और फिर क्या कहता है भाई साहब, ये बहुत ध्यान से सर, जिस दिन बोले आपने डिटेल्ड पब्लिक स्टेटमेंट दिया उसके कम से कम दो वर्किंग डेज पहले, यानी कि इस डेट से कम से कम दो दिन पहले, अब वो यहां पे भी हो सकता है, यहां पे भी हो सकता है, यहां पे भी हो सकता है, कभी भी क्या करना होगा आपको, आपको बोले एक अकाउंट ओपन करना पड़ेगा, जिससे ये समझ में आए कि भाई साहब आप सीरियस हो, और उसमें आपको एक डिपॉजिट जो वो देना पड़ेगा, पूरा पैसा डिपॉजिट नहीं करना। तो सब बोले डिपेंड करेगा कि कितना कंसिडरेशन पेबल आ रहा है आपके प्राइस के बेसिस पे, उसका 25% जो है ना वो डिपॉजिट कर देना। लेकिन अगर जो बोले आपका कंसिडरेशन पेबल है वो 500 करोड़ रुपए से ज्यादा का आता है तो 500 करोड़ रुपए के ऊपर का जितना भी है ना उसका 10% डिपॉजिट कर देना, यानी कि 500 करोड़ तक का 25%, उसके ऊपर का जो रहेगा 10%, ठीक है। डिपॉजिट कैसे करेंगे, कैश दे दो। सर कैश तो इतना नहीं है, एक काम करो बैंक को बोलो कि भैया मर्चेंट फेवर के नाम पे, मर्चेंट बैंकर के नाम पे क्या कर दें, जो गारंटी है वो प्रोवाइड कर दें, या फिर अगर आपके पास में फ्रीली ट्रेडेबल सिक्योरिटीज पड़े होंगे ना तो वो डिपॉजिट कर दो, उसका कोई भी कॉम्बिनेशन कर दो। ध्यान रखिएगा कि अगर आप ये दूसरा या तीसरा मेथड यूज करने की बात करते हैं तो कम से कम एक परसेंट ऑफ कंसिडरेशन पेबल जो आपका होगा वो आपको क्या करना पड़ेगा, कैश में डिपॉजिट करना पड़ेगा। गॉट द पॉइंट? और सर कल को जाके जब एक्चुअल में पेमेंट करने की बारी आएगी ना तो यहां से पैसा विड्रॉ कर सकते हैं और उधर का पेमेंट कर सकते हैं। पर हाँ एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आपने जो ये ऑफर दिया था एक्वायर करने का, अगर आपने इसको विड्रॉ करने की कोशिश करी या अगर आपने एसएसटी के रेगुलेशंस को कंप्लाई नहीं किया और कांड अगर आपने यहाँ पे करने की कोशिश करी तो जो यहाँ पे आपने डिपॉजिट किया था ना वो फॉरफिट हो जाएगा। फॉरफिट करने के बाद में जिन लोगों ने शेयर्स के लिए टेंडर किया था उनको दे दिया जाएगा, बाकी पैसा टारगेट कंपनी को दे दिया जाएगा। फिर कुछ पैसा अगर बचता है तो आईपीएफ अकाउंट जो आपका रहेगा वहां पे बोले पैसा डाल दिया जाएगा, राइट। चलिए सर फिर क्या कहता है आगे ध्यान दीजिएगा। सर बोले जब बोले हमने डीपीएस दे दिया, डीपीएस देने के बाद में सबको पता चल गया, इवन कॉम्पिटिटर को भी पता चल गया कि हमने कोई ओपन ऑफर जो वो दिया।
अगर सामने वाला बंदा चाहे तो अगले पंद्रह दिन के अंदर अंदर कॉम्पिटिंग ऑफर जो है वो यहाँ पे दे सकता है मेरे ऑफर के अगेंस्ट में, राइट। वो अपना जो करेगा करता रहेगा, लेकिन यहाँ पे मेरा कंटिन्यू चलेगा क्या कि अगले पांच दिनों के अंदर अंदर ड्राफ्ट लेटर ऑफ ऑफर हम सेबी के पास में भेजेंगे कि सर देखिए इस कंपनी के शेयर होल्डर्स को हम ये लेटर ऑफ ऑफर देने वाले हैं जिसमें इतने प्राइस पे मैं उसके शेयर्स को परचेज करने वाला हूँ, ठीक है। सेबी यहाँ पे क्या करेगा, उसको चेक करेगा। अगर सेबी को कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन लगी तो ऐसे केस में सेबी का रिप्लाई करने का जो टाइम रहेगा ना उसको पांच दिन से और क्या कर दिया जाएगा, बढ़ा दिया जाएगा। अदरवाइज जो सेबी आपका है वो पंद्रह दिन के अंदर क्या कर देगा, बता देगा कि हाँ ठीक है बढ़ो बोले आगे, ठीक है। चलिए तो सर जिस दिन बोले सेबी का कमेंट आएगा उसके अगले सात दिनों के अंदर अंदर जो लेटर ऑफ ऑफर होगा वो आपको क्या करना है, टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स जो रहेंगे उनके पास में भेज देना है सर। और जिस दिन कमेंट आया था उसके बारह दिन के अंदर अंदर आपका जो टेंडरिंग पीरियड रहेगा, टेंडरिंग पीरियड जिस पीरियड में कंपनी के शेयर होल्डर्स आएंगे अपने शेयर्स को आपके पास में टेंडर कर देंगे, बोले लो सर ले लो मेरे शेयर, गॉट द पॉइंट. तो वो पीरियड जो आपका कहलाएगा उसे क्या कहते हैं, टेंडरिंग पीरियड। सर कम से कम दस दिन का रहेगा सर, टेन वर्किंग डेज का जो टेंडरिंग पीरियड है वो आपका यहाँ पे रहेगा, ठीक है। उसके बाद में बंद हो जाएगा और फिर उसके बाद में जिस दिन टेंडरिंग पीरियड आपका क्लोज हो जाता है उसके दस वर्किंग डेज के अंदर अंदर क्या करना होगा, पेमेंट वेमेंट करने की जो फॉर्मेलिटी है वो बोले आपको यहाँ पे पूरी करनी पड़ेगी। लेकिन हाँ एक बात ध्यान से सुनो, क्या अगर मान लो आपने कहा कि यार हमें तो क्या करना है, प्राइस को रिवाइज करना है, मतलब मैं तो सोच रहा था कि डेढ़ सौ रुपये पर शेयर के हिसाब से शेयर्स को ले लूंगा, लेकिन किसी और ने कॉम्पिटिंग ऑफर दे दिया तो मुझे अपवर्ड रिवीजन करना है। ध्यान रखिएगा डाउनवर्ड रिवीजन नहीं कर सकते, अपवर्ड रिवीजन आपको करना है तो आपको यहाँ पे क्या किया, क्या कहा गया है, कम से कम तीन दिन पहले, मतलब जिस दिन आपका टेंडरिंग पीरियड स्टार्ट होगा ना उसके कम से कम तीन दिन पहले आप क्या कर सकते हैं, अपवर्ड रिवीजन जो है वो कर सकते हैं। और अगर आपने ऐसा किया तो दो काम करने पड़ेंगे। पहला काम क्या कि जो आपका डिपॉजिट अमाउंट है उसको भी बढ़ाना पड़ेगा। क्यों? कंसिडरेशन पेबल बढ़ गया ना सर, तो डिपॉजिट का जो अमाउंट होगा परसेंटेज के हिसाब से वो भी बढ़ाना पड़ेगा। और टेंडरिंग पीरियड स्टार्ट होने के एक दिन पहले भी आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा हमने अपवर्ड रिवीजन किया है, पहले आपको डेढ़ सौ रुपये मिलने वाले थे अब एक सौ सत्तर रुपये मिलेंगे, आ जाओ जल्दी जल्दी, ठीक है। चलिए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि सर ओपनिंग डेट के तीन दिन का पीरियड जो रहेगा, इसके पहले के तीन दिन सब शांत होना चाहिए, कोई रिवीजन नहीं होना चाहिए, कुछ भी नहीं होना चाहिए भाई सब सब कुछ शांत रहना चाहिए। इसे कहते हैं क्या, कूलिंग वाला पीरियड। अगर आपको रिवीजन करने का है तो तीन दिन पहले कर लीजिएगा, उसके बाद में आपको रिवीजन करने को नहीं मिलेगा। ये समझ में आया? बोले ठीक है भाई साहब, चलिए बहुत ही बढ़िया। फिर इसके बाद में क्या कहा गया भाई साहब कि जब बोले यहाँ पे पेमेंट करने की बात की जाए तो इसके लिए अलग से फिर से अकाउंट जो है वो ओपन करना पड़ेगा पेमेंट करने के लिए। और जो पैसा बोले यहाँ पे डिपॉजिट के तौर पे रखा हुआ था, इस पैसे का 90% जो आपका होगा वो बोले आप इसमें ट्रांसफर कर सकते हैं। सर बाकी 10% वो बोले जब आपका पूरा सब काम कंप्लीट हो जाएगा ना, उसके बाद में 30 दिन खत्म होने के बाद में फिर वो पैसे को वहां से रिलीज किया जाएगा। सर ध्यान से, नॉर्मली कहा गया कि आपका जो डिपॉजिट किया हुआ सिक्योरिटी अमाउंट था उसको फॉरफिट कर लिया जाएगा अगर आपने एसएसटी के रेगुलेशंस को कंप्लाई नहीं किया तो। लेकिन अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने कहा सब कुछ काम मैं कर रहा हूं, मुझे पेमेंट करने का है, तो यहां से पैसा निकाल लो, या फिर आपने जो ऑफर दिया था वो विड्रॉ कर लिया जिसके पीछे आपके पास में क्या था, जस्टिफाइड कारण था। क्या सर मैंने तो मिनिमम लेवल ऑफ एक्सेप्टेंस की बात की थी, मैंने कहा था कि कम से कम 20% शेयर्स मेरे पास में आने चाहिए, अदरवाइज मैं ऑफर को विड्रॉ कर लूंगा, तो मेरे पास में नहीं आए, स्टैट्यूटरी जस्टिफिकेशन हो गया। गॉट द पॉइंट। तो ऐसे केस में भी आपका जो अमाउंट यहाँ पे होगा वो बोले क्या किया जा सकता है, रिलीज किया जा सकता है। आया भाई समझ आया? यस और नो जल्दी से बता दो मेरे भाई। चलिए सर मुझे प्रोसेस में डेज याद नहीं हो रहे हैं, हाफ मिक्सअप हो जाते हैं। एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड मेरे भाई, ध्यान से, जो भी कहीं पे भी कुछ भी प्रॉब्लम अगर हो रहा होगा, एक ही बात कर बोलने का क्या, एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड। जहां पे भी कंफ्यूजन आया, अभी फिलहाल आपके पास में टाइम नहीं है चीजों को राइट या क्या बोलेंगे रट्टा मारने का या फिर याद करने का, ठीक है। तो ऐसे केस में अगर अपन बात यहां पे करेंगे, सीधा बोल सकते हैं क्या, सीधा बोल सकते हैं क्या, as may be prescribed. Understood point. सब बोले 5 मिनट का ब्रेक मिलेगा क्या? रोहित चंद, रोहित ब्रेक चाहिए तुमको, ले लो, चलो 5 मिनट का ब्रेक भाई साहब, फिर उसके बाद में बायबैक जो है वो करेंगे अपन स्टार्ट। 10:50 हो गए, रेज्यूम है 10:55, ठीक है। 10:55 पे अपन क्या करेंगे, रेज्यूम करेंगे, राइट। चलिए हाँ, क्रीपिंग एक्विजिशन रह गया। यस, क्रीपिंग एक्विजिशन क्या कहता है भाई साहब, अगर आप एक फाइनेंशियल ईयर में जब आपके पास में ऑलरेडी 25% से ज़्यादा का है, तो फाइनेंशियल ईयर में अगर आप सिर्फ 5% का ही एक्विजिशन करते हो ना, उसे क्या कहा जाएगा, क्रीपिंग एक्विजिशन का नाम जो है वो यहाँ पे दिया जाएगा। क्या बात है, गुलाम हसन कादरी मेरे भाई, लव यू टू।
चलिए भाई साहब, तो आ जाइए फटाफट से। Come on everybody, welcome back to all of you, welcome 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 back to all of you. Do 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 do.
चलो भाई साहिब, चलो भाई साहिब, चलो भाई साहिब, so shall we go ahead. सब बोले आईआरसीटीसी का एफपीओ आ रहा है, लेना चाहिए क्या? कुशाग्र मेरे भाई, मैं पेटीएम के शेयर्स लेके बैठा हूँ, एलआईसी के शेयर्स लेके बैठा हूँ, ठीक है। डू यू थिंक कि उसके बाद में तुमको मुझसे एडवाइस लेना चाहिए कि कौन सी कंपनी का एफपीओ अगर आ रहा है तो मुझे उसके शेयर्स लेने चाहिए कि नहीं लेने चाहिए? टू बी वेरी फ्रैंक, मैं भले फ़िलहाल सदमे में हूँ, तो बेहतर रहेगा कि मुझसे ना पूछा जाए कि कौन सी कंपनी के शेयर्स लेने चाहिए, कौन सी के नहीं लेने चाहिए, ठीक है। चलिए ओके भाई साहिब, ओके भाई साहिब, आ जाएँगे सभी के सभी लोगों फटाफट से। Let us move ahead, बात करते हैं किसके बारे में, बायबैक के बारे में। सर बायबैक के बारे में वैसे जो बातें हैं वो कंपनी लॉ में अपन ने अच्छे से करी हुई है, लेकिन फिर भी <clears throat> दोनों टाइप की कंपनीज के शेयर्स का बायबैक हो सकता है, लिस्टेड वाली रही तो भी और अनलिस्टेड वाली रही तो भी। अनलिस्टेड वाली अगर है तो फिर सिर्फ और सिर्फ आपको कंपनीज एक्ट 2013 जो है और उसके जो रेगुलेशन है वो बोले आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कंप्लाई करना पड़ेगा। एक मिनट, चलो ये समझा, बोले ठीक है सब। तो क्या कहा गया, कहा गया कि अगर आपकी कंपनी अनलिस्टेड वाली है तो ऐसे केस में सिर्फ और सिर्फ कंपनी एक्ट 2013 और जो उसके रूल बनाए गए होंगे वो बोले आपको यहाँ पे फॉलो करने हैं। लेकिन अगर आपकी जो कंपनी है वो लिस्टेड वाली कंपनी है तो ऐसे केस में जो आपके सेक्शन है वो तो आपको फॉलो करने ही करने, लेकिन इसके अलावा जो बोले आपके यहाँ पे क्या है रेगुलेशन है, जिसका नाम क्या है सीबी का बायबैक ऑफ सिक्योरिटीज रेगुलेशन 2018 वाले, वो बोले आपको यहाँ पे क्या करने पड़ेंगे, फॉलो करने पड़ेंगे, ठीक है। वैसा बोले ठीक है सर। सर यहाँ पे बहुत ध्यान से ये सारी बातें मैं यहाँ पे रिपीट नहीं करवा रहा हूँ, द रीजन बीइंग कि ये बातें जो वो अपन ने ऑलरेडी यहाँ पे पढ़ी हुई है कंपनी लॉ के अंदर, कल या परसों का जो मैराथन था उसी में अपन ने किया हुआ है, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे, सीधा यहाँ से बढ़ते हैं और कहाँ पे जाके बात करेंगे भाई साहब, ये वाले पॉइंट पे आके बात जो है वो अपन यहाँ पे करेंगे। क्या सब बोले जैसा आपने टेक ओवर में पढ़ा था ना, कॉपी पेस्ट वैसे का वैसा आपको यहाँ पे भी दिया हो गया। क्या कहा गया भाई साहब कि जिस दिन आपने सोचा कि आपको बायबैक करना है तो आपने क्वांटम के हिसाब से या तो बी आर पास किया होगा या तो एस आर पास किया होगा, ठीक है। वो करने के बाद में आपको कहा गया कि अगले दो दिनों के अंदर अंदर आपको सेबी या स्टॉक एक्सचेंज को बताना पड़ेगा कि हमने बायबैक करने का डिसाइड किया। अगर आपने एस आर पास किया होगा तो सात दिन के अंदर आपको सेबी या स्टॉक एक्सचेंज को बताना पड़ेगा कि हमें क्या करना है, बायबैक जो है वो करना है। फिर उसके बाद में सबसे पहला काम क्या करेंगे, मर्चेंट बैंकर को अपॉइंट करेंगे। और फिर उसके बाद में क्या कहा गया कि जिस दिन आपने बी आर पास किया था उसके दो वर्किंग डेज के अंदर अंदर आपको पब्लिक अनाउंसमेंट जो है वो करनी है। कौन से न्यूज़पेपर के अंदर सर, इंग्लिश वाले में, हिंदी वाले में और रीजनल वाले में। सर टेक ओवर के टाइम पे भी किया था, बोले यस सर एकदम सही वाली बात है। फिर क्या कहा गया कि अगले फाइव वर्किंग डेज के अंदर अंदर ड्राफ्ट लेटर ऑफ ऑफर जो आपका होगा वो आप सेबी के पास में भेज देंगे और साथ में आप डिक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी जो वो भी फाइल कर देंगे। ये बताते हुए कि सर हमारा बायबैक करने का पर्पस ये नहीं है कि हमारी कंपनी इंसॉल्वेंट हो गई है और हम यहाँ पे क्रेडिटर्स के साथ में फ्रॉड करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये पर्पस हमारा नहीं है।
इसके लिए आप ड्राफ्ट लेटर ऑफ ऑफर जो सेबी के पास में भेज देंगे। हालांकि अगर सेबी को कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो सेबी का जो कमेंट करने का पीरियड रहेगा वो और सात दिन से बढ़ जाएगा। मतलब वैसे भी सात दिन का टाइम पीरियड उसके पास में था, और सात दिन का टाइम पीरियड जो होगा वो बोले सेबी को यहाँ पे मिल जाएगा। और जिस दिन सेबी का जो कमेंट है वो कंपनी के पास में आएगा, उसके अगले पांच वर्किंग डेज के अंदर अंदर जो लेटर ऑफ ऑफर आपका होगा वो, और जो बोले टेंडर फॉर्म जो आपका रहेगा वो बोले क्या कर दिया जाएगा, शेयर होल्डर्स को भेज दिया जाएगा, ठीक है, उनके एड्रेस पे, ताकि वो लोग क्या कर पाएंगे, शेयर्स के लिए यहाँ पे रजिस्टर जो कर पाएंगे कि भाई साहब हमें अपने शेयर्स का बायबैक जो है वो यहाँ पे करवाने का है, ठीक है। फिर क्या कहते हैं भाई साहब कि अगले फाइव वर्किंग डेज के अंदर अंदर, मतलब जिस दिन आपने लेटर ऑफ ऑफर दिया था उसके अगले पांच वर्किंग डेज के अंदर अंदर जो टेंडरिंग पीरियड आपका होगा वो बोले यहाँ पे क्या हो जाना चाहिए, स्टार्ट हो जाना चाहिए। There should be opening of what, opening of the tendering period. Got the point, ठीक है। सर एक बात और ध्यान रखिएगा कि जिस दिन बोला आपका टेंडरिंग पीरियड ओपन होगा ना, उस दिन या उसके भी पहले आपको फिर से क्या करना पड़ेगा, एस्क्रो अकाउंट ओपन करना पड़ेगा। लेकिन ध्यान से टेक ओवर के केस में पाँच सौ करोड़ का हिसाब किताब दिया गया था, यहाँ पे सौ करोड़ का हिसाब किताब दिया है। सर हमारी कंपनी है यार, हमारे ही कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं, बाहर वाला बंदा नहीं है। बाहर वाले बंदे पे भरोसा करने में पाँच सौ करोड़ की बात की जा सकती है, लेकिन यहाँ पे सौ करोड़ पे भी कहा गया। क्या कहा गया भाई साहब कि सौ करोड़ रुपए का अगर आपका कंसिडरेशन पेबल आता है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास का डिपॉजिट जो होगा वो बोले आपको करना होगा। लेकिन अगर जो बोले आपका कंसिडरेशन पेबल है वो सौ करोड़ से भी ज्यादा का आया तो ऐसे केस में आपको दस परसेंट का ही जो डिपॉजिट है वो बोले आपको यहाँ पे करना पड़ेगा, डोंट वरी एट ऑल, ठीक है। चलिए सर, तो यहाँ पे ये बहुत ध्यान से देखिएगा क्या कि सर जो डिपॉजिट आपको करना है, जैसे आपने टेक ओवर में पढ़ा था ना वैसे का वैसे कॉपी पेस्ट। हालांकि ध्यान दीजिएगा कि जो अमाउंट आपने यहाँ पे डिपॉजिट किया था ये अमाउंट फॉरफिट भी किया जा सकता है सेबी के द्वारा and may be distributed among the share holders जिन्होंने शेयर्स टेंडर किए होंगे वहां पे, और बाकी जो पैसा आपका होगा वो आईईपीएफ में डाल दिया जाएगा। अगर बायबैक करते टाइम पे आपने जो रेगुलेशन है उनको कंप्लाई नहीं किया या फिर झूठ बोलकर अगर आपने बायबैक जो वो करने की कोशिश करी होगी तो। फिर इसके बाद में भाई साहब टेन वर्किंग डेज का आपका टेंडरिंग पीरियड जो वो रहेगा, और फिर उसके बाद में आपका जो टेंडरिंग पीरियड है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। और जिस दिन आपका टेंडरिंग पीरियड क्लोज होगा उसके अगले सात वर्किंग डेज के अंदर अंदर सारे के सारे जो शेयर होल्डर्स हैं उनको क्या करना पड़ेगा, पेमेंट जो है वो करना पड़ेगा। और उसके लिए पहले आप क्या करेंगे, वेरिफिकेशन वगैरह जो वो कर लेंगे कि हाँ भाई साहब सही बंदे ने यहाँ पे अपने शेयर्स को टेंडर किया है वगैरह वगैरह। सर फिर इसके बाद में अगले सात दिन के अंदर अंदर आपको क्या करना होगा, जो सारे के सारे शेयर्स हैं जिनको आपने बायबैक किया होगा उनको फिजिकली आपको क्या करना पड़ेगा, डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। अगला पॉइंट सर, आपके शेयर्स को बायबैक करने के लिए और भी मेथड होते हैं। दूसरा मेथड आपका होता है क्या कि ओपन मार्केट से शेयर्स को बायबैक करना, जिसमें एक आपका होता है बुक बिल्डिंग मेथड, तो दूसरा आपका यहाँ पे आ जाता है कौन सा, स्टॉक मार्केट से जो फिजिकल वाले शेयर्स आपके हैं उन शेयर्स को बायबैक करना, ठीक है। सर फिजिकल वाले शेयर्स को बायबैक करने की बात अगर अपन यहाँ पे करेंगे तो कहा गया कि बीआर और एसआर जिस दिन आपने पास किया होगा उसके सात दिन के अंदर अंदर आपको पब्लिक अनाउंसमेंट करना होगा, और उसके सात दिन के अंदर अंदर आपका जो बायबैक का ऑफर रहेगा वो क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। जो बायबैक का ऑफर आपका एक बार स्टार्ट होगा वो कम से कम छह, सॉरी मैक्सिमम मैक्सिमम छह महीने के लिए वहाँ पे चालू रहेगा और ये छह महीने के अंदर कंपनी जो है वो डेली बेसिस पे क्या करेगी, डेली बेसिस पे शेयर्स को एक्सेप्ट करेगी, पैसा वहाँ पे हैंड टू हैंड दे देगी और दिन भर में कितने शेयर्स को उन्होंने बायबैक किया होगा उसके बारे में पूरा जो रिजल्ट रहेगा वो बोले आप स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पर और कंपनी की जो वेबसाइट आपकी रहेगी उसके ऊपर बोले आप क्या कर दोगे, अपलोड कर दोगे। और साथ ही साथ में जो आपका स्टॉक एक्सचेंज रहेगा वो भी बोले इसको क्या कर देगा, अपलोड कर देगा। अंडरस्टूड द पॉइंट. चलिए, तो ऐसा यहाँ पे आपको दिया गया है। अगला पॉइंट आता है भाई साहब क्या, buyback through the book building method. Sir इसमें भी लगभग सेम बात जो है वो आपको दी गई है, एक बार इसको आप क्या करेंगे यहाँ पे गो थ्रू जो है वो कर लीजिएगा, राइट। चलिए अगला पॉइंट यहाँ पे आता है भाई साहब कौन से वाला, डीलिस्टिंग वाला, procedure of the delisting of all the from all the stock exchange. भाई साहेब ये जो आपका रेगुलेशन है कौन सा, डीलिस्टिंग रेगुलेशन कौन से वाला, 2021 वाला। बहुत ध्यान से क्या कहा गया, अगर बोले सारे के सारे स्टॉक एक्सचेंजेस से आप डिलिस्ट करने की बात कर देते हो, इसका मतलब ये हुआ कि उसके बाद में जो आपकी कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं उनके पास में ये ऑप्शन ही नहीं रहेगा कि वो अपने शेयर्स को कहीं पे भी जाके बेच सकते हैं, राइट। बोले हाँ सर। तो ऐसे केस में क्या करना पड़ेगा, उनको एग्जिट ऑफर देना पड़ेगा। सर अगर आप कंपनी के शेयर्स को बायबैक कर रहे थे वैसे ही ऑफर आपको यहाँ पे भी देना पड़ेगा, exit offer. Got the point. तो क्या कहा गया, सबसे पहली बात एक्वायरर जो है वो बीआर पास करेगा। अगर मान लो टेक ओवर किया जा रहा है, अच्छा हाँ टेक ओवर करने के भी दो तरीके हैं। क्या आपने कहा कि मैं टेक ओवर तो करना चाहता हूं लेकिन मैं चाहता हूं कि कंपनी के शेयर जो है वो क्या रहे, लिस्टेड रहे, तो आपको खाली एसएसटी फॉलो करना पड़ेगा। लेकिन आपने कहा मैं टेक ओवर करना चाहता हूं और टेक ओवर करते टाइम पे मैं ये भी ध्यान देना चाहता हूं क्या कि पूरे के पूरे शेयर्स 100%, 90%, 80% मेरे पास में आ जाए। मेरे को कंपनी को लिस्टेड रखना ही नहीं है भाई साहब, मैं तो डिलिस्ट करवाना चाहता हूं कंपनी को, जनता के पास में शेयर नहीं चाहिए, पूरा कंट्रोल मेरे पास में चाहिए। गॉट द पॉइंट. तो कहा गया कि एक्वायरर जो आपका रहेगा वो यहाँ पे मर्चेंट बैंकर को अपॉइंट करेगा, फिर उसके बाद में <clears throat> फिर उसके बाद में रिवर्स आईपीओ जो है उसको बोले यहाँ पे क्या करेगा, अनाउंस करेगा। भैया जैसे आपने बुक बिल्डिंग प्रोसेस से आईपीओ लेके आया था, यहाँ पे क्या करेंगे, वापस लेने की बात करेंगे, राइट। ठीक है साहब, इसके बारे में टारगेट कंपनी को बता देगा, ठीक है, और उसका कंटेंट वगैरह जो होगा, रीजन वगैरह जो होगा, और क्या बोलेंगे इसको, जो भी अंडरटेकिंग वगैरह जो है वो बोले सब यहाँ पे आप उसको बता देगा। फिर इसके बाद में अगले 21 डेज के अंदर अंदर जो आपका टारगेट कंपनी है उसके यहाँ पे बोर्ड रेजोल्यूशन जो है वो पास किया जाएगा। लेकिन बीआर पास करने के पहले टारगेट कंपनी जो है वो क्या करेगा, एक पीयर कंपनी सेक्रेटरी जो उसको, उसको अपॉइंट करेगा to do the due diligence, और वो अपना जो रिपोर्ट है वो क्या करेगा, बोर्ड के पास में वापस से सबमिट कर देगा। सर किस बात का डिलीजेंस भाई साहब, कि सामने वाला बंदा जो यहाँ पे ये ऑफर दे रहा है, क्या ये ऑफर सही है, <clears throat> क्या हमारी कंपनी की जो शेयर्स की वैल्यू वगैरह है या जो भी कंपनी में शेयर होल्डर्स वगैरह हैं, क्या वो बोले प्रॉपर तरीके से है कि नहीं है, उसका बोले अपने को यहाँ पे क्या करवा लेना पड़ेगा, ड्यू डिलीजेंस जो है वो बोले करवा लेना पड़ेगा। और सब बोले जिस दिन बोले टारगेट कंपनी में बीआर पास हुआ होगा उसके अगले 45 डेज के अंदर अंदर जो बोले टारगेट कंपनी आपकी होगी उसका एसआर जो है वो पास करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि एसआर का मतलब यहाँ पे 3/4 नहीं है, यहाँ पे क्या है, 2 टाइम्स इन फेवर।
मतलब मतलब ये कि यहाँ पे टू थर्ड का जो रेशियो है वो भी बोले अगर आपका पूरा हो गया तो चलेगा, यहाँ पे थ्री फोर्थ का जो रेशियो है ये बोले पूरा करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। सर टू थर्ड का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, sixty six percent. Got the point. चलिए सर, जिस दिन एसआर पास किया होगा उसके बोले अगले पंद्रह वर्किंग डेज के अंदर अंदर आपको क्या करना होगा, स्टॉक एक्सचेंज से अप्रूवल जो है वो बोले आपको लेना पड़ेगा। और विद इन सात दिन आपको क्या करना होगा, वापस से सेम पॉइंट भाई साहब, एस्क्रो अकाउंट को ओपन कीजिएगा, जितना भी कंसिडरेशन आपका पेबल है, यहाँ पे अभी पाँच सौ हज़ार का कोई बोले यहाँ पे बाइफिकेशन नहीं है, क्या कहा, जितना भी कंसिडरेशन आपका पेबल होगा उसको 25% जो है वो आपको सिक्योरिटी के तौर पे डिपॉजिट करना पड़ेगा। एंड बाकी बचा हुआ जो 75% होगा, जब बोले आप डिटेल्ड पब्लिक अनाउंसमेंट करोगे आखिरी में जाके, उसके पहले पहले आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा ताकि ये पैसा आप बोले क्या कर पाओ, लोगों को वापस कर पाओ। ठीक है, चलिए सब बोले कंसिडरेशन पेबल, सर ये कैसे डिसाइड करेंगे कि कितना पैसा पे करने का है, तो कहा गया इसको डिसाइड करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, या तो बोले फ्लोर प्राइस के बेसिस पे डाल दीजिएगा। मतलब अगर आपने कहा कि मैं बुक बिल्डिंग मेथड यूज करने वाला हूं और आपने कहा कि कम से कम इतना प्राइस रहेगा, ठीक है, या तो उसके प्राइस पर, और या फिर अगर आपने कोई इंडिकेटिव प्राइस वहां पे बताया होगा कि इससे ज्यादा मैं इतने पे भी कर सकता हूं, तो उसका भी परसेंटेज जो है वो बोले डाला जा सकता है। That is the number of shares outstanding multiply by या तो ये और या तो ये, whichever is higher, floor price और या फिर indicative price whichever is higher. ठीक है, चलिए सर, फिर क्या कहता है भाई साहब कि यहाँ पे आपको एज अ कैश या फिर बैंक गारंटी के तौर पे पैसा जो है वो यहाँ पे डिपॉजिट करना है। अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल डीलिस्टिंग आपका फेल हो जाता है तो 99% ऑफ द अमाउंट आपको वापस मिल जाएगा इमीडिएटली, और बाकी जो 1% आपका होगा ये बोले क्या होगा, post return of the shares. जैसे आप सामने वाले लोगों का जो शेयर्स है वो वापस कर दोगे, उसके बाद में जो बचा हुआ 1% होगा ये बोले आपको वापस कर दिया जाएगा। ठीक है, चलिए सर, जिस दिन स्टॉक एक्सचेंज का अप्रूवल आ गया उसके एक दिन के अंदर अंदर आपको क्या करने का है, डिटेल्ड पब्लिक अनाउंसमेंट जो है वो कर देने का है सारे के सारे न्यूज़पेपर के अंदर, सारी इंफॉर्मेशन जो है वो बता दोगे, स्पेसिफिक डेट वगैरह जो है वो बोले आप यहाँ पे बता दोगे। ठीक है, और उसके अगले दो वर्किंग डेज के अंदर अंदर शेयर होल्डर्स को जो लेटर ऑफ ऑफर आपका होगा वो बोले यहाँ पे दे दिया जाएगा। और जिस दिन आपने डिटेल पब्लिक अनाउंसमेंट किया था उसके सात दिन के अंदर अंदर जो आपका बिडिंग पीरियड है वो स्टार्ट हो जाएगा। सर बिडिंग पीरियड में क्या होगा, सर बोले जो बायबैक के केस में टेंडरिंग पीरियड में हुआ था वही बिडिंग पीरियड में होगा। क्या कि लोग अपने शेयर्स ला ला के यहाँ पे आपको दे देंगे, और ये जो बिडिंग पीरियड आपका होगा ये फाइव वर्किंग डेज तक का रहने वाला है, जो कि स्टॉक एक्सचेंज के मैकेनिज्म के थ्रू होगा। गॉट द पॉइंट. लोग अपने शेयर्स यहाँ पे लाके देंगे, फिर क्लोजिंग ऑफ बिडिंग पीरियड जब आपका हो जाएगा तो अगले दो दिन के अंदर अंदर आपका जो मर्चेंट बैंकर है वो रिजल्ट को अनाउंस कर देगा कि क्या कि डिलिस्टिंग करवाने के लिए जितने शेयर्स हमारे पास में आने चाहिए थे उतने जो शेयर्स हैं वो बोले हमारे पास में आ गए, और या फिर बोले वो हमारे पास में नहीं आए हैं।
अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब? बोले ठीक है सर। चलिए sir, delisting process with the exit opportunity की बात अगर यहाँ पे करी जाए तो क्या कहा गया कि टारगेट कंपनी या फिर एक्वायरर, दोनों को ही बोल दिया गया। अगर मान लीजिए जो आपकी कंपनी है वो कहती है सर हमको खुद को यहाँ पे ये करना है कि अब जनता के पास में शेयर्स नहीं रहने चाहिए, हमें क्लोजली हेल्ड यहाँ पे रखने का है, और ये तो फिर एक्वायरर जो टारगेट कंपनी के शेयर्स को एक्वायर कर रहा है वो बोलता है कि भैया मेरे को ही पूरा कंट्रोल चाहिए, तो वो क्या करेंगे, अपने मर्चेंट बैंकर को अपॉइंट करेंगे as manager to the offer, ठीक है। फिर इसके बाद में इनिशियल पब्लिक अनाउंसमेंट जो है वो किया जाएगा। आईपीए का मतलब यहाँ पे क्या है, initial public announcement, got the point. और इसकी जो एक कॉपी अगर एक्वायरर ने यहाँ पे ये काम किया होगा तो इसकी एक कॉपी जो है वो क्या की जाएगी, टारगेट कंपनी को भी दे दी जाएगी, राइट, ठीक है साहब। फिर इसके बाद में जो आईपीए है वो स्टॉक एक्सचेंज को भी दे दिया जाएगा, जो कि क्या करेगा, पब्लिक को ये इंफॉर्मेशन डेजिग्नेट कर देगा। फिर आईपीए जिस दिन किया गया होगा उसके 21 डेज के अंदर अंदर टारगेट कंपनी में बीआर पास किया जाएगा, ठीक है। चलिए, now before passing the BR company shall appoint a peer review PCS to get the due diligence certificate on the basis of dealing in the shares in last 2 years by any of them. Same वाला फंडा जो अभी अपन ने पढ़ रहे थे वही वाली चीज यहाँ पे आपकी वापस है, ठीक है। फिर क्या कहता है भाई साहब कि जिस दिन बोले आपका यहाँ पे टारगेट कंपनी का बीआर पास किया होगा उसके बाद में जो चीज है वो आपको यहाँ पे वापस से भेजनी पड़ेगी सेम पॉइंट में, ठीक है। और अगले 45 डेज के अंदर अंदर आपको क्या करना होगा, टारगेट कंपनी के मेंबर्स का रेजोल्यूशन पास करना होगा कि क्या वो ये डिलिस्टिंग ऑफर में आपका साथ देना चाहते हैं क्या। ये भी वापस से सेम पॉइंट आ गया क्या, 66% वोट जो है वो बोले आपके कंसेंट में आने चाहिए, ठीक है। अगले विद इन 15 वर्किंग डेज delisting application जो होगा वो बोले आप कहाँ पे दे दोगे, स्टॉक एक्सचेंज में दे दोगे। ये यहाँ पे अगले वाला पॉइंट आया भाई साहब, क्या आपकी कंपनी में एग्जिट ऑफर जो है वो सक्सेसफुल हो गया, मर्चेंट बैंकर ने जो यहाँ पे रिजल्ट था वो यहाँ पे क्या कर दिया, अनाउंस कर दिया। अब इसके बाद में अगले वाला पॉइंट क्या, आपको स्टॉक एक्सचेंज के पास में अगले 15 दिन के अंदर अंदर क्या करना पड़ेगा, अप्लाई करना पड़ेगा। स्टॉक एक्सचेंज कंफर्म करेगा और उसके 15 दिन के अंदर अंदर ऑर्डर पास कर देगा किस चीज का, डीलिस्टिंग का। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब? बोले ठीक है सर। चलिए ये एक बार आप देख लीजिएगा, यहाँ पे सेम पॉइंट है जैसा आपने पहले पढ़ा था। अगला पॉइंट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, स्पेसिफाइड डेट हो गया, within 2 working days letter of offer हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अगले 2 घंटे के अंदर अंदर जो रिजल्ट आपका होगा वो अनाउंस कर दिया जाएगा। Same day return the share to the public share holder, अगर मिनिमम शेयर होल्डिंग रिक्वायर्ड जो है वो यहाँ पे पूरी नहीं होती है तो। फिर इसके बाद में सर बोले अगर जो आपका ये ऑफर था ये रिजेक्ट हो जाता है तो शेयर्स को रिटर्न कर दीजिएगा, अगर सक्सेसफुल हो जाता है तो पेमेंट जो है वो बोले आपको यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। पेमेंट करते टाइम पे क्या कहा गया, when the offer completion, sorry when after the completion of the offer share holding of the acquirer becomes 90% except the share outstanding, मतलब जो शेयर्स बोले मैं ले नहीं सकता था उनको छोड़ के अगर बाकी 90% शेयर्स मेरे पास में आ गए हैं तो मान लिया जाएगा सक्सेसफुल हो चुका है, तो बाकी लोगों को पेमेंट वगैरह जो वो यहाँ पे कर दिया जाएगा। फिर क्या कहता है वैसा, दो वर्किंग डेज में, जिस दिन बोले आपका बिडिंग पीरियड जो है वो क्लोज हुआ था, उसके दो वर्किंग डेज में पब्लिक अनाउंसमेंट जो है वो यहाँ पे करनी है विद द डिस्कवर्ड प्राइस, और सेम डे आपको रिटर्न फाइल सॉरी रिटर्न करना पड़ेगा शेयर्स को if the discovered price is not accepted by the acquirer. So आपने बोले यहाँ पे क्या किया था, एक तो बोले फ्लोर प्राइस बताया, दूसरा आपने इंडिकेटिव प्राइस जो है वो बता दिया। आपने कहा भाई साहब सौ रुपए का फ्लोर प्राइस है, लेकिन फिर भी मैं एक सौ बीस रुपए देने को तैयार हूँ। पर जो बोले आपने लोगों को कहा था कि तुम लोग बिडिंग करो, तुम बताओ बोले कितने रुपए में मेरे को शेयर्स को वापस लेना चाहिए, तो उन्होंने कहा भाई साहब डेढ़ सौ रुपए पे लेना चाहिए। अगर एक्वायरर बोलता पागल वागल हो गए हो क्या, 120 तक देने को तैयार हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तुम डेढ़ सौ बोल रहे हो, मैं नहीं दे रहा। तो अगर आप यहाँ पे इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो, क्या करना पड़ेगा, शेयर्स बोले आपको यहाँ पे वापस करने पड़ेंगे। दूसरा, अगर जो बोले आपका ऑफर है वो सक्सेसफुल हो जाता है, आपको वापस से पेमेंट जो वो यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है, within five working days if the discovered price is greater than this, otherwise as per the stock exchange settlement mechanism in case of the delay in the payment, तो आपको ब्याज जो वो पे करना पड़ सकता है टेन परसेंट पर एनम के हिसाब से, ठीक है। सर पेमेंट करने के अगले फाइव डेज के अंदर अंदर जो कंपनी आपकी होगी उसको फाइनल डीलिस्टिंग एप्लीकेशन जो स्टॉक एक्सचेंज के पास में देना पड़ेगा, और अगले पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपकी कंपनी को डीलिस्ट करने का ऑर्डर जो है वो बोले यहाँ पे क्या कर दिया जाएगा, पास कर दिया जाएगा। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब? बोले ठीक है सर। अगला जो यहाँ पे आपका टॉपिक आता है, नाम क्या है, नाम है बोले भाई साहब सेबी का share based employees benefit and sweat equity वाले जो शेयर्स हैं उनका रेगुलेशन, जो कि कब का है भाई साहब, 2021 का। सर अगर मैं ये रेगुलेशन के हिसाब से बात करूंगा तो कहा गया कि इस स्कीम के हिसाब से आपके बोले पांच स्कीम और एक बोले आपका यहाँ पे कौन सा share, sorry sweat equity share वाले जो स्कीम है वो, ठीक है, इनके लिए यहाँ पे एक रेगुलेशन जो है वो बोले आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, जिसके बारे में अपने को बात जो है वो यहाँ पे करने की है। तो ये बहुत ध्यान से सुनिएगा भाई साहब, नहीं sorry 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 sorry, ये म्यूचुअल फंड वाला फंड है, ना कि शेयर बेस्ड एम्प्लॉयज वाला। ट्रस्ट वर्ड देखा तो मैं सीधा, अ, इस पर चला गया। ये ध्यान से भाई साहब। अगला टॉपिक जो आपका है वो कौन से वाला है, म्यूचुअल फंड वाला। सर म्यूचुअल फंड वाले की बात अगर मैं करूंगा तो सीधा ये वाले पॉइंट पे आएंगे। क्या सर, अगर मान लीजिए कोई ऐसी कंपनी है, कोई ऐसा बंदा है जिसको ऐसा लगता है कि उसे बोले एक म्यूचुअल फंड का ट्रस्ट जो है वो स्टार्ट करना चाहिए, तो वो क्या करेगा, म्यूचुअल फंड का काम स्टार्ट करने के लिए एक ट्रस्ट जो है उसको बोले स्टार्ट करेगा। जो बंदा ट्रस्ट को स्टार्ट करता है उसे स्पॉन्सर का नाम जो है वो यहाँ पे दिया जाएगा। स्पॉन्सर वो बंदा होता है जो कि इनिशिएट करता है to establish the mutual fund trust and appoint the trustee of the mutual fund. Sir trust जब अपॉइंट यहाँ पे किया जाएगा तो उसके ट्रस्टी यहाँ पे अपॉइंट किए जाएंगे, बोले हाँ सर। और इसके हिसाब से एक म्यूचुअल फंड स्कीम जो आपकी होगी उसको बोले यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा। सर ये स्कीम के तहत बता दिया जाएगा कि हम कितना पैसा जो है वो रेज, रेज करने वाले हैं, और इसके लिए जो बोले आपके लोग रहेंगे इनको यहाँ पे एक ऑफर डॉक्यूमेंट जो वो दिया जाएगा, उसके बदले उनसे जो पैसा रहेगा वो लिया जाएगा और बदले में उनको यूनिट जो है वो दे दिए जाएंगे।
राइट सर इन्हें कहा जाएगा unit holder. Sir unit holder वो लोग रहेंगे जो कि बोले आपके नेचुरल पर्सन भी हो सकते हैं, आर्टिफिशियल पर्सन भी हो सकते हैं, जो कि म्यूचुअल फंड स्कीम के अंदर अपना पैसा लगाते हैं और बदले में जो म्यूचुअल फंड के यूनिट्स रहेंगे, जिनका नॉर्मली जो नेट एसेट वैल्यू स्टार्टिंग का होता है वो कितने रुपए का होता है, दस रुपए का रहता है। तो वो बोले ये क्या कर लेंगे, एक्वायर कर लेंगे। गॉट द पॉइंट, ठीक है सर। फिर इसके बाद में क्या होगा कि जो पैसा यहाँ पे रेस किया गया, जो पैसा यहाँ पे रेस किया गया उसे नाम दिया जाता है क्या, asset under management. Got the point. या फिर आप उसको म्यूचुअल फंड स्कीम का क्या कह सकते हैं, एसेट का नाम जो है वो यहाँ पे दे सकते हैं। सर इस पर्टिकुलर पैसे को, इस पर्टिकुलर एसेट को क्या करने का, सिक्योरिटी मार्केट में इन्वेस्ट करने का है, जो कि बोले इक्विटी शेयर्स में भी किया जा सकता है, डेप्ट वाली सिक्योरिटीज में भी किया जा सकता है, या बाकी और जगह पे भी इन्वेस्टमेंट जो है वो किया जा सकता है। लेकिन ये करने के लिए बाकायदा एक कंपनी को अपॉइंट किया जाएगा जिसका नाम क्या होगा, एएमसी, एसेट मैनेजमेंट कंपनी, और उस कंपनी का एक बंदा रहेगा जिसका नाम क्या होगा, फंड मैनेजर। सर ये फंड मैनेजर कौन होता है, ये एक्सपर्ट होता है सर। ये ऐसा बंदा होता है जो कि सिक्योरिटीज मार्केट में बहुत पहले टाइम से काम जो है वो कर रहा है, उसको ये पता है, वो स्टडी करते रहता है कि कौन सी कंपनी के जो शेयर्स हैं वो आगे अच्छा परफॉर्म करेंगे on the basis of the performance of the company वगैरह वगैरह। और ये क्या करेगा, ये बोले आपके फंड का जो ये पैसा रहेगा ना, इसको किसी एक कंपनी में नहीं लगाते हुए जो अलग-अलग कंपनीज आपके रहेंगे ना, उन कंपनीज में इस पैसे को यहाँ पे क्या करने वाला है, इन्वेस्ट करने वाला है। उन कंपनीज में इस पैसे को इन्वेस्ट करने वाला है। और ध्यान से भाई साहब, जैसे जैसे यहाँ पे इनकी वैल्यूज बढ़ेगी वैसे वैसे आपके फंड की वैल्यू जो है वो यहाँ पे बढ़ेगी, और उसके बेसिस पे जो यूनिट आपका होगा उसका जो नेट एसेट वैल्यू होगा वो भी बोले यहाँ पे आपका क्या होगा, इंक्रीज जो है वो बोले आपका होते जाएगा। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोले ठीक है भाई साहब, बहुत ही बढ़िया। चलिए फिर इसके बाद में अगला टॉपिक, अगर मैं सीधे चार्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूंगा तो आपका आ जाता है कौन से वाला, कैपिटल मार्केट वाला। ठीक है, चलिए भाई साहब क्या बोलता है, कैपिटल मार्केट दो टाइप का होता है भाई साहब, एक आपका प्राइमरी वाला, दूसरा आपका कौन सा, सेकेंडरी वाला। प्राइमरी वाला मार्केट जहां पे सर कंपनी पैसा रेज करती है और कंपनी इसके लिए अपने शेयर्स को या सिक्योरिटीज को इशू करती है। प्राइमरी मार्केट जो होता है उसमें दो टाइप से पैसा रेज किया जा सकता है, पहला पब्लिक से और दूसरा बोले प्राइवेट से। ये पहली बात कर चुके हैं। पब्लिक से पैसा रेज करना आईपीओ हो सकता है, एफपीओ हो सकता है। आईपीओ या एफपीओ दोनों में ही बोले फ्रेश इशू भी हो सकता है या फिर ऑफर फॉर सेल जो वो भी आपका हो सकता है। सेकेंडरी मार्केट जहां पे स्टॉक एक्सचेंज आपका होता है, जहां पे जो आपके शेयर्स ऑलरेडी कंपनी के द्वारा इशू किए जा चुके हैं, जिनके पास में वो शेयर्स हैं, वो लोग अगर इस मार्केट से बाहर आना चाहते हैं, वो लोग अगर कंपनी के शेयर्स को बेचना चाहते हैं तो स्टॉक मार्केट में जाके क्या कर सकते हैं, बेच सकते हैं। सर हमारी कंट्री में स्टॉक मार्केट फिलहाल दो हैं, एक आपका बीएसई और दूसरा है बोले आपका कौन सा, एनएसई। सर बीएसई का जो आपका ये होता है इंडेक्स होता है उसे कहते हैं सेंसेक्स, ठीक है, जो कि 30 कंपनीज के जो कि ब्लू चिप कंपनीज कहलाती हैं उनके परफॉर्मेंस पे क्या करेगा, डिपेंड करेगा। वहीं पे अगर मैं एनएसई के बारे में बात करूंगा तो इसका जो इंडेक्स आपका होता है उसे कहा जाता है निफ्टी, जो कि 50 कंपनीज के बेसिस पे क्या करेगा, डिपेंड करेगा। जो 50 टॉप क्लास वाली कंपनीज आपकी रहेंगी ना, वो कैसा परफॉर्म करे उसके बेसिस पे आपका जो एनएसई रहेगा उसका निफ्टी जो है वो अप एंड डाउन जो है वो मार्केट में होता रहेगा। ये चीज़ पहले पढ़ चुके हैं तो दोबारा पढ़ने का मतलब नहीं आता है, ये चीज़ भी पहले पढ़ चुके हैं तो दोबारा पढ़ने का मतलब नहीं आता है, ये भी पहले पढ़ चुके हैं, फिर उसके बाद में ये भी आपको पहले से अच्छे से पता है। फिर इसके बाद में बिजनेस काम करने के लिए ये ये पैसा पैसा लगेगा वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है साहब। Types of the capital market जो है इसके बारे में अपन बात पहले ही कर चुके हैं, ये छोड़ दीजिए। फिर इसके बाद में ये जो है इसमें ध्यान से भाई साहब, डोमेस्टिक सोर्सेज, इक्विटी शेयर्स क्या होता है आपको पता है, बोरोड कैपिटल क्या होता है आपको पता है, preference shares, debentures, deposit, term loan क्या होता है ये आपको पता है। लेकिन मेन पॉइंट यहाँ पे आता है क्या, एडीआर और जीडीआर, और दूसरा कौन सा आपका एफसीसीबी और एफसीईबी। ये बहुत ध्यान से भाई साहब। सबसे पहली बात, अगर मैं एडीआर और जीडीआर के बारे में बात करूंगा, ये बोले आपकी क्या है, डिपॉजिटरी वाली रिसिप्ट है। सर इनका क्या करते हैं अपन सर? सर डिपॉजिट रिसिप्ट जो है वो इंडिया के बाहर बोले हम इशू करते हैं और इंडिया के बाहर से पैसा जो है वो रेज करते हैं। लेकिन ये बहुत ध्यान से सुनिएगा कि डिपॉजिट रिसिप्ट्स की खुद की कोई वैल्यू नहीं होती। तो सर इनके लिए एक अंडरलाइंग एसेट्स होता है जिनका नाम क्या रहेगा, अंडरलाइंग शेयर्स। मतलब आप ऐसा लगा लीजिएगा कि जो अंडरलाइंग शेयर्स आपके यहाँ पे रहेंगे ये बोले आपकी इंडिया की कंपनी के शेयर्स हैं जिनके बेसिस पे डिपॉजिट रिसिप्ट जो आपका होता है वो बोले इंडिया के बाहर क्या किया जाता है, इशू किया जाता है। गॉट द पॉइंट. और कल को जाके जब बोले आपका मैच्योरिटी पीरियड खत्म हो जाएगा तो जो डिपॉजिट रिसिप्ट आपके होंगे ये बोले वापस ले लिए जाएंगे और बदले में जो ये शेयर्स आपके रहेंगे ये शेयर्स बोले यहाँ पे आपको क्या कर दिए जाएंगे, इशू कर दिए जाएंगे। Got the point, done. Sir इसे कहते हैं एडीआर और जीडीआर। सर क्या मैं एडीआर जीडीआर को इक्विटी शेयर्स का नाम दे सकता हूँ? बोले नहीं। क्या एडीआर जीडीआर पे हमको डिविडेंड मिलेगा? बोले नहीं। आपको इस पे क्या मिलेगा, ब्याज मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, जब तक कि ये आपके जो अंडरलाइंग शेयर्स है उसमें क्या नहीं हो जाते, कन्वर्ट नहीं हो जाते हैं। और दूसरी बात ये कि ये जो है ये आपके क्या रहने वाले हैं, डॉलर डिनोमिनेटेड रहने वाले हैं, ये रुपीस डिनोमिनेटेड नहीं रहने वाले। हालांकि एक बात और ध्यान दीजिएगा कि इनको बोले अगर आप ट्रेड करने की बात करते हैं तो इंटरनेशनल मार्केट में, यानी कि जो आपका क्या बोलेंगे स्टॉक मार्केट रहेगा इंडिया के <coughs> इंडिया के बाहर का, वहां पे बोले आप इसको ट्रेड करने का काम जो है वो बोले आराम से कर सकते हैं, राइट। चलिए सब बोले दूसरी बात, अगर मैं बॉन्ड्स की बात करूं, फॉरेन में फॉरेन करेंसी के बॉन्ड्स की बात अगर की जाए तो दो टाइप के बॉन्ड होते हैं। कौन सा? पहला कन्वर्टिबल वाला बॉन्ड और दूसरा एक्सचेंजेबल वाला बॉन्ड। सर दोनों के दोनों क्या है, डेप्ट सिक्योरिटीज, दोनों में क्या मिलेगा, ब्याज मिलेगा। दोनों क्या है, फॉरेन करेंसी में। फर्क क्या है? फर्क यह है कि अगर इंडिया की ए लिमिटेड नाम की कंपनी ने किसी नॉन रेसिडेंट को क्या दिया होगा, फॉरेन करेंसी कन्वर्टिबल बॉन्ड दिया होगा। गॉट द पॉइंट. तो आपको मैच्योरिटी पीरियड पे क्या मिलेगा भाई साहब, इसी कंपनी के जो शेयर्स होंगे ना वो बोले आपको यहां पे कन्वर्ट करके दिए जाएंगे। उसी कंपनी के जो शेयर्स होंगे ये बोले आपको यहां पे कन्वर्ट करके दिए जाएंगे, इसीलिए इसे क्या कहा, कन्वर्टिबल बॉन्ड। ठीक है, चलिए दूसरा एक्सचेंजेबल बॉन्ड। क्या ए लिमिटेड नाम की जो कंपनी है इसने बोले नॉन रेसिडेंट को कहा कि तुम हमको पैसे दो, हम तुमको एक्सचेंजेबल वाले जो बॉन्ड है ना वो देंगे। एक्सचेंजेबल सर ये कंपनी कहती है कि मेरे पास में एक और कंपनी है जिसका नाम है बी लिमिटेड, हमारे ही ग्रुप से जुड़ी कंपनी है सर, और इसके जो शेयर्स है ना मेरे पास में, मैं ये वाले शेयर जो है वो बोले आपको यहाँ पे देने को तैयार हूं।
दूसरी कंपनी के शेयर्स हैं मेरे पास में, वो शेयर इन द एक्सचेंज मैं आपको देने को तैयार हूं, तो इसे क्या कहा जाएगा, एक्सचेंजेबल बॉन्ड का नाम जो है वो बोले यहाँ पे दे दिया जाएगा। इसे कहा जाएगा क्या, exchangeable bond. Understood the point भाई साहब? बोले ठीक है सर, जैसा आप बोले। चलिए फिर इसके बाद में अगर मैं बात करूँ तो एक्सटर्नल कमर्शियल बॉरोइंग, भाई साहब जैसे हम इंडिया में इंडिया के जो बैंक वगैरह उनसे पैसा उधार ले सकते हैं, वैसे ही जो इंडिया के बाहर आपके बैंक वगैरह होंगे वहां से भी बोले पैसा अपन उधार ले सकते हैं, उसे क्या कहा जाएगा, एक्सचेंजेबल बोरोइंग का नाम जो है वो दे दिया जाएगा। चलिए sir, foreign currency foreign convertible, ये एक बार देख लीजिएगा, यहाँ पे पूरा कंपैरिजन जो है वो मैंने डिटेल में यहाँ पे दिया था कि भैया कौन से वाले में क्या रहता है और क्या नहीं रहता है, ठीक है। फिर इसके बाद में अंडरराइटर, ये सब आपको पता है पहले से। आसबा का मतलब क्या होता है मेरे भाई, ये आपके एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। Application supported by the blocked amount. आज के डेट में अगर आपको कंपनी के शेयर्स के लिए आईपीओ के लिए अगर आपको अप्लाई करना है, आपको पैसा देने की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो क्या होगा सर, आप ही के बैंक के अंदर जो बोले आपका पैसा होगा 14,500 या what ever the case में भी 10,000 से 15,000 के बीच का, ये पैसा बोले यहाँ पे फ्रीज कर दिया जाएगा, रहेगा आप ही के अकाउंट में, लेकिन उसे ब्लॉक कर दिया जाएगा। और ये पैसा ना तो बोले आप यूज कर पाओगे और ना ही बोले कंपनी को दिया जाएगा, जब तक कि ये डिसाइड नहीं हो जाता है कि आपको शेयर्स अलॉट हो रहे हैं या नहीं हो रहे। अगर आपको शेयर्स का अलॉटमेंट नहीं होने वाला है तो ये जो पैसा आपका होगा इसको अनब्लॉक कर दिया जाएगा और आप उसको आराम से यूज कर सकते हैं। और अगर आपको शेयर्स का अलॉटमेंट किया जा रहा है तो ये जो आपका पैसा होगा ये सामने वाली कंपनी के पास में चला जाएगा। इसे क्या कहा जाएगा भाई साहब, ASBA, application supported by the blocked amount. Sir इसका फायदा क्या है? फायदा ये है आपका पैसा आप ही के पास है, आप ही के अकाउंट में, कहीं बाहर नहीं जा रहा है। दूसरी बात ये कि यूजुअली क्या हुआ करता था पुराने ज़माने में कि भाई साहब दो-दो महीने के लिए पैसा आपका अटक जाता था, भाई साहब कहीं अगर बाहर पैसा गया वो वापस आएगा कि नहीं आएगा, डर था। यहाँ पे क्या होगा, तकरीबन एक हफ्ते के अंदर अंदर पिक्चर जो है वो क्लियर हो जाती है और एक हफ्ते के बाद में आपका पैसा आप ही के अकाउंट में है, जब आपको यूज़ करना है तब आप बोले आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे जो मिसयूज़ है वो नहीं होगा, फ्रॉड नहीं होगा, आपका जो पैसा है वो फ्रॉडलेंट कंपनीज के पास में नहीं जाएगा। तो ये सारे बेनिफिट जो है वो बोले आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। चलिए सर एक मिनट रुकिएगा प्लीज। जाओ जाओ,
जाओ पापा, पापा आपके कंप्यूटर में तो गोली लगाएगा।
हाँ क्या लगा है?
गोली।
नहीं, गोली नहीं लगा है। चलिए भाई साहब, ठीक है। <clears throat> अगला टॉपिक मेरे भाई, अगला टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाला टॉपिक क्या कहता है? सब डेरिवेटिव्स की बात करता है। ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। सर डेरिवेटिव क्या होता है सर? डेरिवेटिव एक ऐसी सिक्योरिटी होती है, एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसकी खुद की कोई वैल्यू नहीं होती है, बल्कि इसकी वैल्यू जो है ना वो डिपेंड करेगी अंडरलाइंग शेयर्स के ऊपर। सर यहाँ पे ध्यान से हम फॉरवर्ड के बारे में बात यहाँ पे नहीं करेंगे क्योंकि एग्जाम में फॉरवर्ड के बारे में नहीं पूछने वाले हैं, सिक्योरिटीज के बारे में बात जो है ना वो यहाँ पे आपकी चल रही है। तो क्या कहा गया? बोले अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ डेरिवेटिव के बारे में तो ये ऐसे शेयर्स होंगे, सॉरी ऐसे सिक्योरिटीज या ऐसे कॉन्ट्रैक्ट आपके रहेंगे जिनकी खुद की कोई वैल्यू नहीं है। तो सर इनकी जो वैल्यू आपकी होगी ना, यहाँ क्या कर रहे हैं आप? आज जल्दी आओ यहाँ पे बच्चों को हेलो बोलो, फिर उसके बाद जाके सो जाओ आप, ठीक है?
उसके बाद हम जो मार्केट भी जाएँगे, मैं मेरा हेलमेट लेने जाएँगे जाएँगे क्या?
आपका हेलमेट लेने जाएंगे?
ओह वाह, आपने तो जोड़ दिया। मेरा हेलमेट वो इस स्पाइडरमैन लाऊंगी क्या पापा? दिल दिला के लाऊंगी क्या पैकेट वाला वो हेलमेट, वो स्पाइडरमैन दिला के लाऊंगी वो।
हाँ मैं लेके आऊँगा। हाँ ठीक है, मैं दिला के लाऊंगा, लेकिन उसके लिए आपको जाके अभी सोना पड़ेगा क्योंकि अभी रात हो गई है, बारह बजने को जा रहे हैं। आपको अभी सो जाना चाहिए ना।
मुझे तो ये पैसे है।
यहाँ पे कैसे सोगे? यहाँ पे तो पापा पढ़ा रहे हैं, हम तो पढ़ रहे हैं, ठीक है? तो आप सबको पहले हाय बोल, बोलो हाय, वहाँ देख के बोलो कैमरे पे हाय।
हाय हाय,
कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई?
आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है?
अच्छे से पढ़ाई करो।
अच्छे से पढ़ाई करो।
बोलो मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा।
मैं वनवास से प्रार्थना करूंगा।
बोलो मैं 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 गणपति जी से प्रार्थना करूंगा।
हाँ,
बोलो मैं गणपति बाप्पा से प्रार्थना करूंगा
मैं गणपति बाप्पा से पढ़ा नहीं करूँगा।
कि आपका एग्जाम पास हो जाए
आपका एग्जाम पास हो जाए,
और आप जल्दी से सीएस बन जाओ।
आप और आप जल्दी से सीएस बन जाओ।
तथास्तु।
तथास्तु।
<laughs> Good night.
Good night.
चलो अभी हो गया, अभी जाओ जाके सो जाओ, ठीक है? चलो बाय बाय।
वो हेलमेट दे तो।
नहीं वो आपके काम का नहीं है कबीर, जाओ बाय, जल्दी सो जाओ।
चलिए ये भी सही है, हो गया भाई साहब रिफ्रेश। <laughs> चलो भाई साहब, ओके, तो चलेंगे भाई साहब, बढ़ेंगे आगे और बात करते हैं हमारे टॉपिक के बारे में। नाम क्या था? नाम था बोले भाई साहब डेरिवेटिव, ठीक है। सो बोले अगर हम यहाँ पे बात करते हैं डेरिवेटिव के बारे में, डेरिवेटिव के बारे में, आ जाओ, आ जाओ वापस आ जाओ, वापस आ जाओ, बस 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 बस, वापस आ जाओ मेरे भाई, बस करो बस करो बस करो बस करो। <laughs> Kushagra thank you so much छोटे भाई, सीएस बन गया तो फर्स्ट सैलरी से कबीर, अंश और बाकी फैकल्टीज के बच्चों को गिफ्ट दूंगा। बाकी फैकल्टीज बोल रहे कि हमारी फिलहाल कोई फैमिली प्लानिंग है नहीं है, तुम पहले से गिफ्ट देने की बात कर रहे हो। चलो <clears throat> okay भाई साहब, तो बढ़ेंगे आगे। हेलमेट दिलवा दो सर उसको। <laughs> अब वो कौन से हेलमेट की बात कर रहा है ये पहले सोचना पड़ेगा, फिर ढूंढना पड़ेगा, फिर उसके बाद में उसको दिलवाना पड़ेगा। चलिए भाई साहब, तो ओके डेरिवेटिव की बात यहाँ पे कर रहे थे। सर डेरिवेटिव दो टाइप के होते हैं, एक आपका होता है फ्यूचर, दूसरा आपका होता है ऑप्शन। सर फ्यूचर में दोनों पे ऑब्लिगेशन रहेगा, ठीक है। सर डेरिवेटिव होता क्या है? सर ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जिसमें दोनों पार्टीज ने एग्री किया होगा कि प्री डिटरमाइंड प्राइस पे जो किसी एक कंपनी के जो शेयर्स है ना उसको बोले अपन क्या करने वाले हैं, फ्यूचर डेट पे ट्रांजैक्ट करने वाले हैं, परचेज करने वाले हैं, बेचने वाले हैं, what ever the case में भी, लेकिन उसको फ्यूचर डेट पे अपन क्या करने वाले हैं, ट्रांजैक्ट करने वाले हैं। तो उसे यहाँ पे क्या कहा जाएगा, उसे बोले डेरिवेटिव का नाम दिया जाएगा, उसे डेरिवेटिव का नाम दिया जाएगा, ठीक है। अभी डेरिवेटिव दो टाइप का हो सकता है, पहला फ्यूचर। सर फ्यूचर में दोनों पे एप्लीकेशन होगा, ठीक है। जिसने कहा है कि मैं अपने शेयर्स को तुमको बेचूंगा उसे बेचना ही पड़ेगा, जिसने कहा है कि मैं शेयर्स को परचेस करूंगा उसे परचेस करना ही पड़ेगा उस प्राइस पे जो प्राइस आपके बीच में एग्री हुआ था। सर भले ही मार्केट में प्राइस कुछ भी चल रहा होगा, कम होगा ज्यादा होगा, डजेंट मैटर, बट आपको वो एग्रीड प्राइस पे क्या करना पड़ेगा, इस चीज को परचेस करना पड़ेगा। इसे कहते हैं क्या, फ्यूचर। लेकिन ऑप्शन सर, सर ऑप्शन जो है वो बोले परचेस करने वाला बंदा एक एक्स्ट्रा पैसा पे करेगा जिसे कहा जाता है प्रीमियम। और ऑप्शन दो टाइप के परचेस कर सकता है, पहला खरीदने का ऑप्शन, दूसरा बेचने का ऑप्शन। किसको, शेयर्स को। सर अगर मैंने शेयर्स बेचने का ऑप्शन परचेस किया होगा तो मुझे एक प्रीमियम पे करना पड़ेगा जिसमें मेरे पास में एक अधिकार आ जाएगा और दूसरे बंदे के पास में जिसको मैंने प्रीमियम पे किया उसके ऊपर एक ऑब्लिगेशन आ जाएगा। सर मेरे पास में अधिकार क्या आएगा कि अपने जो शेयर्स हैं ना वो मैं उस बंदे को क्या कर सकता हूँ, बेच सकता हूँ उस डेट पे जो हमारे बीच में एग्री हुई है, उस प्राइस पे जो हमने आज ही डिसाइड कर लिया है। लेकिन चूंकि मेरे पास में ऑप्शन है तो मैं उस डेट पे ये देखूंगा कि क्या इसका जो प्राइस है वो मार्केट में ज्यादा है, अगर हाँ तो मैं वो शेयर्स उसको नहीं दूंगा बल्कि मार्केट में जाके बेच दूंगा।
गॉट द पॉइंट, क्योंकि मेरे पास में ऑप्शन है। लेकिन अगर मैं उस बंदे को बेचने की बात करता हूं तो वो बंदा मना कर सकता है कि बोले नहीं सर, मेरा जो राइट है वो सामने वाले बंदे का यहाँ पे क्या बन जाएगा, ऑब्लिगेशन बन जाएगा कि उसे ये लेना ही पड़ेगा। गॉट द पॉइंट, डन। तो ऑप्शन आपके दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉल ऑप्शन, दूसरा होता है आपका कौन सा, पुट वाला ऑप्शन, ठीक है। चलिए इसके क्वेश्चन वगैरह जो वो अपन ने किए हुए थे तो इसका पीडीएफ जो वो भी आपको यहाँ पे दे दिया जा रहा है, आप यहाँ से इसको क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। एक बार ये इंस्टीट्यूशन भाई साहब अलग अलग टाइप के इंस्टीट्यूशन वगैरह आपके होते हैं, ये एक बार देख लीजिएगा, यहाँ पे आपको दिया हुआ है। फिर इसके बाद में अगले पॉइंट पे आइएगा भाई साहब, ये इंपॉर्टेंट है। क्या सब बोले फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स की बात अगर की जाए, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स सर ऐसे वाले इन्वेस्टर जो कि इंडियन कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करते हैं लेकिन उनका कोई इंटेंशन नहीं है कि वो आपकी कंपनी में क्या हासिल कर ले, कंट्रोल जो है उसको बोले हासिल कर ले। तो क्या करना चाहते हैं सर, वो बोले यहाँ पे एक ही काम करना चाहते हैं कि इंडिया में पैसा अपन इन्वेस्ट करेंगे, वहां से रिटर्न कमाएंगे और वापस अपने देश में लेके जाएंगे। उसे क्या कहा जाएगा, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर, इन्वेस्टर जो है वो कहा जाएगा। सर ऐसे इन्वेस्टर जो आपके होते हैं ये बोले आपके डिफरेंट कैटेगरीज के हो सकते हैं। भाई साहब इतना पीछे, हाँ डिफरेंट कैटेगरीज के हो सकते हैं। पहला कैटेगरी नंबर वन, ये कौन होगा भाई साहब? सर जो एकदम ऑथेंटिकेटेड वाले हैं ना भाई साहब, एकदम ऑथेंटिकेटेड वाले, जैसे फॉरेन गवर्नमेंट, उसकी एजेंसी, ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन जो गवर्नमेंट के कंट्रोल में है, pension fund, university fund, companies जो कि बोले क्या है वहां के लॉ के हिसाब से, वहां के कंपनी लॉ के हिसाब से रजिस्टर्ड है, या फिर ऐसी एंटिटीज जो कि फॉरेन एक्सचेंज टास्क फोर्स जो आपका रहेगा उसकी मेंबर, उस मेंबर कंट्रीज की क्या करती है, बिलोंग करती है, या फिर ऐसी companies from the countries which are specified by the central government, either their funds are well regulated in their, uh, country और their fund managers are well regulated in their country, मतलब एकदम ऑथेंटिकेटेड वाले हैं भाई साहब, ठीक है। तो ये कैटेगरी वन हो गया। उसके बाद में अगर मैं कैटेगरी टू के बारे में यहाँ पे बात करूंगा तो बोले भाई साहब अदर बॉडी कॉर्पोरेट, वहां पे कोई एलएलपी होगा, कोई सोल प्रोप्राइटर वगैरह होगा जो कि इनकॉर्पोरेट वाला है, वो सब आ गए, ठीक है। या फिर इंडोमेंट है, फाउंडेशन है, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन है, फिर Uh, क्या अप्रोप्रिएटली मैनेज इंस्टीट्यूशन है which are not covered in the category one, family office वगैरह जो है वो सब आ गए, इंडिविजुअल आ गए, ये सारे के सारे जो हैं वो बोले कैटेगरी टू के अंदर आ जाएंगे, राइट। चलिए सर, फिर इसके बाद में दूसरा आता है आपका alternate investment fund, alternative investment fund. Sir ये बोले अगेन जैसे म्यूचुअल फंड होता है ना, वैसे ही एक प्राइवेटली पूल्ड वाला फंड होगा which is not regulated by any regulator right now. India में कोई इसको रेगुलेट करने का काम फिलहाल है तो नहीं कर रहा, ठीक है। सर ये भी अगेन भाई साहब आपका तीन कैटेगरी का हो सकता है, पहला, दूसरा और तीसरा। पहला, there are funds which are investment in the venture, invested in the venture which are more desired by the government, जिसमें गवर्नमेंट को बड़ा इंटरेस्ट है भाई साहब। गॉट द पॉइंट। जैसे कि स्टार्टअप है, न्यू वेंचर या फिर सोशल वाले आइडियाज है, ठीक है, जिसमें गवर्नमेंट मतलब इसमें अगर पैसा लगाया तो रिस्क क्या है, कम है, इसलिए इसको किसमें डाला, कैटेगरी वन में। दूसरा सर बोले category two which make investment from own sources and do not rely on the borrowing or the leverage finance, these are the AIFI which are not covered in the category 1 or category number, category number टू नहीं थ्री आना चाहिए, हाँ ठीक है। अगला three, A I F which are which make more risky investment. भाई साहब सीधा सीधा पॉइंट है, सबसे कम रिस्क, मॉडरेट वाला रिस्क, और ये इसमें क्या होगा सबसे हाई वाला रिस्क। इस पॉइंट ऑफ व्यू से आप यहाँ पे क्या करेंगे, इसको ध्यान में रखेंगे। सबसे ज्यादा वाला रिस्क ये बोले क्या करेगा, लिवरेज वाला जो पैसा है वो भी बोले क्या करेगा, इस्तेमाल करेगा। दूसरा एक और भाई साहब, क्या ये गवर्नमेंट का फेवरेट वाला है जिसमें गवर्नमेंट सपोर्ट करता होगा, यहाँ पे बोले सिर्फ और सिर्फ इक्विटी वाला रहेगा, यहाँ पे लिवरेज वाला जो है ना वो नहीं किया जाएगा, बोरिंग वाली जो चीज़ें वो नहीं की जाएंगी, यहाँ पे वो भी आपका हो सकता है। चलिए प्राइवेट इक्विटी का मतलब क्या होता है भाई साहब, शार्क टैंक। शार्क टैंक में जो दिखाया गया था वो प्राइवेट इक्विटी था। इसमें क्या होगा सर, वहां पे एक दो या तीन ऐसे इन्वेस्टर बैठे होंगे जिनके पास में कुछ करोड़ रुपए होंगे सर, एक करोड़ से लेकर दस करोड़ रुपए तक, और वो आपको एक ही बात बोलते क्या, अगर तुमको पैसा इन्वेस्ट करने का है मैं दूंगा बोले पैसा, लेकिन तुम्हारी कंपनी में मेरे को क्या चाहिए, टेन परसेंट, बारह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट इक्विटी शेयर जो वो दे दो भाई साहब। इक्विटी शेयर तुम मेरे को दो, पब्लिक को मत दो, पब्लिक की बात नहीं करे, प्राइवेट की बात मेरे को दे दो बोले, मैं तुमको पैसा देने को तैयार हूं। उसे क्या कहा जाएगा, प्राइवेट इक्विटी जो है वो नाम यहाँ पे दे दिया जाएगा। सर लेवरेज बाय आउट, किसी कंपनी में आप शेयर्स को परचेस करने की बात कर रहे हैं लेकिन उसके लिए आपके पास में पैसा नहीं है, आप क्या कर रहे हैं कि मैं मार्केट से पैसा उठाऊंगा और फिर उसके बाद मैं आपकी कंपनी के शेयर्स को परचेस करूंगा, तो उसे कहा जाएगा लेवरेज बाय आउट, ठीक है। सर वेंचर कैपिटल, ये भी बोले भाई साहब आपका वही हो गया कि ऐसे ऐसे आपके इन्वेस्टर्स रहते हैं जो कि नए नए वेंचर्स को देखते हैं कि भाई साहब अगर उसके अंदर ग्रोथ का प्रोस्पेक्टिव रहा तो उस वेंचर में अपन क्या करेंगे, पैसा जो वो इन्वेस्ट कर देंगे, उसे क्या कहा जाएगा, venture capital. Sir growth capital, जब आपकी कंपनी जो है वो ऑलरेडी स्टेबल हो चुकी है और उस टाइम पे उस कंपनी को भागने के लिए पैसा चाहिए, ग्रो करने के लिए पैसा चाहिए, तो उस टाइम पे जब आप पैसा प्रोवाइड करते हैं तो उसे यहाँ पे नाम क्या दे दिया जाएगा, ग्रोथ कैपिटल का नाम जो है वो यहाँ पे दे दिया जाएगा, ठीक है। सर बुक बिल्डिंग प्रोसेस क्या होता है ये आपको पता है पहले से, ठीक है। ईश्वर कंपनी ये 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 पता है आपको पहले से, ठीक है, ठीक है। फिर इसके बाद में मर्चेंट बैंकर, ये सब एक बार आप पढ़ लीजिएगा भाई साहेब, ठीक है। मर्चेंट बैंकर के बारे में, अंडरराइटर के बारे में ये एक बार आप रीड आउट करेंगे तो आपके लिए मेरे ख्याल से सफिशिएंट रहेगा। स्टॉक ब्रोकर वगैरह वगैरह। ओकेज ओकेज ओकेज। अगला पॉइंट जो है इस पे आप आ जाइएगा। सर सबसे पहले एक पॉइंट यहाँ पे आता है, नाम क्या दिया गया, mutualisation. So what do you mean by the mutualisation? तो ये बहुत ध्यान से, क्या एक बोले ऑर्गेनाइजेशन जो है ना वो बोले बनाया गया भाई साहब, और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ना इसको आप ऐसा लगा लीजिएगा कि काइंड ऑफ ये क्या है, कार्टेल टाइप में सर, गॉट द पॉइंट, जिसमें जिन लोगों ने इस ऑर्गेनाइजेशन को स्टार्ट किया होगा, जो बेनिफिट वहां से अराइज होने वाला होगा वो बोले म्यूचुअली हम आपस में क्या करने वाले, डिवाइड करने वाले। इसमें मतलब काइंड ऑफ ये लगा लो कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, इसका इंटेंशन ये नहीं कि हम प्रॉफिट को लाएं और बोले मेंबर्स बनाते जाए बनाते जाए बनाते जाए और उनको बोले पैसा जो है वो शेयर करते जाए। तो सर यहाँ पे जो भी बेनिफिट आएगा ना, जो बोले इसके सर्कल के अंदर मेंबर्स हैं उन्हीं को जो बेनिफिट रहेगा वो बोले यहाँ पे दिया जाएगा। गॉट द पॉइंट. उसे क्या कहा जाएगा, म्यूचुअलाइजेशन का नाम जो वो दिया जाएगा। सर डीम्यूचुअलाइजेशन, अगर आपका नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, इसको अगर आप प्रॉफिट ओरिएंटेड कंपनी बना देते हैं जिसमें मेंबर्स की लाइबिलिटी जो है वो लिमिटेड कर दी जाती है, गॉट द पॉइंट, जिसमें कंपनी के शेयर्स वगैरह इशू कर दिए जाते हैं, जिसमें आपके जो मतलब जो भी आपका ऑर्गेनाइजेशन था उसके नाम के पीछे लिमिटेड वर्ड लगा दिया जाता है, तो उसे क्या कहा जाएगा, डीम्यूचुअलाइजेशन करना जो वो बोले कह दिया जाएगा, ठीक है। चलिए सर, स्टॉक एक्सचेंज की बात अगर करेंगे तो ये एक ऐसा मार्केट होता है जहां पे शेयर्स को खरीदने या बेचने, सिक्योरिटीज को खरीदने या बेचने का जो काम है वो बोले यहाँ पे किया जाता है। सर स्टॉक एक्सचेंज या तो बोले आपका एओपी के तौर पे हो सकता है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन, और या फिर बोले ये म्यूचुअल बेनिफिट एसोसिएशन हो सकता है जो कि अनरजिस्टर्ड टाइप में होगा, या फिर जैसे एनएसई आपका है वो इनकॉर्पोरेट वाला है सर, कंपनी के तौर पे इनकॉर्पोरेट भी हो सकता है। सर जितने भी स्टॉक एक्सचेंज हमारे कंट्री में काम करने की बात कर रहे हैं उनको सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट 1956 के हिसाब से रजिस्टर्ड होना क्या होगा, जरूरी होगा। अगर मैं यहाँ पे बोले बीएसई की बात करता हूँ तो 1875 में ये आपका आया था एज अ म्यूचुअल एसोसिएशन, और बाद में सर 1956 में गवर्नमेंट ने इसको क्या किया था, रिकॉग्नाइज किया था जब सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट जो है वो आपका आया था तब। लेकिन अगर मैं एनएसई की बात करूंगा तो इसको एज अ कंपनी 1992 में इनकॉर्पोरेट किया गया था, 1993 में इसको रिकॉग्नाइज किया गया था बाय द गवर्नमेंट, और अगर बोले मैं बात करूंगा तो पहली बार सिक्योरिटीज का ट्रेडिंग जो इसके ऊपर हुआ था वो हुआ था भाई साहब नवंबर 1994 के अंदर, ठीक है। ये बोले पहला ऐसा प्लेटफॉर्म था जो कि सिक्योरिटीज में डीमैट फॉर्मेट में बोले ट्रेडिंग करना क्या करता है, अलाउ करता है। सर सिक्योरिटीज आपकी दो टाइप की हो सकती है, एक बोले लिस्टेड वाली, लिस्टेड वाली मतलब कंपनी ने अपनी सिक्योरिटीज को पूरी तरीके से क्या करवा लिया, लिस्ट करवा लिया ट्रेड करवाने के लिए। लेकिन दूसरा सब परमिटेड वाली मतलब सिक्योरिटीज को लिस्ट नहीं करवाया तो for the time being permission लिया है कि क्या कुछ दिनों के लिए हमारी जो सिक्योरिटीज हैं वो आपके स्टॉक मार्केट पे, स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड करवा सकते हैं क्या, तो उसे यहाँ पे नाम क्या दे दिया जाएगा, उसे बोले यहाँ पे नाम दे दिया जाएगा परमिटेड वाली। अंडरस्टूड द पॉइंट, बोल ठीक है साहब। When an investor want to do intraday trading और द शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग, ठीक है, but he he do not have the sufficient fund in his account maintain with the, uh, क्या बोलेंगे इसको, स्टॉक ब्रोकर, तो ऐसे केस में उसको बोले मार्जिन का जो पॉइंट है ना वो यहाँ पे आता है। ये बहुत ध्यान से वैसा मार्जिन का एक डाउट जो है वो आपको हमेशा रहता है कि सर ये मार्जिन जो होता है वो क्या होता है। एक होता है इनिशियल मार्जिन और दूसरा आपका होता है कौन सा, मेंटेनेंस मार्जिन। बहुत सिंपल सी बात भाई साहब, क्या स्टॉक ब्रोकर कहता है, देखिए देखिए अगर आपको ट्रेडिंग करना है तो आपके पास में पैसा होना चाहिए, अगर आपको ट्रेडिंग करना है तो आपके पास में क्या होना चाहिए, पैसा होना चाहिए, राइट। दूसरी बात सर बोले अगर मान लीजिए आपके पास में पैसा नहीं है लेकिन अगर आपका ट्रैक रिकॉर्ड वगैरह जो है वो अच्छा है तो ऐसे केस में जो स्टॉक ब्रोकर होगा ना वो अपनी तरफ से पैसा इन्वॉल्व करेगा और आपको इंट्राडे ट्रेडिंग करना जो वो यहाँ पे अलाउ कर देगा। मान लो आपके पास में छह हज़ार रुपये थे, आपको दस हज़ार रुपये का ट्रेडिंग करना था, तो चार हज़ार रुपये का जो ट्रेडिंग है उसके लिए पैसा आपका जो स्टॉक ब्रोकर होगा वो बोले आपको यहाँ पे क्या कर देगा, लेंड कर देगा। सब्जेक्ट टू कंडीशन है कि आपने जो यहाँ पे शेयर्स को परचेज किया होगा, आपने जो यहाँ पे शेयर्स को परचेज किया होगा, जो एक्स्ट्रा चार हज़ार रुपये यहाँ पे लगे होंगे वो पैसा आपको क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। सर ये ध्यान से, लेकिन इस चीज़ का बेनिफिट लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने स्टॉक मार्केट, अपने अकाउंट के अंदर जो मार्जिन है वो बोले यहाँ पे आपको मेंटेन करके चलना पड़ेगा। लेकिन मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल कि आपने क्या किया मेरे भाई, अरे खुल जा। मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि आपने क्या किया, दस हजार रुपए के शेयर्स जो है वो परचेस कर लिए, ठीक है, लेकिन इन शेयर्स का जो प्राइस है वो मान लीजिए आगे चल के आठ हजार रुपये चला गया। अरे आप ट्रेडिंग कर ही नहीं पा रहे हो, क्यों सर? मैंने तो ये सोचा था कि दस हजार के शेयर्स परचेस किए हैं, इनका प्राइस जाएगा ग्यारह हजार रुपये पे, तो मैं इनको बेच दूंगा और हजार रुपये का दिन भर का जो प्रॉफिट है ये बोले मैं यहाँ पे बुक कर लूंगा, ऐसा आपने सोचा था, पर हो गया उल्टा, राइट। तो ऐसे केस में ये पॉइंट बहुत ध्यान से सुनिएगा कि अगर जो स्टॉक ब्रोकर है उसको यहाँ पे फील हो रहा है कि जो पैसा मैंने चार हजार रुपये यहाँ पे इसको दिया था, मेरा पैसा यहाँ पे डूब सकता है, तो वो क्या करेगा, वो एक टाइम पीरियड के बाद में आपके जो शेयर्स रहेंगे उनको बोले मार्केट में बेच देगा। अगर आप चाहते हो कि आपके शेयर्स को मार्केट में ना बेचा जाए तो आपको वहां पे क्या करना पड़ेगा, मार्जिन जो है वो बोले यहाँ पे मेंटेन करना पड़ेगा। मतलब ये दिखाना पड़ेगा कि भाई साहब आपके पास में उतने रुपए हैं कि अगर मान लीजिए यहाँ पे आपके जो शेयर्स हैं वो अच्छा नहीं कर पाते हैं तो आप पैसा जो है वो यहाँ पे आराम से दे सकते हो। मार्जिन बोले आपका दो टाइप का होता है, एक होता है इनिशियल वाला और दूसरा आपका होता है मेंटेनेंस मार्जिन, जो कि कंटिन्यूसली आपको वहां पे क्या करना पड़ेगा, अपने अकाउंट में मेंटेन करना पड़ेगा, ताकि इंट्राडे ट्रेडिंग जो है कम पैसे में भी आप वहां पे क्या कर पाओ, कर पाओ, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट भाई साहब यहाँ पे आपका आता है दो चीजें, एक है आपका रिकॉर्ड डेट, दूसरा है आपका कौन सा, book closure date. Sir record date, record date जब आप बात करते हैं तो आप हमेशा एक पॉइंट ऑफ टाइम के हिसाब से बात करते हैं, आज का डेट, ठीक है, आज का डेट, कल का डेट या फिर कोई भी एक जो डेट रहेगा वो जिस दिन मान लीजिए नोटिस को सेंड किया जा रहा होगा या नोटिस को सेंड करना है तो उसके लिए किस किस को सेंड करना है ये पता लगाने की बात कर रहे हैं, उसे कहा गया रिकॉर्डेड। सर बुक क्लोजर ये पीरियड की बात करता है सर, सीधा सात दिन के लिए कंपनी के अकाउंट्स जो है वो क्लोज रहने वाले, उसमें कोई नई एंट्री नहीं की जाने वाली है, उसे क्या कहा जाएगा, बुक क्लोजर। यहाँ पे नंबर ऑफ डेज रहेंगे, कोई एक दिन नहीं रहेगा, नंबर ऑफ डेज रहेंगे, उसे कहा जाता है क्या, बुक क्लोजर, राइट। चलिए सर फिर इसके बाद में आगे अगर मैं बात करूंगा, ये एक बार आप रीड कर लीजिएगा, एफईडी पॉलिसी का, आरबीआई पॉलिसी का और इन्फ्लेशन वगैरह का क्या फ़र्क पड़ता है बोले हमारे कंट्री के अंदर जो स्टॉक मार्केट आपका है उसके शेयर्स के प्राइस वगैरह पे, उसके बारे में यहाँ पे आपको दिया हुआ है। एंड that's it भाई साहब। ये जो चार्ट्स हैं वो यहाँ पे आपके होते हैं कंप्लीट, लेकिन इसके बाद में दो तीन चीज़ें, एक है आपका जिसको नाम क्या दिया गया, बोले भाई साहब ग्रीन शू ऑप्शन। सर बोले ये क्या चीज़ होती है sir, what do you mean by the green shoe option, इसका क्या मतलब होता है? तो ये बहुत ध्यान से कहा गया कि जब भी बोले आपकी कंपनी क्या लेके आती है, आईपीओ लेके आती है, तो आईपीओ लाने के बाद में जब बोले शेयर्स का आप यहाँ पे क्या करते हैं, अलॉटमेंट करते हैं, तो शेयर्स का अलॉटमेंट करने के सिक्स डेज के बाद में आपकी जो कंपनी है वो क्या हो जाती है, लिस्टेड हो जाती है।
गॉट द पॉइंट अब लिस्टेड होने के बाद में क्या होगा भाई साहब, यहाँ पे असली काम जो है वो स्टार्ट होने वाला है। आपने क्या किया, मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि तीन सौ चालीस रुपए पर शेयर के हिसाब से कंपनी के आईपीओ में क्या कर लिया, शेयर्स को परचेज किया। सर मैक्सिमम लोगों का शेयर परचेज करने का जो पर्पज होता है वो ये होता है कि जब बोले इस कंपनी के शेयर्स का लिस्टिंग यहाँ पे किया जाएगा ना, तो ये बोले पॉजिटिव में लिस्ट होने वाला होगा। मतलब, मतलब अनुमान ऐसा है कि इसका प्राइस जो कितने पे जा सकता है, 360 पे जा सकता है। अनुमान होगा कि इसका प्राइस कितने पे जा सकता है, 370 पे जा सकता है। गॉट द पॉइंट. लेकिन सोच के देखिए, मान लो फॉर एग्जांपल कि प्राइस 360 पे गया, जैसे ही प्राइस 360 पे गया, जो लोग वेट कर रहे थे कि हमको तो इसी मौके का इंतजार था, वो क्या करेंगे सर, वो अपने शेयर्स को यहाँ पे सेल करना स्टार्ट कर देंगे। मतलब सर वो सप्लाई बढ़ाएंगे, सर वो सप्लाई को बढ़ाएंगे। गॉट द पॉइंट. अब ये बहुत ध्यान से, अगर सप्लाई यहाँ पे बढ़ रहा है, अगर सप्लाई यहाँ पे बढ़ रहा है तो यहाँ पे क्या होगा भाई साहब, जितना भी डिमांड आपका था वो डिमांड आपका रहेगा और अल्टीमेटली ये जो प्राइस आपका है या तो ये ऊपर जाना स्टार्ट हो जाएगा और या तो फिर ये नीचे जाना स्टार्ट हो जाएगा। अगर एक लिमिट के ऊपर, लिमिट से ज्यादा प्राइस बहुत ही ऊपर चला जाए तो भी नुकसान है, अगर बहुत ही नीचे चला जाए सर तो भी नुकसान है सर। उसमें आप ऐसा लगा लीजिएगा कि काइंड ऑफ एक बबल जो है वो आपका क्रिएट हो रहा है, जो अगर फूटा तो बोले बहुत बड़ा नुकसान जो है वो हो सकता है। और यहाँ पे जो प्राइस आपका क्रिएट हो रहा है, ये कौन से वाला प्राइस हो रहा है भाई साहब, आर्टिफिशियल वाला जो प्राइस है ना वो बोले आपका यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। इस चीज को स्टेबलाइज करने के लिए एक बंदे को बोले यहाँ पे अपॉइंट किया जाता है, जिसका नाम क्या दिया जाएगा, स्टेबलाइजेशन या stabilise, stabilising agent. Ignore the spelling भाई साहब, गलती हो गई है, ठीक है। स्टेबलाइजिंग एजेंट जो वो कहा जाएगा। इसके पास में कंपनी क्या करेगी, कुछ बोले इसको यहाँ पे सिक्योरिटीज जो है वो दे देगी और कुछ बोले इसके पास में पैसा जो है वो बोले यहाँ पे दे देगी। अगर मार्केट में बोले सिक्योरिटीज की डिमांड बढ़ती है तो तुम बोले सिक्योरिटीज को यहाँ पे क्या कर देना, सप्लाई कर देना। अगर मार्केट में जो सिक्योरिटीज की सप्लाई है वो बढ़ती है तो तुम मार्केट में पैसा जो वो यहाँ पे कंट्रीब्यूट करना और बोले सिक्योरिटीज को यहाँ पे क्या कर लेना, परचेज कर लेना। सिक्योरिटीज को यहाँ पे क्या करना, परचेज कर लेना। इससे क्या होगा कि जो प्राइस आपका होगा, डिमांड जो है वो भी कंट्रोल में रहेगी और जो सप्लाई है वो भी कंट्रोल में रहेगी और अल्टीमेटली जो प्राइस आपका होगा उसमें फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा नहीं आएगा। गॉट द पॉइंट. तो इस बात को इंश्योर करने के लिए जो बोले आपका तरीका यूज किया जाता है उसे यहाँ पे क्या कहा जाएगा, ग्रीन शू ऑप्शन का नाम जो है वो यहाँ पे दिया जाएगा। मतलब ये लगा लो एक अलग से बंदा जो है वो आपकी कंपनी के पास में रखा गया है जिसको हरा जूता पहना दिया गया भाई साहब, मतलब वो कुछ भी कर सकता है, उसके पास में एक्स्ट्रा के शेयर्स भी हैं, वो मार्केट में शेयर्स भी सप्लाई कर सकता है और वो बोले मार्केट से शेयर्स को परचेज भी कर सकता है, उसको सब करना अलाउ कर दिया गया। दैट इज द रीजन जिसकी वजह से उसको क्या कहा जाएगा, ग्रीन शू ऑप्शन का नाम जो है वो बोले यहाँ पे दे दिया जाएगा। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहिब, ये समझ में आया क्या? राइट, चलिए सर ट्रेडिंग विंडो <clears throat> वो टाइम जो है नौ बजे से लेके साढ़े नौ तक का रहता है ना बेटा, वैसे रहता है नौ से लेके चार बजे तक का, ठीक है। बट मैं एक्टिव ट्रेडिंग के बारे में अगर बात करूँगा ना तो वो आपका होता है सुबह साढ़े नौ बजे से लेके दोपहर को साढ़े तीन बजे तक का, ठीक है। चलिए, हाँ भाई साहब, आँखें जो है वो हमारी गई है चुंदिया। अब इसके बाद में हम और मेहनत जो वो कर नहीं पाएँगे। आपका S B E B regulation जो है वो थोड़ा सा यहाँ पे बचता है, कोशिश करते हैं यहाँ पे, चलो कोशिश करते हैं बिना नोट्स के कवर करने की। भाई साहब ध्यान से, आपका जो रेगुलेशन है उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट एक ही आपका आता है जहां तक मेरा ख्याल है, वो क्या है कि अगर बोले मैं यहाँ पे स्कीम के हिसाब से बात करूँ, ठीक है, तो स्कीम जो आपकी रहेगी वो बोले दो टाइप की यहाँ पे आ सकती है इसॉस के हिसाब से। एक तो बोले आपकी रहेगी कौन से वाली, सब बोले डायरेक्ट वाली। डायरेक्ट वाली का मतलब क्या है कि कंपनी जो है बिना कोई ट्रस्ट वगैरह को क्रिएट किए सीधा बोले आपको यहाँ पे बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। अभिषेक सिंह, बट सर अब पाँच बजे तक हो गया ना? नहीं बेटा, पाँच बजे तक नहीं हुआ है, कुछ भी बोल रहे हो। ऐ सब बोले टेक ओवर, बायबैक और डीलिस्टिंग, कौन से ऑफर को विड्रॉ कर सकते कौन से को नहीं कर सकते? तीनों को नहीं कर सकते बेटा। तीनों में ही अगर आपके पास में जस्टिफाइड कारण नहीं है, स्टेट्यूटरी रीजन अगर आपके पास में नहीं है तो नहीं कर सकते, तीनों ही नहीं कर सकते, सवाल ही पैदा नहीं होता, राइट। चलिए ओके भाई साहिब, let us move ahead. तो डायरेक्ट हो सकता है और या फिर बोले हो सकता है कि इसके लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे ट्रस्ट जो है वो आप यहाँ पे क्रिएट करोगे और उसके जरिए ये चीज़ जो है वो प्रोवाइड करोगे। सर ट्रस्ट क्रिएट करना क्यों ज़रूरी होता है? जब बोले आप मान लीजिए मार्केट में क्या करने वाले हैं, सेकेंडरी वाला एक्विजिशन अगर आप करने वाले होंगे तो ऐसे केस में आपको ट्रस्ट जो है वो बोले क्रिएट करना ही पड़ेगा और उसके जरिए ही ये ऑफर जो होगा वो बोले आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। अदरवाइज बोले अगर मान लीजिए आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट वाला जो है वो भी आप तब करते हैं या ट्रस्ट के जरिए भी आप ये वाला काम कर सकते हैं क्या कि जब एम्प्लॉयज़ के लिए जो आप यहाँ पे इशू देने वाले हैं वो बोले अगर आप फ्रेश इशू देने वाले हैं, ठीक है, तो ऐसे केस में आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं या फिर ट्रस्ट के थ्रू भी काम जो है वो बोले आपका यहाँ पे किया जा सकता है, राइट, डन। सर ट्रस्ट वाले में बोले एग्जैक्टली काम कैसे होगा, तो बहुत ध्यान से भाई साहब कि जो बोले आपकी कंपनी है वो यहाँ पे क्या करेगी, सबसे पहली बात एक एम्प्लॉय ट्रस्ट बनाएगी भाई साहब, ठीक है, और एम्प्लॉय ट्रस्ट के जरिए आपके जो एम्प्लॉयज रहेंगे, आपके जो एम्प्लॉयज रहेंगे इन एम्प्लॉयज को बोले यहाँ पे क्या दिया जाएगा, ऑप्शन जो है वो दिया जाएगा। ऑप्शन की कंडीशन वगैरह जो होगी वो यहाँ पे बता दी जाएगी। और भाई साहब इसके जरिए आप क्या करोगे, यहाँ पे जो आपका पैसा होगा, ठीक है, जो मनी होगा वो बोले आप यहाँ पे कंट्रीब्यूट करते रहेंगे और, और जो आपका ट्रस्ट यहाँ पे रहेगा ये क्या करते रहेगा भाई साहब, जितना टाइम पीरियड आपको यहाँ पे दिया गया ऑप्शन को एक्सरसाइज करने के लिए, ऑप्शन को वेस्ट जो यहाँ पे किया गया है उसमें बोले शेयर्स का, शेयर्स को एक्यूमुलेट करते रहेगा, गॉट द पॉइंट. और जब बोले शेयर्स को एक्सरसाइज करने का टाइम पीरियड आपका आ जाएगा, ऑप्शन को एक्सरसाइज करने का टाइम पीरियड जो है वो बोले आपका यहाँ पे आ जाएगा, तो ऐसे केस में जो शेयर्स आपके रहेंगे वो बोले आपको यहाँ पे क्या कर दिए जाएंगे, अलॉट कर दिए जाएंगे। लेकिन सर इसके लिए कंडीशन ये है कि आपको बोले कंपनी जो है उसको बोले छोड़ के आपको जाने का नहीं है। जब तक कि बोले आपकी कंपनी या सॉरी जब तक कि बोले आपका एम्प्लॉयमेंट है तब तक आपको यहाँ पे रहना है। जब तक कि ये ऑप्शन आप एक्सरसाइज नहीं कर लेते तब तक आपको कंपनी में जॉब जो है वो आपको करनी है। उसके बाद में एक बार अगर आपको शेयर्स अलॉट हो चुके उसके बाद में अगर आपको लगता है कि आपको कंपनी छोड़ के जाना है तो बोले बाद में आप यहाँ पे जा सकते हैं। <clears throat> ठीक है भाई साहब, इसमें ना एक और चीज़ आपकी आती है जिसका नाम क्या है सब बोले, ये क्या था, स्टॉक एप्रिसिएशन वाला scheme, SARS, stock appreciation related scheme. इसमें क्या होगा भाई साहब, इसमें यह कहा गया कंपनी के एम्प्लॉयज़ को कहा गया, कंपनी के एम्प्लॉयज़ को यहाँ पे ये कहा जाता है कि अभी बोले मान लीजिए फॉर एग्जांपल हमारी कंपनी के शेयर्स का जो प्राइस है वो चल रहा है सौ रुपये का। अगर बोले तुम लोगों ने मेहनत करी और कंपनी के जो शेयर्स का प्राइस है वो बोले अगर हो जाता है कितने रुपए का, एक सौ अस्सी रुपये का। कितने का हो जाता है, एक सौ अस्सी रुपये का। मतलब यहाँ पे ये हुआ कि अस्सी रुपये का यहाँ पे प्राइस जो है वो बढ़ गया। तो जितने परसेंट यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ होगा, जितने परसेंट कितने हो गए भाई साहब, एट्टी परसेंट का इंक्रीमेंट होगा सीधा सीधा हिसाब किताब। गॉट द पॉइंट. तो इतना परसेंट जो है वो आपकी सैलरी में इजाफा जो है वो यहाँ पे कर दिया जाएगा, और या फिर उतने रुपए के जो शेयर्स रहेंगे ना वो बोले आपको यहाँ पे दे दिए जाएंगे। तो ऐसी कोई स्कीम अगर आप यहाँ पे लेके आ रहे हो उसे क्या कहा जाएगा, सार्स नाम जो दे दिया जाएगा। भाई साहब नहीं हो पा रहा यार, माफ कीजिएगा, मतलब डामाडोल हो गया, नहीं हो पाएगा। चलिए भाई साहब यहाँ पे क्या चल रहा है सर, ग्रीन शू ऑप्शन कितने टाइम के लिए होता है? लाइक इतने कम क्यों हैं? आलस आता भैया लोगों को, लाइक वगैरह जो है वो दबाने के लिए आलस जो है वो यहाँ पे आता है। ठीक है, ग्रीन शू ऑप्शन जो आपका रहेगा जिस टाइम पे आपकी कंपनी के शेयर जो स्टार्टिंग में लिस्टेड रहेंगे, जब तक कि आपका प्राइस स्टेबलाइज नहीं हो जाता है एक डेढ़ महीने तक का, तब तक के लिए आपका रहेगा। एग्जैक्टली टाइम जो है मेरे को ध्यान में नहीं आ रहा है। चलिए भाई साहब ओके, तो रुकते हैं अपन यहीं पे ही। आई होप कि मतलब अच्छा खासा रिवीजन जो है, काफ़ी कुछ रिवीजन जो है वो अपन ने कर लिया है। सारा तो अपन नहीं कर पाए हैं, लेकिन काफ़ी कुछ रिवीजन जो है वो अपन ने यहाँ पे कर लिया है। और रुकते हैं अपन यहीं पे ही, मिलते हैं, मिलते हैं अगले वाली क्लास के अंदर। Till then take care, bye bye and love you all. जाने के पहले वापस से रिक्वेस्ट रहेगा कि CSCARTINDIA और प्रवीण सर के एफर्ट्स अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लाइक जो है वो ज़रूर कर दीजिएगा, और कमेंट सेक्शन पे आज की क्लास का रिव्यू जो है वो भी आप याद से दे दीजिएगा। मिलते हैं अगली क्लास के अंदर। Till then take care, bye bye and love you all. हे माँ माता जी। चलिए।
Thank you sir, इतने से टाइम में बहुत कुछ रिवाइज हो गया है। मोस्ट वेलकम बेटा, मोस्ट वेलकम। सो जाओ सर, हम भी सो जाते हैं। <laughs> गुड नाइट मेरे भाई, bye bye, love you all.